नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे completely home tap के बारे में काफी students ने मुझे comments किया था कि उन्हें हर एक option के लिए अलग अलग videos देखनी पड़ती हैं तो मैंने इस video के अंदर सभी home tap के options के बारे में आपको बताया हुआ है completely home के एक-एक option के बारे में मैंने इसके अंदर clear किया हुआ जैसे वो आपका font menu हो, चाए वो आपका clipboard menu हो, चाए वो alignment हो, numbers हो, style हो, sales हो या editing हो इन सभी option के अंदर जितने भी options हैं, सभी options को मैंने इसके अंदर cover किया है वीडियो थोड़ी लंबी जरूर होगी, लेकिन मैं आपको guarantee देता हूँ कि इस video को देखने के बाद आपको किसी और वीडियो को देखने की जुरत नहीं पड़ेगी तो बने रही है हमारे साथ, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आ है तो हमारे चैनल को like कीजेगा, subscribe कीजेगा और अपने सभी दोस्तों में share जरूर कीजेगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर एक option है हमारा cut का जो Caesar आपके सामने दिखाई दे रहा है, इस option का use क्या होता है इस option का use होता है आप किसी भी data को one place to another place move कर सकते हैं जैसे माल लीजे हमने annual salary को यहाँ से select किया select करने के बाद हमने इसको यहाँ से cut किया cut करने के बाद मैं इसको अगर कहीं move करना चाहता हूँ तो माल लीजे मैंने यहाँ पर click कर दिया और click करने के बाद जैसी मैं यहाँ पर paste करूँगा तो paste करते ही वो data मेरा यहाँ पर represent हो जाएगा यानि वो data यहाँ से हट करके दूसरी जगा पहुँच जाएगा हमने इसको कर लिया यहाँ से copy copy करने के बाद जिस भी place पर मुझे इसको paste करना है वहाँ पर click करने के बाद आप simply paste पर click कर दिजे आप देखेंगे आपका यह data यहाँ से move हो करके दूसरी जगा पर paste हो जुका है यही था हमारा copy का option इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने एक और data है आपका copy as picture का अब यह copy as picture क्या काम करता है तो इस data को हम वापस से select करते हैं select करने के बाद यहाँ पर हम इसे use करते है copy as picture copy as picture use करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक dialogue box open हो जाएगा इस dialogue box के अंदर सबसे पहला option है अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है as shown on screen यानि यह जो data है हमारा वो एक picture में convert हो जाएगा एक bitmap भी एक picture ही होती है और picture हमारा already jpg file होती है यह एक तरीके से jpg file में convert हो जाएगा आपको उसको करके दिखाता हूँ यहाँ पर हमने सबसे पहला option यूज किया हुआ है और उसके बाद हम format के अंदर भी picture का option यूज करेंगे और उसके बाद करदेंगे simply इसको ok करने के बाद आपको paste का यूज करना पड़ेगा पेस्ट का यूज करने के बाद आप देखेंगे आपका यह data यहाँ पर paste हो चुका है यानि कि यह picture बन चुकी है इसको आप easily increase or decrease कर सकते है इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारा जो दूसरा option है copy के अंदर वो है bitmap का bitmap को select करके जैसे हम इसे ok करेंगे और simply paste पर click करेंगे तो आप देखेंगे bitmap का भी जो work था बिल्कुल dicto copy वो भी same यही काम कर रहा है आप देखेंगे इन दोनों में कोई भी difference नहीं है यानि दोनों का ही काम same है इसके बाद अगर हम बात करेंगे आपर format painter की तो format painter क्या काम क दिखाता हूँ आपको simply करना क्या होगा माली जै हमने salary पर click किया और यहाँ पर हमने format painter पर click कर दिया format painter पर click करने के बाद आप जैसे ही किसी other data पर click करेंगे होगा क्या इसकी जो formatting थी वो दूसरे data पर paste हो चुकी आप देखेंगे यहाँ पर salary वे जो background में color था वो color आप italic होता या underline होता या जो भी formatting हमने इसके अंदर कर रखी होती वो सारा का सारा format यहाँ पर automatically इसको paste कर देता तो यह था हमारा cut copy paste format painter अब हम बात करते हैं paste के सभी options के बारे में तो सबसे पहले हम इन data को यहाँ से clear कर लेते हैं अब हम बाकी paste के सभी options की बात करते हैं मैं आप copy का use करने के बाद अब हम another place पर एक बार click कर लेते हैं और यहाँ पर चले जाते हैं paste वाले options पर अब paste के options पर अगर आप देखेंगे तो आपके सामने बहुत सारे options हैं इन सभी options का use मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि एक-एक option का use क्या होता है और यह बहुत ही बैतरीन functions है mostly लोगों को cut copy paste ही आता है इसके अंदर जितने functions है अगर आप इसका use करते हैं अपने office के अंदर तो आप एक smartness work करेंगे तो चलिए हम एके करके paste यह सभी option का use देखते हैं आप देखेंगे आपर सबसे पहला जो हमारा option है वो है paste का सबसे पहले हम sales में आपर click कर लेते हैं copy करने के बाद और paste में जाने के बाद यहाँ पर सबसे पहला option यूज करते हैं यह वाला paste वाला अब यह paste simple क्या काम करता है यह paste हमारे data को as it is copy करके another place पर paste कर देता है यहाँ देखेंगे हमारे data यहाँ पर paste हो चुका है इसको अगर मैं यहाँ पर sales को increase or decrease करूं यानि adjust करूं तो same as it is data हमारा यहाँ पर paste हो चुका है तो यह तो एक simple format था जो हर किसी को आता है इसके बाद के options बहुती कमाल के options हैं तो चलिए हम देखते हैं इसके बाद second option हमारा क्या काम करता है उसके लिए हम सबसे पहले क्या काम करते हैं इस data को हम यहाँ से remove कर देते हैं और यहाँ पर हमने इक formula यूच्य किया हुआ है multiply کا तो इस formula को आम यहां पर copy कर लेते हैं copy करने के बाद हम data को पूरा select करते हैं select करने के बाद यहां से चले जाते है paste वाले option पर paste वाले option पर जाने के बास second option हम यूच करेंगे formula का formula का second option use करते ही यहाँ पर होगा क्या आप देखेंगे यहाँ पर जितना भी हमने formula जो लगाया था यानि जो हमने into का formula यहाँ पर use किया हुआ है annual salary के लिए वो formula सब में paste हो चुका है यानि हम किसी formula को एक place से another place पर paste कर सकते हैं अगर आप इसको directly करना चाहें तो ctrl d करके भी कर सकते हैं लेकिन formula का जो use है वो basically क्या काम कर रहा है वो किसी value को paste नहीं कर रहा है वो किसी formula को paste कर रहा है यह बाद का जो option है हमारा वो formula and numbering formatting का है यानि formula and numbering formatting क्या काम करेगा इसके लिए भी मैं आपको clear कर देता हूँ data को वापस से हम select करेंगे यहां से copy का use करेंगे copy का use करने के बाद another place पर click करेंगे another place पर click करने के बाद आपको यहां पर click करना होगा और यहां से तीसरा option हम लोग select करेंगे formula and number formatting यानि कि यहां पर आप देखेंगे जब हमने तीसरा option select किया तो यहां पर उसके अंदर number formatting नहीं था यहाँ पर देखेंगे number formatting भी आ गई है लेकिन format को इसने वापस से clear कर दिया है तो यही था difference हमारा इसके बाद हम next option की और बढ़ते हैं हम data को फिट से select करते हैं यहाँ से control C करके copy करते हैं वीडियो थोड़ी सी लंबी जरूर हो जाएगी लेकिन इसके अंदर मैं आपको last make option जरूर बताऊँगा paste special का यह बहुत ही बैटरीन function है जिसको use करने के बाद आप कहेंगे wow तो चलिए पहले हम इन सबी options को clear कर लेते हैं उसके बाद मैं last मैं आपको paste special के बारे में बताऊँगा तो चलिए इसके बाद हम next option की और बढ़ते हैं इसके बाद जो आप next option देखेंगे keep source formatting यानि के इसकी जो shortcut की है वो के है आप देखेंगे यहाँ पर जिस भी option पर हम click कर रहे हैं माउस के option के आगे हमारी shortcut key represent हो रही है actual में यह shortcut key hotkey कैलाई जाती है और इस hotkey का use कैसे किया जाता है मैं आपको वो clear कर देता हूँ अगर आप mouse का use नहीं करना चाहते हैं और अपने keyboard से इन options का use करना चाहते हैं तो वो किस तरीके से कर सकते हैं को करने के लिए आपको करना का है simply अपने keyboard से press करना है alt key alt key press करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर option आ जाएगा यहाँ देखेंगे जितने भी options आपके सामने नजर आ रहे हैं यह सारी hotkeys हैं यानि इन में से अगर हमें home tab open करना है हमें यहाँ प्रेस करना होगा तो हम जैसे ही यहाँ पर alt गबा करके एच प्रेस करेंगे हमारे सामने hotkeys सारी की सारी open हो जाएंगी अब जिस भी options को हमें open करना होगा उस option की हमें hotkey यूज करनी होगी तो हमें option यूज करना है paste का तो paste के अंदर आप देखेंगे V हमारी इस की shortcut की है तो इसके लिए हम यहाँ पर V का use करेंगे यानि alt h V का use करेंगे V का use करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर इन सभी की hotkeys यहाँ पर show हो चुकी है यानि इन में से जो भी word आप दबाएंगे जो भी word आप प्रेस करेंगे वो आपका option यहाँ पर use हो जाएगा तो यह हमारी basically hotkeys होती है जिनका use हम अपने keyboard से कर सकते हैं बिना mouse का use किये बिना हम इन सभी options का use भी कर सकते हैं अपने keyboard से तो चलिए यह तो एक external option था यह तो एक external information थी आपके लिए हम बाकी का chapter complete करते हैं बाकी के जो भी options हैं उनको complete करते हैं तो इसके बाद हम next option की और बढ़ते हैं यहाँ पर जो हमारा next option है वो है keep source formatting यानि इसकी shortcut की हमने बता ही के है तो यह जो काम करता है वो बिलकुल accurate paste वाला काम करता है इसमें और हमारे paste वाले option में कोई भी खास difference नहीं है इसके बाद हम next option की और बढ़ते हैं हम data को फिर से copy करते हैं copy करने के बाद another place पर हम click कर लेते हैं click करने के बाद जो हमारा next option है वो है no border का अगर हम इस option का use करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारा जो data paste हुआ है वो without border paste हुआ है हमने जो पहली table बनाई थी उसके अंदर हमने इसको border में बंद कर रखा है और यहाँ पर अगर हम देखेंगे वो data हमारा पूरा का पूरा copy paste हो चुका है लेकिन without border इसने border को remove कर दिया है यहाँ पर आप देखेंगे keep source column width formatting यानि कि एक तरीके से जब हमने इसको select किया यानि इसको हमने copy करके paste किया तो as it is data को यह copy करके paste करता है लेकिन इसमें एक फायदा हमारा और हो जाता है उसका हमारा जो फायदा हो जाता है वो यह हो जाता है कि इसकी जो width होती है वो automatically इसको manage कर लेता है अभी तक हमने जितने भी copy paste के options use किये थे उसके अंदर हुआ क्या था हमारे data copy करके paste तो हुआ था लेकिन उसकी जो width थी वो हमें खुछ से बढ़ानी पड़ती थी लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे वो width को automatically manage कर लेगा और manage करने के बाद हमारा data same as it is another place पर paste कर देगा तो इस option का use क्या था इस option का use था किसी भी data को copy करके हम another place पर जब paste करेंगे तो paste करने के बाद हमारी जो column की width होती है वो इसको automatically manage कर लेगा तो यह था हमारा next option इसके बाद control z करके हम next option की और बढ़ते हैं यहाँ पर आप देखेंगे आपका जो option है आपका वो है transpose अब यह transpose क्या काम कर रहा है यह transpose horizontal को vertical में convert करता है और vertical को horizontal में convert कर देता है अब यह vertical और horizontal किसले use किया जाता है देखें जो भी data हम तयार करते हैं वो या तो data horizontally होता है या तो data हमारा vertical होता है यानि HLOOKUP और VLOOKUP आपने function जरूर यूज किया होगा अगर हमारा data vertical होता है तो उसके ओपर हम VLOOKUP का function यूज करते हैं और अगर हमारा data horizontal होता है तो हम उसके ओपर HLOOKUP का use करते हैं इसकी वीडियो मैंने पहले बना रखी हैं आप link के description में जा करके उस वीडियो को यहां से देख सकते हैं ये भी MSXL का एक powerful formula है जो कि आपको आना चाहिए बिना HLOOKUP और VLOOKUP के आप MSXL के बारे में पूरी तरीके से नहीं जान सकते क्योंकि HLOOKUP और VLOOKUP बहुत ही बैतरीन formula है MSXL का जो हर एक company के लिए useful है और हर एक company इसको use करती है तो चलिए ये तो था हमारा data आप देखेंगे यहां पर इसने क्या क्या इस data को आपने copy किया और another place पर जैसी paste किया तो यह हमारा जो data था अभी vertical में था उसने इसको क्या कर दिया 500 में convert कर दिया आपको दिखा देता हूं यहां पर आप देखेंगे serial number आपका यहां पर है और name और कि म calendar यहां पर है तो आपको कॉपी करना होगा और another place पर click करने के बाद यहां भी आप इसको चाहते हैं जयसी आप इसे transpose कर सकते हैं तो जैसे सब्सक्राइब तो आप देखेंगे, हमारा यह जो data था, horizontal था, इसको vertical में इसने convert कर दिया, तो था बहुत बैतरीन function, तो यह किसी भी data को horizontal से vertical या vertical से horizontal में convert करने के लिए use किया जाने वाला function है, transpose, तो चलिए इन options का हमने बैतरीन तरीके से use सीख लिया, अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं इस data को हम यहां से delete कर देते हैं, इसके बाद हम बात करते है, paste value की, तो paste value basically क्या काम करता है, paste value हमारा data को paste करता है, और as it is data को हमारे paste कर देगा, लेकिन इसमें से formula को वो clear कर देगा, formula clear करने का मतलब यह, कि आप देखेंगे, annual salary के अंदर हमने formula यहां पर लगाया हुआ है, into क यहां पर आप देखेंगे, annual salary के अंदर कोई भी formula हमारा show up नहीं हो रहा है, इसके बाद अगर हम देखेंगे, यहां bonus के अंदर 3%, 2% हमारा जो formula है, वो यहां पर आप देखेंगे, हमने formula यहां पर use किया हुआ है, लेकिन यहां पर कोई भी formula नहीं है, तो यानि कहने का सीधा मतलब यह हुआ इसने क्या किया इस डेटा के जितने भी फॉर्मले थे उन सभी फॉर्मले को रिमोफ करके उसे एक सिंपल वैल्यू में कनवर्ट कर दिया तो यह था हमारा यहां पर देखेंगे जो भी हमारी नंबर की फॉर्मिटिंग यहां पर इसकी शोव रही है और साथ के साथ इसने क्या किया है formula को भी clear कर दिया है आप देखेंगे इसके अंदर कोई जो हमने formula multiply का use किया था उस formula को इसने यहां से clear कर रख रहा है तो यह था हमारा number formatting का option अब इसके बाद जो next option है उसको use करके मैं आपको दिखा देता हूँ इसके बाद आपको करना क्या है वापस से copy करना है another place पर click करना है और यहां जाना है वापस से next option की over यहां पर आप देखेंगे आपका option है value and source formatting अब यह value and source formatting क्या काम कर रहा है यह value में दो convert करी रहा है लेकिन साथ के साथ इसकी source formatting भी ले ले रहा है यानि इसके अंदर आप देखेंगे हमने जो भी format का use किया हूँ है वो format यहां पर automatically उसने manage कर दिया और साथ के साथ इसको value में भी convert कर रहा है यानि इसके जितने भी आप तीनों options का अगर आप use करेंगे तो इन तीनों ही options का use है कि यह data को value में convert करेगा यानि formula को remove करेगा एक option है आपका जो की number formatting को manage करता है और दूसरा जो option था वो आपके formatting को भी manage करता है यानि colors, style, font, styles इन सभी को भी manage करता है manage करने के बाद उसको value में convert कर देता है तो यह तीनों options का use आपको समझ में आ गया होगा इसके बाद हम जो next option है इसकी तरफ बढ़ते हैं तो सबसे पहले इस data को यहां से वापस से clear कर लेते हैं data को हमें select करना है select करने के बाद हमने copy करना है और इसके बाद हम use करेंगे next option यहां पर आप देखेंगे formatting यानि की जब भी हम किसी data को copy करके formatting पर click करेंगे तो होगा क्या? वो इस data की value को छोड़ करके इसकी formatting को copy करके paste कर देगा अब आप देखेंगे इसका जो भी format था वो यहां पर paste हो चुका है इसका border भी आ चुका है इसके color का format भी आ चुका है और यहां पर आप देखेंगे हमारा जो data था वो as it is यहां पर essay का ऐसा ही पड़ा हुआ है अब आप अगर चाहते हैं कि आपका जो data है उस data की formatting आप किसी और data में करना चाहते हैं तो आपको simple इस option का use करना होगा आप इस option की मदद से आपने data की formatting को copy कर सकते हैं और किसी other sheet के लिए इसको use कर सकते हैं तो यह बहुत ही कमाल का function है इसके बाद हम next option की और बढ़ते हैं next option अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका next option है paste link तो paste link बहुत ही कमाल का function है paste link का अखिर में करता क्या है तो paste link एक तरीके से link generate कर देता है उस table से इस table के बीच में यानि कि आप देखेंगे यहाँ पर अगर हम कोई भी format को change करेंगे यहाँ पर हमने manager की जगा accountant ले लिया तो आप देखेंगे यहाँ पर automatically accountant change हो गया यानि इस data के source में से हम जिस भी data को change करेंगे वहाँ पर वो data automatically manage हो जाएगा यहाँ पर आप value change करके दिखा देता हूं आपको 18,000 की जगा मैंने यहाँ ले लिया 12,000 12,000 लेने के बाद जैसी मैं enterprise करूँगा आप देखेंगे यहाँ पर automatically manage हो यानि आपने एक data को दूसरे data से link कर रखा है आप original data के अंदर जो भी changes करेंगे आपने जो copy किया हुआ data होता है उसके इंदर वो automatically change होता चला जाता है तो यह बहुत ही कमाल का function है इसके बाद हम बात करते हैं next option की इसको फिलाल हम control Z करके यहाँ से remove कर लेते हैं remove करने के बाद आप देखेंगे next option है हमारा वो है paste as picture अब यह क्या काम करता है यह basically हमारी data को एक picture में convert कर देता है आप देखेंगे इस picture को आप increase या decrease भी कर सकते हैं और increase या decrease करने के बाद इसको उठा करेंगे कहीं पर भी manage कर सकते हैं इसके अंदर अगर आप changes करने की कोशिश करेंगे तो changes नहीं हो पाएगी आपने अगर इसके अंदर किसी भी data के अंदर changes किया तो इसमें आप वापस से इसको change नहीं कर पाएंगे आपको वापस से copy करके paste picture करना होगा अब यह option करता क्या है आपके data को एक picture में convert कर देता है इस data के उपर double click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक option खुल जाएगा picture styles का यहाँ से आप जाकर के कोई भी styles के अंदर use कर सकते है आप देखेंगे बहुत सारे बैतरीन styles है जिनका आप use करके अपने data को represent कर सकते है represent करने के बाद अब इस data में आप changes नहीं कर सकते इस data को as it is एक format के तौर पर आप इसे use कर सकते है तो है बहुत कमाल का function यानि इसने भी आपके data को क्या किया एक picture में convert कर दिया अब इसके अलावा हम एक option का और use मैं आपको दिखा देता हूँ वो आपको ज़्यादा पसंद आएगा हमने data को वापस से copy करना है यह basically क्या काम करेगा picture में तो यह convert रहेगा रहेगा लेकिन इसके अंदर changes की जा सकती है लेकिन आप इसके अंदर directly change नहीं कर सकते है आपको क्या करना होगा जब भी आप किसी original data के अंदर changes करेंगे यहाँ देखेंगे आपके picture के अंदर automatically वो changes हो जाएगी यानि अब इस picture के अंदर अगर आपको change करना है तो आपको अपने original data के अंदर से यहाँ पे manage करना है यानि आप अपने original source पर जो भी changes करेंगे इस picture के अंदर automatically वो changes हो जाएगी और इसके अलावा अगर आप इस पे double click करके picture tool ले करके इसके ऊपर भी formatting को apply कर सकते हैं इसी तरीके से आप इसको भी manage कर सकते हैं और manage करने के बाद अब इस data को आप use कर सकते हैं जो भी आप data में changes करेंगे याँपर automatically वो data manage होता चला जाएगा तो ये तो थे हमारे सारे paste के सभी options अब बात करते हैं सबसे बहतरी और सबसे valuable option की याणी paste special की अब ये paste special क्या है know paste में special क्या है इसके बारे मैं मैं आपको बताता हूँ कि ये paste में special क्या है next sheet पर आप देखेंगे अमने पहले साही कुछ data तयार किया हुए है इस data के अंतर आप देखेंगे हैं हमने कुछ नाम यहां पर लिखे हुए हैं रेकिन यहां पर हमने बीच में ब्लैंक सल्स छोड़े हुए यहां पर नमान आ जाना चाहिए, पववन की जगापर यहां पर कराना जाना चाहिए और बाकि यह जो दो नाम हैं، यह दो नाम यहां पर assitives होने चाहिए, यानि इंकी replacement ना हो क्योंकि इनकी जगापर blank cells हैं, तो यह काम हम किस तरीके से कर सकते हैं, यह काम हम लोग करेंगे paste special तो paste special पर आप click करेंगे, आप देखेंगे आपके सामने एक dialogue box open हो जाएगा, इस dialogue box के अंदर आप देखेंगे आपके paste के कुछ settings है, जो आपके सामने दिखाई दे रही है, जिसमें हम इस formatting को किस चेला पर use करना चाते हैं, किन किन जगा पर use करना चाते हैं, जिसके अंदर आपके सामने एक option आता है, operations का, आप यह operation वाला option किसले use किया जाता है, तो इसको मैं अभी करके देखाऊंगा, सबसे पहले मैं यह skip वाला option आपको करके दिखाता हूं, skip blank वाला जो मैंने आपको अभी बताया, इसके वाले option पर आपको click करना होगा, simply यहाँ पर ok पर click कर दे आप देखेंगे पंकज, यहाँ पर पंकज आ गया, और यहाँ पर आप देखेंगे कमल, दीपक जो की blank cell था, वो यहाँ पर show हो गया, और नवन की जगा पर और करन की जगा पर यह replacement हो चुकी है, यह था हमारा skip blank function, अब इसके बाद हम देखते हैं, operations के अंदर, अब operations का क्य क्या use है, अब मैं आपको दिखा देता हूं, operations का, operations का क्या use है, यहाँ पर आप देखेंगे, हमने कुछ table बनाई हुई है, जिसके अंदर हमने कुछ serial number लिये हुए है, students के name लिये हुए है, और यहाँ पर हमने कुछ Hindi के marks लिये हुए है, English के marks लिये हुए है, Political and History के marks लिये सभी subjects को select करना होगा, जिस-जिस अब ग्रेज देना चाहते हैं, उन सभी को select करने के बाद आपको जाना होगा, paste वाले option पर, और यहाँ पर आपको select करना पड़ेगा, paste special, तो paste special पर जैसी आप click करेंगे, और यहाँ पर आपको लेना होगा, add वाला option, आप क्या करना चाहते ह है, multiply करना चाहते है, divide करना चाहते है, subtract करना चाहते है, आप करना क्या चाहते है, तो सबसे पहले मैं आपको एक एक करके इन सभी options का यूज़ करके दिखा देता हूं, सबसे पहले हम यूज़ करेंगे करिए, paste special, यहां से add को select करिए और कर दीजिए, ok, आप देखेंगे, 65 की जगा 75 हो गया है, तो यानि कि हमने 10 number की increase यहां पर add कर दीए, आप देखेंगे, यहां पर next option हमारा subtract का, यानि आप 10, 10 number decrease करना चाहते हैं, यानि minus करना चाहते हैं, तो आप यहां पर subtract का use करिए, subtract पर click करिए, और simple ok कर दीजिए, यहां पर 75 की जगा वापस से 65 हो गया, 72 हो गया, 87 हो गया, 10 number यहां पर minus हो चुके हैं, इसी तरीके से अगर आप इसे multiply करना चाहते हैं, तो वापस से paste special पर जाएए, और यहां पर आप use करिए, multiply को select करके ok करिए, यहां देखेंगे, आपकी values 10 से multiply हो चुकी है, इसके बाद एक divide का option है, इसको भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ, यहां से चले जाएए, divide वाले option पर, और जैसे आप इसे ok करेंगे, यह वापस से divide, आप किसी भी data को select कर लेजे, select करने के बाद आप जाएँगे, इस वाले option पर, इस option पर जाने की बाद आप देखेंगे, आपके सामने बहुत सारे style दिखाई देजेंगे, आप इन में से कोई भी style select कर सकते हैं, आप अपने data को किसी भी style में convert कर सकते हैं, यह यह हमारा option जो है, वे वो basically, इसके बाद का जो next option है, वो size को increase या decrease करता है, आपका जो data होता है, इसके size को increase या decrease करता है, by default इसका size होता है, वो 11 होता है, और यही काम आप यहां से भी कर सकते हैं, अगर आप यहां पर one time, one by one click करेंगे, तो यहां से भी आपका size increase या decrease हो सकता है, इसके बाद अगर हम बात क slack करके उसे bold करके highlight कर सकते हैं जैसे हमने किया इसको bold ये देखे, bold करके highlight हो रहा है हमारा इसके बाद अगर आप चाहें तो इसे अलका सा italic भी कर सकते हैं यानि इसे अलका सा तेचा भी कर सकते हैं और इसके बाद अगर आप चाहें लिए अंडरलाइन को अटाना है तो वापस आप इस पर क्लिक कर सकते हैं आपका बोल्ड भी अट जाएगा और अंडरलाइन भी यहां से रिमूव हो जाएगा इसके बाद हम बात करते हैं बाद की तो आप देखेंगे हमने पहले से ही डेटा में बाटर बनाया हुआ है अगर आप सिंपल एक कोई नया डेटा अपर आप करते हैं और उसके बाद इसमें अगर आप बाद लगाना चाहते हैं तो इसको स्लैक करके आप चले जाएए बादर वाले ऑप्शन पर आप यहां पर देखेंगे बहुत सारे बादर दिखाई दे रहे हैं जिसमें कि आपके सामन अप्शन से सबसे पहला ऑप्शन है बॉटम बॉटर यानि इस पर आप क्लिक करेंगे तो यह नीचे की तरफ आपके सामने एक बॉटर देगा इसी तरीके से इसमें बहुत सारे बॉटर से जिनका आप यूज कर सकते हैं अगर आप आप कर सकते हैं इसके बाद अगर आप की तो आप चाहें तो इस बॉटर को यहां से एरेजर के थूँ और इसके अलावा अगर हम देखें कि यहां पर ड्राउ वाटर ग्रेट की तो यहां पर जैसे हम इसे क्लिक करेंगे तो बई दिफॉल्ट यह ग्रीट समें कर सकते हैं एक साथ आप चाहें तो बहूट सारे ब इस तरीके से आप इसकी लाइनिक फॉर्मिट यूज कर सकते हैं अगर आपको बॉर्टर चाहिए तो यहां पर आप ट्राइक करके इसको डॉटर ले सकते हैं इसके अलावा यहां पर और भी ऑप्शन से जैसे हम बात करें इस तरीके से आप इसको बात करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप इसको हाइलाइट कर सकते हैं जिस भी color से आप इसे highlight करना चाहिए अगर आप उसके text का color change करना चाहते हैं तो यहां से आप click करके इसके text का color change कर सकते हैं आप देखेंगे आपके font का color है वो red color हो गया तो यह था हमारा font menu उसके बाद अगर हम बात करें alignment menu की तो alignment basically क्या काम करता है alignment हमारा काम करता है data को align करने के लिए जैसे हम बात करें यहां पर सबसे पहले option की तो यहां पर अगर देखेंगे आपने top का use किया है तो हमारा data top पे पहुंच गया है अगर हम center का use करेंगे तो हमारा data center में आ जाएगा इस watch के अंदर आप जिस भी angle भी convert करना चाहें अपने data को उस तरीके से आप इसको manage कर सकते हैं, इस तरीके से आपका data manage हो जाएगा, इसके बाद अगर हम बात करें इसके align की तो यहाँ पर आप चाहें तो left कर सकते हैं, इसको center कर सकते हैं, right कर सकते हैं, आप इसे अपने बहुत ही बड़ा data लिखा हुआ है, अब होता क्या है कि यह manage नहीं हो पा रहा है, आपका cell है वो छोटा पर रहा है और data आपका ज्यादा बड़ा है, तो इसके लिए आप यहाँ पर use कर सकते हैं, text wrap को, text wrap के जैसे आप click करेंगे तो यह by default इसकी height को increase करेंगा, ना कि इसकी width यहाँ से आप चाहें तो इसकी height के according data को manage कर सकते हैं, width को बिना increase or decrease किये बिना, तो यह हमारा text wrap का का काम है, text wrapping से आप अपने data को manage कर सकते हैं, उसकी width को, उसकी height को increase करके, इसके बाद अगर हम बात करें, merge and center की, तो यह basically क्या काम करता है, यह दो cells को आपस में merge करता है, यह से अधिक भी cell अगर आप ले लेते हैं, तो इन सभी cells को आपस में क्या करेंगा, merge कर देगा, यह इनको Excel बना देगा, इसमें सबसे पहला option है, merge and center, इस पर click करने की बाद अगर हम कुछ भी यह आपर type करेंगे, तो यह merge हुआ ही हुआ, साथ के साथ, यह हमें center में भी लिखन इसमें की permission दे देता है, इसके अलावा अगर हम बात करेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है merge arrows, आप लिखा हुआ है merge arrows, तो merge arrows क्या करेगा, जैसे हम merge arrows पर click करेंगे, तो इससे होगा क्या हमारा जो arrows है, वो merge हो गया, यानि कि जो हमारी यह column वाली line थी, इसने इसको क्या किया, इसने इसको यहाँ से खतम कर दिया, आप देख सकते हैं, यहाँ से इसकी जो column की वित्ती, वो यहाँ से खतम हो चुकी है, यानि हम इसके अंदर कोई particular दोनों में data type कर सकते हैं, यानि double cell को इसने क्या किया है, merge कर दिया है, इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर, इसके यह हमारे left में type होगा, ना कि right में, और पहला वाला क्या था हमारा, पहला वाला center में type हो रहता है, यानि merge and center option जो था हमारा, वो merge और center का option था, इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ आपर unmerge की, तो अगर आपने जो data बनाया हुआ है, इसको आप चाहते है, यहाँ से जाकर यहाँ से unmerge कर दीजए, यह आपका क्या हो जाएगा, यानि जो आपका cell पहले था, वैसे ही उसी format में यह वापस से आपको represent होना शुरू हो जाएगा, तो यह हमारा alignments का part था, इसके बाद अगर हम बात करें हैं, आपर numbering के part की, तो यहाँ पर आप देखेंगे numbers के अंदर हो गया, इसके बाद अगर हम बात करें, यहाँ पर currency की, तो अगर हम यहाँ पर currency का use करते हैं, तो currency से होगा क्या हमारा जो भी data था, वो currency में यहाँ पर convert हो जाएगा, इसके अलावा currency के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर currency का symbol और शो हो रहा है आपके सामने, जिसके layout से ही है, तो इस वाले option पर आपको click करना होगा, इसके अंदर आपको बहुत सारे formats दिखाई दे जाएंगे, तो यहाँ से click करके आप more number formats पर click कर सकते हैं, जैसी आप more number formats पर click करेंगे, तो आप देखेंगे, आपके सामने यहाँ पर currency symbol show हो जाएगा, अब इस वाले drop down पर आ currency आप यहाँ से select करके okay करेंगे, तो आपकी currency वाहाँ पर show up हो जाएगी, इसके अलावा अगर हम बात करें, यहाँ पर accounting की, तो आपका जो data है, वो accounting में convert हो जाएगा, इसके बाद अगर हम बात करें, आपर time की, तो यह basically आपका time में convert हो जाएगा इसके बाद अगर हम बात करें आपर percentage की तो आपका यह जो data है वो percentage में convert हो जाएगा और इसके बाद अगर हम बात करें आपर fractions की तो यहाँ पर आपका यह जो data है वो fractions में convert हो जाएगा यानि आप यह सारे के सारे formats को यूज कर सकते हैं अपने database के according आपको date चाहिए, आप date ले सकते हैं, time चाहिए, time ले सकते हैं, accounting चाहिए, accounting ले सकते हैं, currency चाहिए, currency ले सकते हैं, इसके अलावा यहाँ पर भी आप देखेंगे यहाँ से अपने इसे अंदर से यूज किया था, तो आप इसे डिरेक्ली percentage में यहाँ पर यूज कर सकते हैं, इसको अगर आपको common simple में convert करना है, तो आप देखेंगे, आपके सामने एक और option है, comma का, जैसे ही आप इस option पर click करेंगे, तो आपका यह जो number है, वो common value में convert हो जाएगा, इसके बाद आप देखेंगे यहाँ आप यहाँ पर increase and decrease कर सकते हैं, Condition Formatting एक बहुत ही बहतरीन option है, MS Excel का, जो आपके important database को अलग से highlight करके आपके सामने represent कर देता है. इसके अंदर बहुत सारी conditions हैं, जिसके according हम अपने database को अलग से highlight कर सकते हैं, ताथ ही अपने according एक नया rule भी create कर सकते हैं. तो ये सारी की सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, वीडियो थोड़ी से लंबी जरूर होगी, लेकिन इसके अंदर मैं आपको एक-एक करके हर एक option के बारे में, हर एक point के बारे में describe करने वाला हूँ. तो बने रही है हमारे साथ, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए, तो चैनल को like, comment, share and subscribe जरूर कीजेगा. सबसे पहले अगर मैं बात करूँ conditional formatting के अंदर, तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहला option हमारा दिखाई देगा, जिसका नाम है greater than. यहाँ पर आप देखेंगे highlight cell rules के अंदर, एक option हमारा greater than. अब ये greater than क्या काम करता है? माल लीजिए हमारा ये database है, जिसके अंदर से हमने कुछ data को select किया, select करने के बाद हम चले जाते हैं condition mode के अंदर, यहाँ पर चले जाते हैं highlights cell rules के अंदर, और यहाँ पर हमारा option है greater than का, इसके हम क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आप देखेंगे, आपके सामने एक dialogue box यहाँ पर open हो जाएगा, जिसके अंदर सबसे पहले आप से बोलता है value, यानि आप ऐसी value दीजिए, जिससे आपको greater than value highlight करानी है, जिससे माल लिजए यहाँ पर 64 by default इसने ले लिया है, और मैं यहाँ पर change करके कर देता हूँ उसको 80, अगर मैंने यहाँ पर 80 लिखा, तो 80 लिखते ही आप देखेंगे, यहाँ पर जो भी 80 से above values थी, वो सारी के सारी highlight आपकी हो चुकी है, यह था हमारा greater than का option, इसके अलावा इसमें और भी बहुत सारी options है, जैसे आप देखेंगे यहाँ पर, जिसमें सबसे पहला option है आपका, light red fill with dark red text, यानि कि आपका जो color होगा, वो light होगा और आपका जो text होगा, वो red color में काफी dark show करेगा, इसके अलावा yellow fill with dark yellow text, यानि कि background में yellow color fill होगा, और इसका जो text होगा, वो dark में आपके सामें show up होगा, इसके बाद green fill with dark green text, यानि कि green color आपका background में fill होगा, और dark green color आपका text का, इसी तरीके से light red fill, यानि कि आपका जो text होगा, वो light red color में fill up होगा, इसके बाद है red text, यानि आपका जो text होगा, वो सिर्फ red color के अंदर आएगा, background के अंदर कोई भी color नहीं होगा, red border, यहाँ पर आप यूज कर सकते है red border, यानि आपका जो text होगा, वो border के अंदर show up होगा, और यहाँ पर अगर हम बात करें custom format की, तो यहाँ पर आप अपने हिश का color है, वो dark में red show होगा, इसी तरीके से यहाँ पर जो बाकी के options है, वो सिम इसी तरीके से आपके सामने show up होगे, इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर light red की, तो अगर हम यहाँ पर condition को select करते है light red, हमाल लिजे हमने यहाँ पर select किया light red, और इसके बाद हम इसे ok करेंग यहाँ पर red text, यानि हमारा जो text होगा, वो red color में आपके सामने highlight हो जाएगा, तो इसके बाद हम यहाँ पर red color ले लेते हैं, और इसके बाद कर देते हैं, आप देखे, हमारा जो text था, वो red color में highlight होगे, तो यहाँ पर data को पहले, हम लोग normal कर देते हैं, और इसके बाद जिस अंच नहीं होगा अपका पूरा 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 ब preacher हो जाएगा तो यहां पर हम ब मौर्डर को लेते हैं बटर को लेने के बाद हमें के इसी यहां पर आप देखेंगे, आपका जो border है, वो red color में highlight हो चुका है, इसी तरीके से यहां पर नीचे आईए, और भी options है आपके सामने, greater than, और यहां पर हमने value यूज कर लिए, like 80, 80 लेने के बाद सबसे नीचे जो आपके सामने option आएगा, आपका custom format कर ये important option है, यहां पर आप आपने हिसाब से customize कर सकते हैं, आपने text को, यानि text के colors को, तो सलिए, यहां से ले लिया custom option, कस्टम option लेने के बाद आप देखेंगे, आपके सामने एक dialog box यहां पर इस तरीके से open हो जाएगा, जिसके नदर हम font को use कर सकते हैं, border को भी use कर सकते हैं, fill को भी use कर सकते हैं, numbers को भ यहां से लिया, यह color को लेने के बाद हमने ok किया, ok करने के बाद आप देखेंगे, यहां पर हमारा color है, यहां से highlight हो चुकर है, ठीक है, इसके बाद, gap करके हम लोग पीछे चले जाते हैं, पीछे जाने के बाद, control Z कर देते हैं, border को भी हम लोग clear कर देते हैं, इस तरीके से इसके इंदर जितने भी options हैं, उन सभी का use कर सकते हैं, यहर एक चीज़ को customization कर सकते हैं, चाहिए वो आपका border हो, यहां से आप border का color भी change कर सकते हैं, फिल हो, उसके इंदर का color भी आप यहां से change कर सकते हैं, pattern change कर सकते हैं, आप अपने हिसाफ से इसको customization कर सकते हैं, data को select करने के बाद next हमारा जो रूल है वो है less than का यहां पर हम जो भी value type करेंगे उससे less than data हमारा highlight हो जाएगा तो हमने यहां पर click करना है less than के ऊपर और less than के ऊपर click करने के बाद यहां पर हम value लेते हैं like 50 50 से less than मुझे value चाहिए तो 50 से less than अगर हम बात करें तो यहां पर हमार पास 4 values है जिनका use हम कर सकते हैं इन 4 values को हम अलग से highlight कर सकते हैं उन्हीं rules के according जो मैंने अभी आपको एक एक करके सारा समझा है अब इसके बाद next option है हमारा आप देखेंगे यहां पर एक option आता है हमारा between का अब यह between क्या काम करेगा तो between का option है हमारा वो beach की values को highlight करेगा हम highlight self rules के अंदर चले गए between option यूज किया हमने हमने ले लिया like 50 50 से start हो और last 100 तक के बीच में value हमें show up हो जाए तो यहां से आप देखेंगे हमारी जो minimum value थी वो थी 50 और maximum जो value थी वो है हमारी 100 तो 50 से लेकर के 100 क के बीच में हमारी जो भी value होगी वो यहां पर highlight हो जाएगी आप देख सकते हैं 50 से लेकर के 100 के बीच की value highlight है इसके अलवा और कोई भी value यहां पर highlight नहीं है तो इसको भी इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं इसके अलावा यहां पर और भी conditions है जैसे अगर हम बात करें यहा value डालते हैं जो की equally हो किसी एक data के तो वो data हमारा अलग से highlight हो जाएगा तो उसके लिए जैसे हमने यहां पर 60 को remove किया और यहां पर टाइप कर दिया हमने like 93 93 आप देखेंगे हमारे पास एक value है तो यहां पर show up हो गई यहां लग से highlight हो गई तो आप equally value को यहां पर highlight कर सकते ह आप एक एक करके use कर सकते हैं अपनी database के ऊपर के बाद हम बाकी के options को समझते हैं यहां पर आप देखेंगे आपके सामने एक option है text that content यानि कि यहां पर हमने data को select किया data को select करने के बाद यहां पर हम बापस से चले जाते हैं अपनी conditional formatting के अंदर highlight cell rules के अंदर और यहां पर चल करेंगे कमल यहां से highlight हो गया जो भी text and content यहां पर हम टाइप करेंगे वो content हमारा यहां पर highlight हो जाएगा तो इस तरीके से आप हाइलाइट कर सकते हैं जैसे अब यहां पर हमने कमल को type करके OK कर दिया इसको एक तरीके से और भी आप यूज कर सकते हैं जैसे माल लिजे हमने इस पूरे cell को select किया, cell को select करने के बाद पूरे cell के ऊपर हमने इस rule को follow कर दिया, पूरे cell के ऊपर हमने इस rule को लगा दिया जैसे हम लोग चले कई text and content के ऊपर और यहां पर हमने लिख दिया Amun, Amun लिखने के बाद हमने OK किया तो आप देखेंगे अभी फिलाल हमारे पास ए इस तरीके से भी आप इसका यूज कर सकते हैं तो इसके बाद हम वाकिक एक option को complete करते हैं आप चले जाएं एफेसे वापस condition formating के अंदर, highlight tax and sales के rules के अंदर और यहां पर आप देखेंगे आपके सामने एक option आजाएगा date according का, अब यह date according का है इसको भी हम फिलाल छोडते हैं इसको मैं भी कराता हूँ आपको cover, पहले मैं नीचे duplicate value आपको clear कर देता हूँ, तो इसके बाद हम duplicate values पर यहां पर click करेंगे, अब आप देखेंगे एक जैसी जो भी दो values के तरफोंगी वह highlight यहां पर हो जाएंगे, जैसे आप देखेंगे यहां पर 79 यहां भी है और 79 यहां यानि कि वह value जो एक दूसरे से match ना होती हूँ, अगर आप unique value चाहते हैं तो unique value select कर सकते हैं यहां पर, तो इसके लिए हम लोग unique को select करते हैं, यहां कर देते हैं okay, okay करने के बाद आप देखेंगे आपके जितनी भी unique values थी यानि duplicate को छोड़ करके unique values आपकी highlight हो चुकी है, तो नई sheet पर जाने के बाद इसको थोड़ा सा मैं पहले zoom कर देता हूँ, zoom करने के बाद मैं यहां पर एक date डालता हूँ, जैसे माल लीजे मैंने date डाल दिया, and 2021, अब इसको पकड़ करके हमने क्या किया, नीचे की तरफ track कर दिया, track करने के बाद आप देखेंगे यहां पर 10 त यहां पर हम ले लेते हैं, और यहां पर हम ले लेते हैं, date according, date according में आप देखेंगे, आपके सामने बहुत सारी options है, यहां पर आप चेक करिए, यहां पर देखेंगे, आपके सामने highlight हो सकता है, today, tomorrow, last seven days, last week, this week, next month, या फिर last month, this month, next month, इन में से जोड चीज भी आप select यहां पर हाइलाइट हो जाएगी, तो जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, सबसे पहले, yesterday select है, यहां पर हाइलाइट हो चुकी है, अगर हम टुमारो की बात करें, तो tomorrow हमारे पास है ही नहीं, तो data highlight ही नहीं होगा, और अगर हम बात करें आपर today की, तो today यानि की आज की date यहा तो इस तरीके से आप इसको use कर सकते हैं, बाकी formatting मैंने आपको बता ही दिया, custom में जाकर के आप अपने हिसाब से यहां पर जो भी data select करना चाहें, जो भी color select करना चाहें, अपने हिसाब से इस color को यहां पर easily manage कर सकते हैं, यह तो हमारा data guarding का option, इसके बाद फिर से वापस अप top का और bottom का, यानि हम जो बात करेंगे, यहां पर top values की या फिर bottom values की, इनके rules है सारे के सारे, तो यहां पर आप देखेंगे, सबसे पहला option आपका top 10 items, यानि कि यहां पर click करने के बाद आप आप देखेंगे, आपके इस पूरी value के अंदर, जितनी भी top values थी, वो यहां पर 10 values highlight हो चुकी है, अगर यहां पर आप top 3 कर देते हैं, तो आप देखेंगे, आपकी top 3 values यहां पर highlight हो चुकी है, जो मैंने rules आपको बताये थे, उसी rules के according आप इसके अंदर भी इसी चीज़ का यूज कर सकते हैं, यहां से आप अपने ही साब से colors को manage कर सकते हैं, या फिर font को manage कर सकते हैं, आप अपने ही साब से इसको customization कर सकते हैं, तो यह तो था top values के बारे में, इसके बाद हम बात करते हैं, यहां पर bottom value के बारे में, आप देखेंगे, सबसे पहले मैं आपको bottom items करा देता हूं, फिर percentage value आपको कर रहा होगा, तो यहां पर आप देखेंगे, आपके सामन highlight हो जुकी है, तो इसको आप यूज कर सकते हैं, इसके बाद next option के अगर हम बात करें, तो यहां पर हमारे सामने option है, top 10 percentage, तो top 10 percent में अगर हम click करेंगे, तो आप देखेंगे, आपर हमारे सामने 3 values highlight है, और यहां पर हमने लिखा हुआ है, top 10 percentage, आपको confusion यह है कि 10 percent item यह कैसे ह में find out कर रहा है, यानि कैसे हमें data को represent कर रहा है, तो मैं आपको बता दूँ, मैं आपको clear कर दूँ, यह जो data हमारे सामने percentage में represent करता है, वो percentage के according लेता है, किस तरीकी की percentage के according लेता है, इसके लिए मैं आपको थोड़ा सापको practically use करके दिखाता हूँ आपको, तब आपको यह समझ में आ जाएगा कि यह किस तरीके से आपकी percentage value को count करता है, और किस तरीके से हमें data को represent करता है, तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आ जाते है, Excel के अंदर, यहाँ पर is equal to का use करते हैं और यहाँ पर एक formula पूट करते है, average का, average निकालने के यानि अब देखें इस condition को यह क्या काम करेगा, data को हमने वापर से select किया, conditional formatting के अंदर चले गए, और यहाँ पर चले गए हम लोग top 10 percentage item के पास, अब यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर हमारी जो value है, वो 70 है, यानि 70 से above, 70 से उपर की percentage यह हमें पताएगा, तो 70 से उप आइंगे, तो top percentage हमेरे सामने यह represent करता है, यह बाद अगर हम बात करें, यहाँ पर bottom percent item की, यहाँ पर हम click करके bottom percentage के चले जाते हैं, और bottom percent लेने के बाद आप आप देखेंगे, यहाँ पर हमारे सामने दो values हालाइट हो चुकी है, यानि कि अब आप समझेंगे, 70% से 10% नीच 20% में हमारे यह values यहाँ पर highlight हो चुकी, यानि इस 70% के हिजाब से 20% above and 20% decrease करते समय, यह data हमारा यहाँ पर highlight हो जा रहा है, तो इस तरह से आप अपने data को manage कर सकते हैं, जितने भी percent यानि इस percentage के according, जितने भी percent आप इसको manage करना चाहें, उतना percent आप इसे manage कर सकते हैं, और उस बात करें, तो यहाँ पर आप देखेंगे, हमारे वो सभी data highlight यहाँ पर हुए है, जो data हमारे above में है, अब यहाँ पर आप देखेंगे, यह जो values हमारी यहाँ पर आ रही है, वो 33 से लेकर के 100 के बीच की values है, और यहाँ पर आप देखेंगे, यह values हमारी 200, 300 के above averages हमारी अब बाकी कि सारी हमारी होगे बिलो अबरेज तो यहां पर जो भी डेटा के अंदर सबसे ज्यादा बड़ी अबरेज होगी यह उनको कलेक कर लेगा और आप अपर इसाब से यहां से कलर सिस्को मैनेच कर सकते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया होगा है इसके बाद अगर हम बात करें यहां पर बिलो अबरेज कि तो यहां पर जैसे हम बिलो पे क्लिक करेंगे तो उस एबाब अबरेज को चोड़ करके यह जो भी इससे छोटी अबरेज होगी यह उनको स्लेक्ट यहां पर कर लेगा तो यह कंडिशन फॉमिटिंग के कुछ ओप् तो आप यहां पर देखींगे आपका 440 का जो डेटा है वो काफी जादा है जो यहां पर हाइलाइट हो जोता है और फिर से हम लोग कंडिशन फरमेटिंग के अंदर आते हैं यहां पर आप देखेंगे कलर स्केल्स अब यह इंदर क्या है हमारा जब भी हम किसी कलर को यहां color में show up हो रही है और जो उससे चोटी values होगी वो इससे green color में आपर show up होगी यानि जिसमें जितना जादा color उतना जादा dark color यहाँ पर show up होगा तो इस तरीके से आप data को manage कर सकते हैं तो यह जो options थे आपके किसी भी data के colors को highlight करके आप अपने इस data को highlight कर सकते हैं इसके बाद इस एक option है icons का तो आप icons के through भी data को manage कर सकते हैं जैसे अगर हम बात करें यहाँ पर इन icons की तो यह icons हमें represent करते हैं कि कौन सा data उपर की तरफ जा रहा है और कौन सा data नीचे की तरफ आ रहा है और कौन सा data हमारा center point पे है इसके अलावा यहाँ पर आप और भी icons का यूज कर सकत इसमें इतना जादा complicated conditions नहीं है तो दोस्तों अब हम बात करते हैं new rules की तो new rules आपका किस तरीके से use किया जाएगा आप वो clear कर लेते हैं हम लोग तो इसके लिए हमने पहले से ही एक sheet बनाई हुई है आप देखेंगे sheet 1 के ओपर हमने data बनाया हुआ है जिसके इंदरम यहाँ कर देता हूं कि आप यह किस तरीके से create कर सकते हैं इसके लिए चले जाते हैं sheet 2 उपर sheet 2 पर हमने data बनाया हुआ है पहले से ही कि बाद हम चले जाएंगे student name के ऊपर और सबसे पहले हम अपने names की एक list तयार कर लेते हैं यानि हम एक dropdown create कर लेते हैं अगर आपको dropdown create करना नहीं अपने देगा तो आप सीघ लीजिए कि dropdown किस तरीके से create किया जाता है इसके लिए आप चले जाएंगे data type के अंदर यहाँ पर आप देखेंगे data type का menu होका data type के अंदर चले जाएंगे data type के अंदर जाने के बाद यहां पर आपके सामने एक option आएगा data validation का data validation पर आपको click करना लिस्ट वाले option को select करने के बाद यहां पर आप देखेंगे आपके सामे एक source को option आ जाएगा और इस source के अंदर आपको simply click करना है और click करने के बाद जितने भी आपके पास names है उन सभी की range ले लेनी है range लेने के बाद simply आपको यहां पर okay कर देना है तो okay करने के बाद यहां पर cell select होगा वहीं पर यह drop down create हो जाएगा तो पहला step हमने यहां पर complete कर लिया है drop down हमने तियार कर लिया है अब बात करते हैं किस तरीके से इस तरीकी के हमनों condition लगा सकते हैं तो condition लगाने के लिए हमें करना क्या है सबसे पहले आप database को यहां से select कर लीजे जितना भी आपका database है जैसी आप click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने बहुत सारे options यहां पर open हो जाएंगे इसके अंदर आपको select करना है यह सबसे last वाला option तो आप देखेंगे यहां पर आपके सामने एक option लिखा हुआ है use a formula to determine which cell to format तो इस फाले option को आपको select करके रखना है तो आप लागू करना चाहते है कि जो भी इस list के अंदर हम date को select करें जो भी इस list के अंदर हम name को select करें वो cell हमारा यहां पर highlight हो जाना चाहिए यह वो हमारा पूरा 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 रोह यहां पर highlight हो जाना चाहिए तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे cell पर click करके रखेंगे इस style पर click करने के बाद यहाँ पर हम range लेंगे इस name के heading की name heading के range लेने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से option आपका open हो जाएगा name heading के range आपकी आजाएगी तो यहाँ पर आपको ध्यार रखना होगा जो हमारी यह name heading range है इसके अंदर से हम यह आप देखेंगे dollar का symbol यह automatically आपके सामने शोक हो जाता है अब यह dollar का symbol क्यों लगता है dollar का symbol basically cells को lock करने के लिए use किया जाता है तो यहाँ पर हमें करना क्या है हमें सिर्फ column को lock करना है यानि कि हम यहाँ से जो one से पहले dollar का symbol है हम इसको यहाँ से हटा देंगे इसको हम यहाँ से cut कर देंगे क्योंकि हमें सिर्फ column को lock करना है रो हमारा open होना चाहिए तो इस वज़े से हम क्या करेंगे यहाँ पर इस वाले dollar के symbol को यह जो आपके सामें दिखाएद देरह दूसरा dollar सिंबल को अप यहाँ से तो आप कंडिशन है इस पर आपको क्या करना है कि उपर जाना है जिस कलर से आप प्रमेट करना चाहते हैं यहां से प्रमेट यूज करेंगे यहां से आपको जो भी कलर पसंद आता है माले जाने यह लो गले लेने के बाद हमने simply okay किया, okay करने के बाद यहाँ पर भी आपको simple okay करना है, तो आप देखेंगे, यहाँ पर आपका कमल select करते ही, यहाँ पर कमल का cell highlight हो चुका है, जैसे आप दीपा को select करेंगे, तो दीपा का highlight हो जाएगा, इसी तरीके से अगर आप आदित्या को select करेंगे, तो आदित्या आप आप यहाँ पर highlight हो जाएगा, तो यही था आपका new rules, इसी तरीके से इसमें बहुत सारे rules है, इसके लिए मैं एक safe rate वीडियो आपकी बनाऊँगा, जिसमें मैं सारे options को आपको one by one clear करूँगा, इसके बाद हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर tables option की, इसके बाद यहाँ से आप देखेंगे, आपके सामने बहुत सारे formats कुल चुके हैं, इसमें से जो भी format आपको पसंद है, वो format आप यहाँ से select कर सकते हैं, इसके बाद नेक्स अप्शन है, यहाँ पर आप चाहें तो किसी को heading बना सकते हैं, यहाँ से माले जे मैंने इसको select किया, और मुझे इसको highlight करना heading के through, तो यहाँ पर बहुत सारी heading हैं, जिसमें आप इस तरीके से title को heading दे सकते हैं, यह था हमारा style menu, clear करेंगे cell menu के अंदर कौन-कौन से options होते हैं, इसके लिए आपको करना क्या है, simply उस जगा पर click करना होगा, click करने के बाद आपको simple जा करके insert के अंतर और insert cell पे simple click करना होगा, आपको simple यहाँ पर करना क्या है, okay कर देना है, जैसी आप इसे okay करेंगे आप देखेंगे यहाँ पर आपका cell इंसर्ट हो चुका है, हम ctrl z करके वापस पीछे चले जाते हैं, पीछे जाने के बाद हम वापस से अपने menu के उपर आ जाते हैं, और यहाँ पर हमारा next option है, वो है insert sheet row, यानि अगर आपको row insert करनी है तो आप इस वाले option का use कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना है, simple row को select करना है इस तरीके से, हमने इस row पर click किया, आप देखेंगे मोहन के इस वाले cell पर हमने click किया है, जिससे हमारी पूरी की पूरी row select हो गई है, और उसके बाद आपको यहाँ पर जा करके insert sheet row पर click करेंगे, आप देखेंगे यहाँ आपका row insert हो चुका है, आप किसी data को अगर यहाँ पर add करना चाहते हैं, तो easily आप इसे add कर सकते हैं, हम control Z करके वापस इसे pack कर देते हैं, इसके बाद अगर आप किसी column को insert करना चाहते हैं, तो यहाँ से column को select करिए, और next option आपका यहाँ पर आप देखेंगे, आपका next option है, insert sheet column, insert sheet column पर जैसे आप click करेंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर आपका column भी एक insert हो चुका है, तो इसको भी अगर आप delete करना चाहें, तो यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सामने delete के options हैं, आप delete पर जैसे click करेंगे, delete sheet column पर, तो यह data हमारा delete हो जाएगा, यानि जिन च आपके सामने plus का हिंग निशान है, इस पर जैसे आप click करेंगे, तो आपके एक sheet insert हो जाएगी, और अगर आप इस menu के थूप करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको click करना होगा, और insert sheet पर click करना होगा, जैसे आप insert sheet पर click करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे, आपके एक और sheet यहाँ पर insert हो जाएगे, इसके बाद अगर आप इसे delete करना चाहते हैं, तो sheet को यहाँ पर select करके रखेंगे, और यहाँ पर जाकर करके उसे delete कर दीजिए, वो delete आपका हो जाएगे, तो यही थे options हमारे inserts के and deletes के, अब main topic आता है हमारा formats का, अब format के अंदर आप देखें format tab के अंदर, format tab भी जाने के बाद यहाँ पर हमने select किया row height, row height पर जैसी हमने click किया, यहाँ पर हमारे सामने एक dialog box open होगा, अब यहाँ पर जो row की minimum height होती है, वो 15 mm होती है by default, अगर आप इसे increase करेंगे, तो यहाँ पर यह increase हो जाएगा, जैसे मैंने कर दिया 20, 20 करने के normal है, और इन सभी cells की height यहाँ पर 20 हो चुकी है, इन सभी cells की height है वो 15 mm है, यहाँ पर अगर आप इस data की बात करें, तो यहाँ पर इस cell की height जो थी, वो 20 mm हो चुकी है, इसके बाद अगर आप यह चाहते हैं, कि आपका जो data है, वो वापस से default size में convert हो जाए, तो यहाँ पर आ आप अपने cells के height को increase and auto fit कर सकते हैं, इसके बाद हम बात करें, columns width की, तो यहाँ पर columns width में जाएंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे, column की width वो 8.43 mm होती है, अगर आप इसे increase करना चाहें, तो यहाँ पर हम कर सकते हैं, जैसे हमने 10 ले लिया, 10 लेने के बाद जैसे हम इसे ok करेंगे, तो आप देखेंगे, इसकी column की width थी, वो यहाँ पर increase हो जो गी है, जैसे कि आपकी row की increase होती है, उसी तरीके से आप इसको auto fit करना चाहें, तो यहाँ पर click करेंगे, यह वापस से auto fit हो जाएगा, अब आप यहाँ पर देखेंगे, हमारा जो data था, वो काफी अगर मैं दिखाऊं, तो यहाँ पर एक option है, हमारा default width का, अगर हम click करेंगे, तो यहाँ पर हमें बताएगा, इसका actual size होता है, यान इसकी width की size होता है, वो 8.43 mm होता है, इसकी अगर हम click करेंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे, कोई भी changes यहाँ पर नहीं होई है, इसका reason यह होता है, कि इसमें सिर्फ और सिर्फ हमें default size बताता है, इसका कोई use नहीं होता, बस यह default size हमें बताता है, कि जो column का default size होता है, वो कितना होता है, इसके बाद हम next option की और बढ़ते है, next option अगर आप यहाँ पर देखेंगे, तो यहाँ पर आपके सामनी option आ जाता है, height row का, height columns का, height sheets का, unheight row का, unheight column का और unheight sheets का, तो एक एक करके हम समझते हैं इसको, सबसे पहले height row, अगर height row की हम बात करें, तो यहाँ पर इसकी shortcut की आपको नजर आ रही होगी, control plus 9 से आपका यह जो data है, वो height हो जाएगा, जिस data को आप select करके height करना चाहें, उस data को यहाँ पर height कर सकते हैं, तो जैसे मैंने इस पर click किया, click करने की बाद आप देखेंगे, यहाँ पर हमारा data यहाँ पर रहने के बावजूद भी height हो चुका है, आप यहाँ देखेंगे, हमारा cell number जो है, वो A1 होना चाहिए, A1 से हमें start होना चाहिए, यहाँ पर आप देखेंगे, हमारा cell number ह है, वो A1 से हमें start होना चाहिए, लेकिन A1 से start हमारा नहीं है, यहाँ देखेंगे, 7 से start है, क्योंकि इसके अंदर अभी हमारा data छुपा हुआ है, यानि कि height है, इसको हम वापस से unhide करेंगे, तो आप इसे unhide करने के लिए आपको करना क्या होगा, आप देखेंगे, यहाँ अपको दिखाई दे रहा है, इस arrow पर आपको सबसे पहले click करना होगा, जब आप इस arrow पर click कर देंगे, तो आपकी पूरी sheet यहाँ पर select हो जाएगी, select होने के बाद अब आपको जाना होगा कहाँ पर, आपको जाना होगा हाँ अब format वाले option पर, यहाँ से hide option पर, और पर आपके सामने एक option आएगा unheight row का इस unheight row पर जैसे आप click कर देंगे तो आप देखेंगे हमारा जो data था वो यहाँ पर show up हो गया जब तक कि आप इस पर click नहीं करेंगे तब तक आपका data यहाँ पर show up नहीं होगा तो यह था हमारा height row इस तरीके से आप अपनी row को hide कर सकते हैं इसी तरीके से अगर आप अपनी columns को hide करना चाहते हैं तो यहां से columns को select कर सकते हैं कॉलम को select करने के बाद format tab में जाएए यहां से जाएए hide option पर और यहां पर कॉलम को select कर लीजे जैसे आप कॉलम को select करेंगे आप देखेंगे यहां पर आपका यह data यहां पर तो यह था हमारा height & unheight row और columns अगर हम बात करेंगे तो sheet किस तरीके सा हीट किया जाता है उसे भी हम देख लेते हैं यहां पर जाएंगे वापस से आप इसी option पर और यहां पर आप देखेंगे आपके सामने का option आजाएगा height sheet का है side sheet पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो हमारी वो sheet जो थी वो यहां पर हाइड हो चुकी है अब यहां पर आप देखेंगे आपकी वो sheet यहां पर show up नहीं हो रही है अब हमारे पास जो sheets आ रही है एक data की और एक skr blank की यह दो sheets हमारे पास आप SHOW UP हो रही है तीसरी जो sheet थी हमारी वह यहां पर नहीं शो हो रही है तो उसको show किस तरीके से कराएंगे उसको show कराने के लिए यहां पर क्लिक करके रखना होगा और इसके बाद जाना होगा वापस से format पाले option पर और यहां से चाहें लिए और इस तरीके से आप अपने डेटा को हाइड कर सकते हैंड कर सकते हैंड इस के बाद अगर हम बात करें रिवाड़ी में चाहें तो आप अपने शीट का नाम जेंज कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे आप अपने इस data को यहाँ पर rename कर सकते हैं operations की जगह आप यहाँ पर कुछ और लिख सकते हैं तो यहाँ पर मैं आपको type करके दिखा देता हूँ उसके पाद एंटरपेस किया यहाँ आपका इनाम चेंज हो चुका है और इसको वापस से आपको चेंज करना है तो आप वापस से इसी option पर जाकर करके यहाँ से rename कर सकते हैं यहाँ एक option और मैं आपको बता देता हूँ इसी के ओपर अगर आप right click करते हैं तो यहाँ पर भी आप देखेंगे आपके सान में rename का एक option यहाँ पर show up हो जाएगा तो यहाँ से भी आप चाहें तो इसको rename कर सकते हैं तो यह option हमारा rename के लिए यूज किया जाता है इसके बाद अगर हम बात करें हैं आपर move और copy sheet यानि यह होता क्या है यह data को एक जगा से दूसरी जगा move कराने का काम करता है अब यह किस तरीके से move होता है इसके ओपर हम simply click करेंगे जैसे हम इस वाले option पर click करेंगे इस option पर click करने के बाद होगा क्या आपका एक option open होगा अब data 2 हमारी यह वाली sheet है और इसे हम चाहते क्या है move to end यानि end में चाहते हैं या होम पर चाहते हैं यानि आप सबसे शुरू में चाहते हैं या बिल्कुल end में चाहते हैं तो यह data हमारा जो है वो पहली वाली sheet है Skip blank दूसरी वाली sheet data 2 जो है मारी यही sheet हमारी move होगी अब यह end में आपको move करनी है कहा move करनी है वह आप यहां से select कर सकते हैं तो माल लीजे मैं यहां पर select कर लेता हूँ data tab data tab को select करके मैं जैसे ही यहां पर okay करूँगा तो करती है आप देखेंगे यहां पर हमारे इस जगह पर था और अब यह ता से पहले पहुँच जघा रहें नहीं है रही हना पिना भी अपने औप्षण के फ्यसक का मैं चाहते हैं तो आप सिंपली करेंगे क्या इस्मपलिर से उस यहां पर छोड़ देंगे तो डेटा आपका वहां से उठकर करके यहां पर रिप्रसेंट हो जाएगा तो इस तरीके से भी आप इसको यूज कर सकते हैं इसके बाद हम नेक्स्ट ऑप्षिन की बात करें तो यहां पर आप देखेंगे आपका ऑप्षिन है टैप कलर चेंज कर अब इस तरीक से अगलग अलग अपर बना सकते हैं तो इसके बाद अगर hadi घृ बात करें तो नेक्स्ट ऑप्षिन है ऍपर यह उसके लिए लिए हैं तो यहां पर सबसे नीचे अगर आपके सामने एक option आजाएगा आपका पासवर्ड में दे दिया 0 एंटर किया तो अमने रिएंटर पासवर्ड में फिर से 0 दे दिया और इसके बाद ओके करने के बाद होगा क्या अब आप देखेंगे यहांपर अब इसके अंदरा गर्में कोई भी डेटा टाइप करने की यहां पर कोशिश करोगा तो यह मुझे एडिट करने की कोई भी पर्मिशन नहीं देगा, अब माल लिजे हम पर्मिशन देना चाहते हैं कि इसमें से सिर्फ वो नमबर्स को चेंजिस कर सकता है, बाकि किसी भी डेटा को चेंजिस नहीं कर सकता, तो इसके लिए करना क्या होगा, सबसे पहले हम प्रोटेक्शन को यहा और यहां पर आप देखेंगे, आपके सामने एक option यहां पर शो हो जाएगा, लॉक सेल्स का, यहां देखिए, एक option है हमारा, लॉक सेल्स का, इस लॉक सेल्स पर जैसे आप क्लिक करेंगे, इतना जो एरिया था हमारा, यह अनलॉक हो जाएगा, यानि इतने एरिया के अंदर हमें changes करने की permission दे रहा है तो यानि जितना data हमने unlock किया हुआ है इस data के अंदर हम छेड़ खानी कर सकते हैं इस data के अंदर हम changes कर सकते हैं बाकि otherwise कोई भी data अगर हम type करने की कोशिश करेंगे तो यह हमें साफ मना कर देगा उसके अंदर कोई भी data हमें छेड़ने की permission नहीं है अब उन options के बारे में हम आपको बता देता हूँ unprotect करिए एक बार data को फिर से और उसके बाद बापस से हम data को select करते हैं और select करने के बाद फिर से जाते हैं format वाले option पर और यहां पर use करते हैं protect sheet का अब protect sheet के अंदर आप देखेंगे आपके सामने जू यह सभी changes हम इसके अंदर कर सकते हैं इसके अलावा data के साथ हम किसी तरीकी की कोई भी editing नहीं कर सकते हैं तो में आपको दिखाता हूं करके इसके हमने कोई भी पस्वर्ट दिया वापस से और यहां सी इसके वाइथ हुग pierwszy Д את कोशिश करेंगे तो यह साफ मना कर दे रहा है इसके डेकल के साथ कोई छटानruit के कोशिश करेंगे तो यह साफ मना कर रहा है इस number के हमने permission दी हुई है, इसके अंदर हम जो भी editing करना चाहें, वो easily editing कर सकते हैं तो इस तरीके से जितने भी data के हम permission यहाँ पर देते हैं, वो data हमारा यहाँ पर edit कर सकते हैं हमने cells insert की भी permission दे रखी थी, तो यहाँ पर click करके जैसे हम cell को insert करेंगे तो यहाँ दे के cell insert हो जाएगा, cell को delete करने के हमने permission यहाँ पर नहीं दी हुई है तो इस वज़े से यह cell हमारा delete यहाँ पर नहीं होगा, directly sheet up के delete हो जाएगी तो इस तरीके से आप अपने data को manage कर सकते हैं, security के साथ आप अपने data को manage कर सकते हैं तो यहाँ से आपको जाना होगा वापस से format वाले cell पर, यहाँ से unprotect करना होगा और यहाँ से आपको password दे करके इसको वापस से unlock कर देना होगा उसके बाद आप इसे यहाँ से delete कर सकते हैं तो बहुती बैतरीन option था हमारे Excel का, जो कि हर एक company इसे use करती है protection के लिए ताकि कोई भी उनकी file के साथ, कोई भी उनकी data के साथ शिर्खानी ना कर पाए इसके बाद अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर सबसे नीचे की तरप आप देखेंगे सबसे नीचे का जो option है हमारा, वो है format cell का, इस format cell पर जैसे हम click करेंगे तो click करने के बाद हमारे सामने general settings वापस से open हो जाएंगी और यहाँ पर भी same वही protections के option है, log करना, unlock करना या hide करना यह आप use कर सकते हैं, बाकि fills के options वही है, colors वगरा fill करना, border का color fill करना font जो मैंने आपको पिछली वीडियो में इन सब चीजों के बारे में बता दिया है अगर आपने यह वीडियो नहीं देखी है, तो मैंने link के description में यह वीडियो टाल दिया है वहाँ से इसे देख सकते हैं, अगर आप Excel में expert बनना चाहते हैं तो इन सबी चीजों के बारे में आपको knowledge होनी चाहिए तो चलिए एक एक करके हम इसको शुरू करते हैं सबसे पहले हम लोग बात करेंगे auto sum बाले option की यानि यहाँ पर अगर आप click करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे बहुत सारे आपके सामने functions हैं Sum, Average, Count, Maximum, Minimum तो यह basically क्या है यह functions है यानि यह formulas है इनको directly आप use कर सकते हैं किस तरीके से आप use कर सकते हैं आपको clear कर देता हूँ सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर हिंदी के हमारे पास कुछ marks है अगर मुझे इन सभी का total चाहिए तो मैं इसको select करके simply इस पर click करूँगा यहाँ पर आप देखेंगे इसका total marks यहाँ पर represent हो जाएगा इसी तरीके से अगर आप दूसरा formula यूज करना चाहते हैं यहाँ पर आप देखेंगे जो दूसरा formula है हमारा वो है हमारा average का अगर आप इन सभी subjects का average निकालना चाहते हैं तो यहाँ पर simple average पर click करिए और उसके बाद जैसे आप देखेंगे यहाँ पर तो आपकी average यहाँ पर represent हो चुकी है तो यहाँ पर आपको formula पूट करने की जुरुत नहीं है देखेंगे तो आपके सामने एक और option है more number functions का इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर एक dialogue box उपन हो जाएगा इस dialogue box के अंदर आपके सारे functions यहाँ पर represent हो जाएगे यहाँ से जाकर के आप अपने all functions को ले सकते हैं date or time के functions को ले सकते हैं financial functions ले सकते हैं, text care functions ले सकते हैं, logical functions ले सकते हैं, तो बहुत सारे functions आप यहाँ पर select कर सकते हैं, या फिर all पर click करके, जो भी function आप करना चाहते हैं, वो function यहाँ से select करके उसको directly use कर सकते हैं, तो यह तो simple हमारा concept था, directly function use करने का, यह आपको समझ में आ गया होगा, इसके बाद नीचे आप देखेंगे, एक option आपके सामने है, fill का, तो सबसे पहले मैं इन तीन चीज़ों के बारे में आपको बता देता हूँ, सबसे पहला है down, उसके बाद है right और उसके बाद है आप, आप यह किस तरीके से use किया जाता है, तो इसके लिए हम चले जाते हैं अपनी sheet पर, sheet पर जाने के बाद हम यहाँ से इस formula को remove कर देते हैं, आप देखेंगे यहाँ पर हमने someKA formula लगया हुआ है, इस formula को हम यहां से क्या करेंगे, remove करतेंगे, remove करने के बाद इसको हम पूरा-slack कर लेते हैं, तो इसलिए हम down का use करेंगे down पर जैसे हम click करेंगे आप देखेंगे यहाँ पर हमारे जितने भी formulas थे वो यहाँ पर down side में paste हो चुके है यानि यह basically क्या काम करता है यह formula को paste करने का काम करता है और साथ के साथ यह values को paste करने का भी काम करता है वो भी मैं आपको clear करके दिखा देता हूँ जैसे आप देखेंगे यहाँ पर सबसे पहले हमने लिखा one one को लिखने के बाद हमने इसे click किया और हमने इसे right side में selection दे दिया right side selection करने के बाद अब हम चले जाते हैं वापस से fill वाले option पर fill वाले option पर जाने के बाद हम यहाँ से right को select करते हैं जैसे हम right select करेंगे आप देखेंगे यहाँ पर right side में value paste हो जगी है यही काम अगर आप formula पर करना चाहें right side में formula यूज़ करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं उसके लिए आपको clear कर देता हूँ आपको जाना है अपनी sheet पर sheet पर जाने के बाद यहाँ पर हम sum का formula यूज़ कर लेते हैं shortcut की से alt plus is equal to से हमारा sum आ गया और इस formula को मुझे right side में अगर paste करना है तो यहाँ से आप use कर लीज़े fill वाला function और यहाँ से कर दीज़े right side तो right side में आप देखेंगे यहाँ से function यूज़ करने के बाद यहाँ से function यूज़ करिए अपका तो आप देखेंगे आपकी जो value थी वो आपकी तरफ import हो चुकी है तो इसको आप use कर सकते है इसके बाद का जो हमारा next chapter है वो है आपका fill के बाद across worksheet का अब यह across worksheet अगर आप देखेंगे तो अभी हमारे सामने across worksheet disable है अगर आप अपने इस sheet को एक से अधिक sheet के अंदर copy करना चाहते है तो उसका use आप इस option से कर सकते है तो इसके लिए आपको करना क्या है यहाप आप देखेंगे sheet 1, sheet 2, sheet 3 के अंदर हमारा कोई भी data नहीं है तो इन तीनों sheets पर मैं चाहता हूँ मेरा यही data same as it is paste हो जाए यानि copy हो करके paste हो जाए इसके बाद अपने keyboard से प्रेस करना है shift और shift के साथ आपको सबसे last जहां तक आपको यह copy चाहिए जहां तक आप अपने data को copy करना चाहते है जितनी sheets तक वहाँ पर click कर दीजे तो आप यह आपर 3 पर click कर देते हैं यह बाकी की जितनी भी sheets होगी उन सबको यह automatically select कर लेगा अब आपको करना क्या है आपको वापस से आ जाना है उसी option पर यहां से आपको जाना होगा fail बाले option पर और यहां से आप देखेंगे आपका यह जो option था यहां पर highlight हो चुका है इस पर जैसे हम click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने 3 options यहां पर open होगे सबसे पहला option है all यानि कि जो भी आपका data जो भी आपका content है वो पूरा का पूरा copy paste करना चाहते हैं या other sheets के उपर दूसरा option आपसे बोलता है constant यानि कि आप सिर्फ content चाहते हैं आप formatting नहीं चाहते हैं और तीसरा option आपका formats आप सिर्फ format को चाहते हैं नहीं data चाहते हैं नहीं constant चाहते हैं तो मैं एक एक करके आपको तीनों के बारे में information दे देता हूँ सबसे पहले हम all को select करके यहां पर okay करेंगे, okay करने के बाद हम बाकी की sheets पर click करते हैं, तो बाकी की sheets पर आप देखेंगे, यहां पर आपका यह data same as it is paste हो चुका है, अब वापस से हम इसी sheet पर आ जाते हैं, और इसके बाद प्रेस करते हैं, control Z, control Z प्रेस करने के बाद आप दे से click करेंगे, और यहां पर हम लेते हैं constant, यानि हमें सिर्फ content चाहिए और बाकी कोई भी formatting नहीं चाहिए, तो इसके लिए हम यहां पर okay प्रेस करेंगे, okay प्रेस करने के बाद आप देखेंगे, sheet 1, sheet 2, sheet 3 के अंदर आपका content आ गया, यहां पर आप देखेंगे, मैं इसको थो select की आपर, fill में जाने के बाद हम यहां से use करते हैं, across worksheet और यहां पर हम format को select करके, यहां पर okay कर देते हैं, okay करने के बाद आप देखेंगे, आपका इसलिफ format यहां पर paste हुआ है, बाकी कोई भी चीज आपकी paste यहां पर नहीं हुई है, तो यह था हमारा across worksheet, यह बहुत ही बह बाकी आप देखेंगे आपर जो तीसरा पाट है, date units का, उसमें day, workday, month और year है, तो सबसे पहले series दिन है, type है, उसके बाद date units है, यहां पर आप देखेंगे trained है, step value है, और stop value है, तो इन सब के बारे में मैं आपको बताऊंगा, एक-एक करके, वीडियो थोड़ी सी लंबी ज इस तरीके से, हम इसे column wise select कर लेते हैं, इस तरीके से, और इसके बाद जाते हैं आपने इसी option पर, यहां पर जाकर के हम लोग series को select करेंगे, series को select करने के बाद, अब यहां पर आपको क्या करना है, अभी हम column को use कर रहे हैं, तो यहां पर column को select करके रखेंगे, इसके बाद आ तो हम यहाँ पर फिलाल liner को select करके रखते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे step value और stop value पहले मैं आपको बता देता हूँ यह step value क्या होती है step value वो value होती है जो हमारे data के अंदर add की जाती है और stop value वो होती है यह जब तक add होगी जब तक वो value हमारी complete नहीं हो जाती तब तक यह value हमारी add होती रहेगी तो इसका मैं आपको example करके दिखाता हूँ यहाँ पर आप देखेंगे step value के अंदर हमने 1 रखा हुआ है और stop value के अंदर हमने दे दिया यहाँ पर माली चे 10 दे दिया तो यह 1 तब तक इस 1 में plus होता रहेगा जब तक यह value 10 नहीं हो जाती तो हम इसे ok करके देखते हैं यहाँ पर आप देखेंगे यह value 10 तक यहाँ पर completely fill हो चुकी है इसके बाद यह तो column था अगर row wise आप इसको करना चाहते हैं तो row को select करके रखेए row को select करने के बाद वापस से चले जाए फिल के अंदर और यहाँ पर ले लिजे series series लेने के बाद आपको करना क्या है यहाँ पर आपको same भई चीज फिर से रखनी है यहाँ पर row already select हो गया आपका वन से लेकर करके आपको stop value कब तक चाहिए जहां तक आप इसको रखना चाहते हैं यानि यह one इस one के अंदर तब तक प्लस होगा जब तक कि यह value नहीं आ जाती इसके बाद का जो हमारा next option है वो है आपका growth अब यह growth option क्या काम करता है growth पर हम click कर लेते हैं column wise select करने के बाद आप चले जाएए वापस से fill वाले option पर और यहाँ पर select करिए आपका series option option select करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपका next चो चप्टर है वो है growth का तो column wise में growth क्या काम करेगा यहाँ पर step value के अंदर हम जो भी value पुट करेंगे जैसे मालीचे हमने type कर दे हैं यहाँ पर two value तब तक add होती रहेगी जहां तक हमारा selection रहेगा तो इसके लिए मैं आपको यहाँ पर ok करके दिखाता हूँ अब हुआ क्या आप देखेंगे यहाँ पर two के बाद four four के बाद eight यानि की आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देखेंगे जब तक आपका selection नहीं हो जाता तो यह आप multiplication के लिए इसको यूज कर सकते हैं तो आप इस option का use कर सकते हैं इसके बाद का जो next option है हमारा वो option है हमारा date का अब यह date option किस तरीके से काम करता है तो यह आज की date है और इसके बाद हमने इसको select किया वापस से किस वाले option पर वापस से फिल्फ पर चले जाते हैं आप देखेंगे यहाँ पर date पहले से select हो चुका है अब date के अंदर आप देखेंगे सबसे पहला है weekday सबसे पहला option है date यहाँ जब भी हम इस पर click करके यहाँ पर ok press करेंगे ok press करने के बाद होगा क्या आप action हो रहा है यानिकी 23 तारीक 24 तारीक 25 तारीक 26 तारीक यहाँ पर manage कर दे रहा है तो इस तरीके सा आप इसकी filling कर सकते हैं इसके बाद का जो next option है हमारा वो option है हमारा weekday का excel के अंदर weekday basically क्या होता है excel के अंदर weekday Saturday और Sunday को छोड़ करके जो बाकी के दिन होते हैं वो weekday के लाय जाते हैं तो यहाँ पर हम weekday को select करके ok करेंगे ok करने के बाद आप आप देखेंगे यहाँ पर हमारी जो भी dates आई है वो 22 तारीक 23 तारीक उसके बाद सीधे 26 तारी उसके बाद 24 तारीक और 25 तारीक को देखेंगे तो 24 तारीक हमारा क्या है यहाँ पर Saturday है और 25 तारीक हमारा क्या है यहाँ पर Sunday है जिसकी वजह से हमारी यह dates यहाँ पर नहीं आ रही है तो weekday को क्या करेगा यह यहाँ से remove कर देगा वो data यहाँ पर represent नहीं करेगा और इसके ब अक्तूबर, नवंबर, दिसम्बर इस तरीके से आपका ये मन्थ शो अप हो जाएगा, डेट आपकी वही रहेगी, येर आपका वही रहेगा, बट मन्थ चेंज होता है, चला जाएगा, इसके बाद का जो next option है हमारा, वो है हमारा year का, तो यहाँ पर वापस से हम इसी option पर च हो चुका है, ये देखे, 2021, 2022, 2023, लेकिन date और month दोनों सेम है यहाँ पर, तो इस तरीके से आप अगर कोई data fill up करना चाहें, तो इस तरीके से आप data को fill up कर सकते हैं, तो ये तो था date वाला option, इसके बाद का जो next option है हमारा, वो है हमारा series के अंदर trend का, अब ये trend क्या काम करता ह है, trend basically, तो है trend के लिए हम यहाँ पर कोई value ले लेते हैं, जैसे mileage हमने ले लिया यहाँ पर 1, और उसके बाद last में हमने ले लिया यहाँ पर 100, अब मैं क्या चाहता हूँ कि इसके बीच में, ये divination हो करके, बीच की जो भी value हो, वो automatically fulfill हो जाए, तो इसके लिए हम लोग use करें हो तो आप इस तरीके से इसको एडिक कर सकते हैं, इस तरीके से बना सकते हैं, mostly कभी-कभी हमारे पास यहाँ पर चले जाते हैं, फिल वाले ऑप्शन पर, और यहाँ पर select कर लेते हैं, हम लोग यानि Same value को यहां पर fill कर देगा तो यह सारे options आपके जो थे वह सीरीज के अंदर थे यह आपको समझ में आ गया होगा इसके बाद का जो next option है हमारा वो option है justify का अब यह justify क्या गाम करता है हम यहां पर basically text type करते है जैसे अब इतना लिखनी के बाद हम ने एंटरप्रेस किया और इसको要स को फ्रेल्पप्ड का देता हूँ इंक्रीस करने के बाद इसको सल झार करने के बाद इसको श्लेकर आप ना यहा पर देखें गे यह Ha पर हैलाइट हो चुका है, इस justify option पर हम जैसे click करेंगे, click करने के बाद आप देखेंगे, यहापर जो आपका size था, वो यहापर automatically manage हो चुका, यह देखिए, आपका जो column की width थी, उसके हिसाब से आपका जो data था, यहापर manage हो चुका, इसी तरीके से अगर आप अपने data को manage करना लिख दिया, कमल, कुमार, पांदे, और उसके बाद enter press करने के बाद मैं इसको justify करता हूँ, उसको justify करने के लिए आप लोग चले जाएंगे वापस से, fill वाले option पर, यहापर आप देखेंगे, आपका जो message है, वो यहापर क्या show कर रहा है, यह बता रहा, text will extend below selected range, यानि जो ह हमने range select कर रखी है, उसके हिसाब से, यहापर okay करिए, यहापर आप देखें, कमल, कुमार, पांडे, जो है, अपने cell के हिसाब से, यहापर adjust हो चुका है, तो इस तरीके से आप इसको justify कर सकते है, justify option यूज करने के बाद, इसके बाद जो next chapter है, हमारा वो है, flash fill का, तो flash fill option क्य यहाँ काम करता है, flash fill basically, एक बहुत ही battery function है, MS Excel का, पहले हमें, flash fill को use करने के लिए, बहुत सारे formula करने पड़ते थे, latest version जो भी हमारा update हुआ है, MS Excel का, उसमें इन्होंने flash fill का option दिया है, जिसकी वज़य से, हमारे बहुत सारे काम, बहुत ही easy हो जाते है, तो मैं आपको एक ए पवन ठाकोर है, अब मैं यहाँ पर flash fill क्या करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ इसके first name को अलग करना, और flash fill करना, यानि कि इसके surname को अलग करना, इसको भी flash fill करना, तो यहाँ पर एक बार इसको type कर लेना होगा, type करने के बाद आपको इस area को select करना है, जहाँ पर आप इस flash fill करना चाहते हैं, तो simply कुमार को यहाँ पर select करना होगा, और यहाँ से जाकर कि आपको flash fill पर click कर देना होगा, आप देखेंगे, इसका जो surname था, वो यहाँ से flash fill हो चुका है, इसी तरीके से इसका दूसरा example मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर देखेंगे, मुहन इसका जो first name का first letter है, मैं उसे पहले चाहता हूँ, कि वो word हमारे सामने पहले आजाए, उसके बाद उसका सरने में आपर show करें, तो इसके लिए क्या करना है आपको, सेम इसी तरीके से data को select करना है, यही option मैं आपको बता हूँ, data tab के अंदर अगर आप जाते हैं, तो data tab के अं इसका जो तरीके से आप उसको flash fill करना चाहते हैं, तो इस तरीके से भी आप इसको flash fill कर सकते हैं, आपको एक बार mk लिखना होगा, लिखने के बाद आपको area select करना होगा, area select करने के बाद आपको जाना होगा flash fill वाले option पर और इस पर simply click कर देना होगा, इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे, आपके जो भी alphabet थे वो यहाँ पर represent हो जाएंगे, जैसे महुन कुमार का mk है, कमल शर्मा का ks है, दीपक सिंग का ds है अधित्यात्यागी का 80 है, पवन ठागूर का PTA, तो इस तरीके से आप इसको flash fill कर सकते हैं, इसके बाद इसका एक और example यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर अगर आप इस नाम के आगे श्री, मिस्टर या कुछ भी लगाना चाहते हैं, तो वो भी काम आप बहुत असान में बताऊंगा, इसकी मैंने पूरी सिरीज आपकी बना रखी है, आप मेरी सिरीज को देख सकते हैं, जिसके अंदर मैंने सभी options का use बताया हुआ है, तो चलिए इसका भी use मैं आपको करके दिखाता हूँ, इसके लिए करना क्या होगा, आपको एक बार यहाँ पर नाम type करन जैसे मैं type करेता हूँ, श्री, मोहन कुमार, मोहन कुमार लिखने के बाद एंटर प्रेस करिए और इसको पूरा डेटा को इस तरीके से select करने की बाद चले जाएए वापस से flash fill वाले option पर, इस option पर जैसे आप click करेंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे, यह option हमारा flash fill हो च चुका है, तो इस तरीके से भी आप इसे flash fill कर सकते हैं, इसके बाद का जो next option है, यह बहुत ही कमाल का option है, यह basically कई तरीके से flash fill करता है, यहाँ पर आप देखेंगे, हमने भई नाम फिर से लिए हुए हैं, और साथ के साथ उनका address और उनका pin code भी हमने यहाँ पर लिया और वापर से जाना है, flash fill वाले option पर, और यहाँ पर जैसे आप click करेंगे, आप देखेंगे, आपका data यहाँ से flash fill हो चुका है, यानि कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ नाम को इसने इस पूरे data में से निकाल करके आपके साहने represent कर दिया, इसी तरीके से अगर आप यह चाहते इसके बाद अगर हम पिन कोड की बात करें, तो यहाँ पर मालीजे हमने एक पिन कोड लिखा हुआ है, किसका मोहन कुमार का 293125, और अब मैं इसके पिन कोड को अलग करना चाहता हूँ, इसके पिन कोड को मैं flash fill करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर data को select करेंगे, और flash fill पर click क करेंगे, आप देखेंगे, सभी का जो भी बिन कोड था, वो यहाँ पर अलग से रिपर्जेंट, तो यहाँ पर आप देखेंगे, बहुत ही कमाल का option है, हमारे MS Excel का, के बात का जो next chapter है, उसे भी complete कर लेते हैं, इसके लिए हम वापस अपनी उसी पुरानी sheet पर चले जाते है और इसके बाद home tap पर जाने के बाद यहाँ पर आप वापस से आजाते हैं, इसी options पर, अब यहाँ पर आप देखेंगे, clears का option है, जिसके अंदर सबसे पहला option आपका clear का, आप किसी भी data को select करके, यहाँ से clear करना चाहते हैं, तो जैसे आप clear all करेंगे, पूरा का data का यहाँ पर clear हो जाएगा, इसके बाद का next option है हमारा, आप यहाँ पर देखेंगे, clear formats, यानि कि अगर आप इस format को clear करना चाहते हैं, तो इससे select करिए, और यहाँ से जाकर करके clear formats पर click कर देजे, जो भी आपने formatting इसमें कर रखी होगी, वो सारी formatting यहाँ से clear हो जाएगी, इसके बाद आपको क्या करना है, next option है आपका, वो है constant, यानि इस पर जैसे आप click करेंगे, तो जो भी आपका content होगा, वो भी आपका यहाँ पर clear हो जाएगा, इसके बाद का next option है, वो है clear comments, अगर आपने इसमें कोई comment लगा रखा है, तो फहले मैं आपको comment लगा के दिखा देता हूँ, यहाँ से आपको जाना होगा review tab के अंदर, review tab के अंदर जाने के बाद यहाँ पर आपके समने comments के कुछ options शो हो जाएंगे, मालीजे मैंने history को select किया और यहाँ पर कुछ comment लिख दिया, hello, और इस comment को मैं चाता हूँ यहाँ से remove करना, मैं जब भी इसके उपर आता हूँ, तो मुझे hello का comment देता है, तो इस comment को अगर मुझे remove करना है, हटाना है, तो मैं क्या करूँगा, home tab में जा करके, वापस से clear option पर यहाँ से use करूँगा, clear comments का, clear comment option जैसी मैं यहाँ पर use करूँगा, आप देखेंगे, यहाँ से comment का option था, वो यहाँ से clear हो चुका है, इसी तरीके स अगर आपको वो वीडियो देखनी है, तो link के description में आपको वो वीडियो मिल जाएगी, वहाँ से आप इसे देख सकते हैं, और यहाँ पर भी मैं आपको बता देता हूँ कि link कैसे लगाए जाता है, आपको यहाँ select करना होगा, और यहाँ से आपको ले लेना है कोई भी file जि देखेंगे drop down की जो file थी हमारी यहाँ पर यह उपन हो चुकी है, तो अब इसी तरीके से अगर आप इस link को clear करना चाते हैं, इस link को यहाँ से अटाना चाते हैं, तो इस cell को आपको एक बार select करके रखना होगा, select करके रखने के बाद clear वाले option पर जाना होगा, और यहाँ प को ही मुझे clear करना है, यानि link को मैं चाहता ही नहीं कि इस पर link लगा हो, तो इसके लिए वापस से चले जाए, AC वाले option पर, और clear वाले option पर जाने की बाद यहाँ पर आप देखेंगे, आपका next option होगा, remove hyperlink पर जैसी आप click करेंगे, तो आप देखेंगे, आपका जो भी link थ वो यहाँ से remove हो चुका है, जो इस तरीके से link को यहाँ से clear कर देता है, इसके बाद का जो next option है हमारा, अगर हम उसकी बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे, short and filter का हमारा next option है, basically लोगों को short and filter तो आता है, लेकिन इसके दर जो हमारे एक option है, custom sort का, यह custom sort का option का अफी लो lowest value, उसके बाद highest, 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 तो इसी तरीके से दूसरा जो option आप देखेंगे, यहाँ पर सबसे पहला option आपका highest होगा, उसके बाद lowest होगा, इससे बाद उसके बाद low, इस तरीके से आपका यह जो data है, वो यहाँ से reflect होगा, यहाँ से मैं sheet पर फिल्टर को लगा के आपको दिखा अब यहां पर मैं total को ascending और descending में करना चाहता हूँ तो अब यहां पर देखेंगे 256, 268 और यहां पर जो हमारा values है वो combination entry है complex है मिली जूली है और अब आपको इसके drop-down पर click करना होगा और drop-down पर click करने के बाद आप देखेंगे आप यह option यहां पर भी show हो जाएगा जिसमें सबसे पहला option है इस तरीके से आपका data analyze हो जाएगा इसी का opposite largest to small जब आप इस पर click करेंगे तो सबसे बड़ी value उससे चोटी उससे चोटी उससे चोटी तो आप इसे चाहें तो यह ता हमारा sort and filter का option इसके बाद इसके नीचे आप देखेंगे यहाँ पर एक option आता है हमारा custom sort का इसके बाद मैं आपको और भी options filter के बता देता हूँ यहाँ पर आप देखेंगे आप बहुत सारे options show हो रहे हैं जिसमें आप sort smallest to largest to small मैं आपको बता चुगा हूँ sort की अगर हम बात करें तो custom sort मैं आभी आपको बताऊँगा कि custom sort का किस तरीके से use किया जाता है इसके बाद के जो options हैं वो options clear करने के लिए है filter अगरा clear करने के लिए options है numbers के through अगर आपको sort and filter करना है तो यहां से आप number के through आप इसे sort and filter कर सकते हैं जैसे आप देखेंगे equal, does not equal, greater than, greater than equal इस तरीके की condition लगा करके आप इसको filter कर सकते हैं इसके बाद अगर हम यहां पर बात करेंगे यहां पर आप देखेंगे सभी लोगों के roll numbers यहां पर show up हो रहे हैं, roll numbers को हमने यहां पर select all अटा दिया, अगर मुझे सिर्प roll number 1 और roll number 2 की detail देखनी है तो मैं उस data को यहां पर select करूँगा, simple okay करूँगा तो आप देखेंगे 1 और 2 का यहां पर data दिखाई दे रहा है, वाकि किसी का भी data show up नहीं हो रहा है, अगर आपको सब का data चाहिए तो यहां पर select all पर वापस से click करिए, okay करिए तो यह filter कर देगा, यहां आपका सारे data यहां पर represent कर देगा, इस filter को अटाने के लिए आप क्या करेंगे, वापस से certain filter वाले option पर जाएंगे और यहां से clear वाले option पर click करेंगे, तो clear वाले option पर होगा क्या, यहां पर जो भी हमने conditions यहां पर लगा रखी है, वो filter की condition यहां पर clear हो चुकी है, अगर आपको पूरा का पूरा filter ही अटाना है, तो आपको क्या करना होगा, वापस एस option पर जाना होगा तो custom sort का जो option है हम सबसे पहले क्या करेंगे यहाँ पर colors को fill कर लेते हैं जैसे मैंने इस data को select किया select करने के बाद यहाँ से हम इसको colors को highlight कर देते हैं जैसे हमने यहाँ पर कोई भी color ले लिया और इसी तरीके से यहाँ पर select करके मैंने यहाँ पर भी कोई दूसरा color slack कर लिया और उसके बाद यहाँ पर भी slack करके मैंने इसके अंदर कोई तीसरा color यहाँ पर slack कर लिया अब मैं चाहता हूँ colors के through इसको sorting करना है यह नि पॉल्टिकल के जो भी मेरे marks है वो colors के through shorting हो जाए तो इसके लिए क्या करेंगे आप इस data को select करके रखेंगे select करने के बाद आप जाएंगे वापस से certain filter वाले option पर यहाँ पर चले जाएंगे custom sort वाले option पर यहाँ पर आपको दिखाए देगा custom sort का option इस पर जैसे आप click करेंगे तो आप आपके सामने एक message आएगा जिसमें सबसे पहला message आपका expand the selection और second option आपका continue the current selection यानि कि हम continue करना चाहते है current selection पर तो हम current selection को select करेंगे और यहाँ पर short and filter पर click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने कुछ menus यहाँ पर open हो जाएंगे font colors पर use करना चाहते है condition formatting के according आप इसको use करना चाहते है तो यहाँ पर हम ले लेते cell color मैं cell color के according इसको sorting करना चाहता हूँ यहाँ पर आप देखेंगे आपके जितने भी colors आपने वहाँ पर दिये हुए हैं वो सभी के सभी यहाँ पर show up हो जाएंगे इसके बाद आप चाहते है यलो वाला portion आपका बीच में आना चाहिए और यह वाला color आपका नीचे आना चाहिए तो इसके लिए क्या करेंगे वापस से इसी sort and filter पर जाएंगे custom sort पर वापस से click करेंगे continue the current selection पर select करते हूँ इससे sort करेंगे sort करने के बाद यहाँ से आपको क्या करना है यहाँ से आपको simply please color को select करना और यहाँ से ले लेना आपको top on bottom on bottom को select करके जैसे आप okay करेंगे तो आप देखेंगे आपका यहाँ पर on bottom selection हो चुका है find का मतलब होता है किसी भी data को अगर हम ढूदना चाहते हैं तो इसकी मदद से हम इसे find कर सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने दो options है पहला है find का और दूसरा है replace का यानि उस data को हटा करके आप दूसरा data भी यहाँ पर replace कर सकते हैं इसके माल लिजे मैं आपर find करना चाहता हूँ 78 को तो 78 मैं आपर type कर देता हूँ 78 करने के बद मैंने इसको find किया जैसे मैं इसको find कि आप देखेंगे आपर cursor पर वो automatically पहुंच गया है और इसके बाद इसको replace करना चाहता हूँ 78 की जगा 58 से तो जैसे मैं आपर replace पर click करूँगा तो replace कर देगा वो इस data को यहाँ देखें 78 की जगा आपर 58 represent हो गया इसके बद आप देखेंगे आपर replace all का भी option है replace all का मतलब यह होता है कि जितना भी data आपने find किया हुआ है उन सभी data को यहाँ जितनी भी जगा आपका 78 data होगा उस data को अटा करके यहाँ पर 58 remove कर देगा one by one replace करना है तो आप replace option का use करेंगे find all करना है तो find all पे click करते ही जहाँ जहाँ पर आपका 78 होगा यह वहाँ पर आपको represent करा देगा find next करने का मतलब यह होता है कि यहाँ जहाँ पर आपका यह data होगा यह वहाँ वहाँ पर आपको represent करेगा यानि इस जगह पर आपका 50 यानि इस जगह पर आपका 78 data है तो हम यहाँ पर इन options का use कर सकते हैं इसके बाद का जो हमारा topic है वो है go to यहाँ पर जाते हैं सबसे पहला option आपका find मैंने आपको बता दिया replace मैंने आपको बता दिया इसके बाद का जो next option है वो हमारा go to go to पर जाने के बाद जब आप go to पर click करेंगे यहाँ पर कोई भी cell का address आप देते थे जैसे मैंने दे दिया e5 जैसी मैं e5 दे करके यहाँ पर enter press करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ उस वाले cell पर ले जा करके jump करा देगा तो इस तरीके से हम उस जगह तक पहुंच से यहाँ पर हमें जाना है इसके बाद का next topic है वो है हमारा go to special go to special पर आप click करिए आपके सामने देखेंगे बहुत सारे options आपके सामने represent हो रहे हैं इन सभी options का use हमें एक एक करके देखेंगे तो सबसे पहला option है हमारा comment उसके बाद इसे अगर directly आप open करना चाहते हैं तो ctrl g प्रस करिए ctrl g से आपका go to open हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे last second option आपका आएगा more commands का इस more commands पर आपको click करना है more commands पर click करने के बाद यहाँ पर आपको जाना होगा popular commands के उपर और popular commands में से आपको यहाँ पर select करना पड़ेगा all commands इस all commands को जैसे आप select करेंगे इसके बाद आप नीचे click करिए नीचे click करने के बाद यहाँ पर जी दबाईए जी के बाद यहाँ पर search करिए यहाँ पर आपको go to special यहाँ पर मिल जाएगा यह मिलगी हमे go to special इसको select करके यहाँ पर add करा दीजे मैंने पहले से इसको यहाँ पर add किया हुआ है तो मुझे इसकी जुरत नहीं है मैं यहाँ पर simple okay कर देता हूँ यह तो मैंने आपको सिर्फ as a knowledge के लिए बता दिया कि आप इस तरीके से भी इसको use कर सकते हैं इस फाइल के अंदर comments धूणना चाहते हैं comments देखना चाहते हैं तो आप देखेंगे इस फाइल के अंदर हमने यहाँ पर दो जगा comments लगा रख लिए हैं जब भी हम इस पर click करके okay करेंगे तो यह automatically उन cells को यहाँ पर highlight कर देगा text हो गया, logical हो गया, errors हो गया तो आप constant के अंदर किस चीज को ढूणना चाहते हैं तो constant के अंदर से हम फिलाल अभी सभी चीजों को अटा देते हैं सभी चीजों को अटाने के बाद simply हमने numbers को रखा हुआ है और इसके बाद हम यहाँ आपर okay करेंगे जैसे में आपर okay करेंगे, आप देखेंगे आपर हमारे सामने वो numbers यहाँ पर represent हो गए है यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर भी एक numbers है और यहाँ पर भी यह number है बट यह जो number है, यह formula के थू लाया गया यानि हमने यहाँ पर formula यूज किया हुआ है और यह जो number है, यह हमने हाँ से खुद से type किया हुआ है, इस वज़े से यहाँ पर जो हमारे values है, वो हमारे constantly show हो रहे है, कि बात का जो next topic है हमारा, वो है हमारा formula, तो formula पर आप click करके, यहाँ पर भी आप देखेंगे, वही सारे options show होने है, कि आप क्या देखना चाहते है, number देखना चाहते है, टैस्स, logical देखना चाहते है errors देखना चाहते है, तो मैं एक एक करके आपको सारे describe कर देता हूँ, तो सबसे पहले मैं इन तीन से check marks को यहाँ से इठा देता हूँ, मैं इस तिस नंबर रखता हूं और यहां पर OK करता हूं OK करने के बाद आप आप देखेंगे यहां पर जो भी हमारा formula numbers के अंदर यूज हुआ था वो highlight हो चुका है इसके बाद फिर से control G press करके मैं special पर जाता हूं special पर जाने के बाद यहां पर वापस से formula select करता हूं और यहां पर इस number को अटा करके मैंने यहां पर रखना है text, text को रख करके जैसे मैं यहां पर OK करूँगा तो आप देखेंगे जहां पर भी हमारा text लगा हुआ है यानि text का formula यूज किया है हमने वो cell हमारा यहां पर highlight हो चुका है तो इसके बाद हम यहां पर logical को देख लेते हैं logical option हमारा क्या काम करता है को तो control G करते हैं हम लोग special पर जाते हैं और यहां से चले जाते हैं formula वाले option पर और यहां से हमने errors को अटा दिया बाकि logical को रहने दिया logical के अंदर या तो text होगा या number होगा इन दोनों check marks को हम यहां पर tick रखेंगे और यहां पर simply ok करेंगे ok करने के बाद आप देखेंगे आपका logical value यहां पर show होगई यानि इन दोनों के इंदर में formula लगा रखा है जिसमें text का भी formula है और numbers का भी formula है तो दोनों option यहां पर show up हो रहे हैं यह था हमारा logical option इसके बाद का जो next option अगर आप देखेंगे तो यहां पर option आता है हमारा errors का तो इन सभी tick marks को यहां से remove कर देते हैं और remove करने के बाद हम error को यहां पर रखते हैं error को रखने के बाद यहां पर ok करेंगे जिसके इंदर हमने कुछ cells को blank छोड़ा हूआ है अब इन blank cells का करने क्या है हमें डेटा को लोग एक बार select कर लेते हैं select करने के बाद Ctrl G press कर ये Ctrl G press करने के बाद यहां से special चलिज helps पर जाने के बाद diese blank को select कर लिजे blank को select करने के बाद यहाँ पर simply okay कर दीजे अब okay करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपकी जो रोज थी जो blank रोज थी वो यहाँ पर select हो चुकी है आप से control minus के साथ इसको यहाँ से delete कर सकते हैं और entire row पर click करके यहाँ पर enter pass करेंगे यहाँ पर current reason का अब यह current reason क्या है तो इसको मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर आप simply click करिए और control A दबातीजे control A दबाने से आप देखेंगे current reason हमारा यहाँ पर select हो चुका है यानि जो भी data था हमारा वो यहाँ पर select हो चुका है यही काम आप directly आप यहाँ से भी कर सकते हैं control G प्रेस करिए special पर जाएए और यहाँ से current reason पर select करके आप ok कर दीजे वो data आप यहाँ पर select हो जाएगा तो यह shortcut तरीका है shortcut तरीका आप यूज कर सकते हैं क्योंकि यह ज्यादा और इसके बाद नहीं have control G प्रेस करेंगे control G प्रेस करने पेपद special में यहाँ से select करेंगे object object को select करने के बाद जैसे हम यहाँ पर ok press करेंगे ok press करने के बाद आप देखेंगे आपका जो जो भी object था वो यहाँ पर select हो चुका है आप tap key press करके यहां से shift हो सकते हैं one picture से दूसरी picture पर remove हो सकते हैं तो इस तरीके से आप tap key का use करके एक दूसरे का selection कर सकते हैं तो यह भी हमारा चोटा साई topic था इसके बाद हम लोग next option की बात करते हैं तो next option हम देख लेते हैं next option हमारा है क्या और यहां से हम select करेंगे row different अब यह row different क्या काम करेगा आप देखें आपके पास एक data है इस data में से हमने किसी भी data को select किया अब आप देखेंगे सभी data के अंदर same value यहां पर represent है जैसे 65 है तो 65 आपके पूरे row के अंदर है उसी तरीके से 36 पूरे row के अंदर है और यहां से select करते है row different और यहां पर simple कर देते हैं OK OK करने के बाद आप देखेंगे यहां पर आपके जो भी row difference है वो यहां पर show up हो चुके है यहां से आप चाहें तो इसके अंदर color fill करके उसको highlight कर सकते है same as it is इसी तरीके से आपका column different का भी एक option है आप data को इस तरीके से select करिए control G press करिए special पर जाएए और यहां से column different को select करके यहां पर OK कर दीज़े आप देखेंगे आपके तीन database यहां पर भी है जो difference है अपनी इस value के according तो यहां पर आप इसको भी highlight कर सकते हैं तो यहां हमारे row और column difference options थे जो आप इस तरीके से इनको find कर सकते हैं इसके बाद का जो next option है हमारा आप पर चले जाएए control G press करके वापस इसी option पर और यहां पर आप देखेंगे आपका एक option है president और dependent अब यह president और dependence क्या काम करता है यहां पर हम छोटी सी value type कर लेते हैं आप यहां पर हम कोई भी 2-3 visits की value type कर लेते हैं इन values को type करने के बाद हम क्या करेंगे आप र sólo तुल ड्र उम लोग Consume कर लेते हैं प्लस करने के वाद इसाउँ पर प्लस कर लेते हैं जैसे आप इसे औरेHHHH के बाद आप देखेंगे तो यह थी हमारी row president, यही same work आपका एक option और है, जो यही काम करता है, इसके लिए आप चले जाएए, formula tab के अंदर, आप देखेंगे आपके सामने यहापर option है, trace president का और trace dependence का, और remove arrows का, तो इन तीनों options का आप यहाँ पर use कर सकते हैं, इसके लिए आप to track करके रखिए और values थी, जिन values को हमने इसके अंदर plus किया है, वो तीनों की तीनों values यहाँ with arrow आपके सामने represent हो जाती है, यह था हमारा row president, और अगर हम dependence की बात करें, तो dependence क्या काम करता है, पहले हम इसको remove कर देते हैं, remove करने के बाद माल लिजे कि एक तो हमारा total यह था, इसके अलावा हमने इ dependence पर क्लिक करेंगे, तो यह बताएगा कि इस value का use यहाँ भी हुआ है, और इस value का use यहाँ भी हुआ है, तो इस तरह से आप trace कर सकते हैं, presidents को भी और trace dependence को भी, यही काम आप यहाँ arrow की मदश से भी कर सकते हैं, और यही काम आप control G करके, यहाँ पर special पर क्लिक करके, तो value का use आपने यहाँ भी किया हुआ, इस value का use आपने यहाँ भी किया हुआ, तो इस तरीके से भी आप इसको देख सकते हैं, यह तो एक छोटा सा function था, इस data के बिल्कूल नीचे आ करके, हमने कोई data यहाँ पर fill कर दिया, fill करने के बाद हम ओपर database पे हैं, और हमें जाना है बि represent हो रहा है, तो यह हमारा last cell था, इसके बाद अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर next option की, तो next option हम देख लेते हैं, यहाँ पर कौन सा है, visual cell only, visual cell only का क्या use होता है, तो यहाँ पर हम इसके लिए हमने पहले से ही एक sheet बनाई हुई है, हमने चलते हैं आपको उस वाली sheet पर, मैंने grand total के बारे में सारी information दी हुई है, अगर आप इसे देखना चाहते हैं, हमारे link के description में जा करके, आप वहाँ से वीडियो देख सकते हैं, जिसमें समझ सकते हैं, इसको हमने किस तरीके से किया हुआ है, किस तरीके से हमने grand total निकाला है, मैं इस चीज को यहाँ पर describe नही इसको अगर हम plus करके मैं आपको दिखाऊं, तो यहाँ पर इन सभी apples के मर पास तीन item है, जिनके अलगलग price list है, अलगलग quantities है, उनके total price है, उनका grand total यहाँ नीचे है, हमारा show up हो रहा है, अब मैं क्या चाहता हूँ, इस data को जब भी मैं यहाँ से select करके, control C करके copy करता हूँ, और किसी another place पर ले जाखरके paste करता हूँ, तो होता क्या कि मेरा वो पूरा data यहाँ से copy हो करके, पर paste हो जा रहा है, अब मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि यह जो मेरा यह data है, सिर्फ यही data copy हो और another place पर paste हो, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, इसके लिए आपको पहले data को select करना है, ctrl G पर press करना है, ctrl G press करने के बाद special पर जाना और यहाँ पर आपको select करना है visual cell only, यहाँ जो data हमारे सामने visual है, सिर्फ वही data मुझे चाहिए, इसको select करके हमें ok करेंगे, ok करने के बाद अब आप ctrl C press करना है, ctrl C press करते ही आप देखेंगे आपके selection यहाँ वो यहाँ पर show up नहीं हुआ, तो इस तरीके से आप visual cell only का use कर सकते हैं, इसके बाद का जो next option है हमारा, वो option है हमारा conditional formatting, तो conditional formatting की भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, आप यहाँ पर, आप हमारे link के description में जा करके, वो वीडियो भी यहाँ पर देख सकते हैं, अब conditional formatting के यहाँ से चले जाएंगे manage rules के अंदर, और यहाँ पर click करने के बाद this worksheet select करेंगे, और इस worksheet पर हमने जितनी भी conditions use की होँगी, वो सारे formula यहाँ पर हमारे सामने represent कर देगा, तो फिलाल हमने एक ही condition यहाँ पर use की है, और मैं उस तक पहुँचना चाहता हूँ तो उसके लिए, और मैं उसे find करना चाहता हूँ, तो उसके लिए control G press करूँगा, control G press करने के बाद special पे जाऊँगा, और यहाँ पर आप देखेंगे हमारा option आजाएगा conditional formats का, conditional formats में यहाँ पर click करेंगे, और यहाँ को all लेते हुए, यहाँ पर all रखते हुए हम simply ok press करेंगे, तो ok press करते हैं आप देखेंगे, इन सभी data के ओपर हमने conditional formatting का use कर रखा है, अब इसके बाद जो next option है हमारा, next option की ओर हम बढ़ते हैं, जो next option हमारा वो है data validation, data validation का क्या use होता है, तो आप देखेंगे, यहाँ पर हमने drop down list बनाई हुई है, data validation की मदद से, अगर आपको यह list बनानी नहीं आती तो इसकी वीडियो भी मैंने बनाई हुई है, इस वीडियो को देखने के लिए, आप link के description में जा करके, बहाँ से इस वीडियो को देख सकते हैं, कि आप किस तरीके से drop down button create कर सकते हैं, data validation का use कर सकते हैं, तो इस जगा पर जाने के लिए, यान इसे find करने के लिए, हम simply control G का use करेंगे, special का use करेंगे, और यहाँ पर ले लेंगे हम लोग data validation, और data validation लेने के बाद जैसी मैं ok press करूँगा, तो यह मैं उस cell तक ले जाकर के पहुचा देगा, तो go to special के अंदर आपने देखा, कितने सारे options थे हमारे काम के, तो go to special का जितना भी option था, वो मैंने यहाँ पर इसके बाद जो बाकी सारे options है, वो सारे options मैंने आपको बता दी है, इन options का क्या-क्या use किया जाता है, जिसमें आपका formula मैंने आपको बता दिया, comments मैंने आपको बता दिया, conditional formatting मैंने आपको बता दी, constant मैंने बता दिया, data validation मैंने आपको बता दिया, select object, object का भी मैंने आपको बता दिया और Slack Paints, Slack Paints के अंदर एक नया option है, यह basically क्या काम करता है, यह आपकी जितनी भी pictures या जितनी भी images होती है, उन सभी को show और height करता है, जैसे मालेजी अभी हमने इस sheet के ओपर drop down को use किया है, इसकी eyes को जैसी मैं close करूँगा, तो यह देखे, यह drop down यहां से list गया हो तो इस तरीके साब इसे hide कर सकते हैं, तो यह थी हमारी complete video editing की, अगर आपको हमारा यह video पसंद आया हो, तो channel को like कीजेगा, subscribe कीजेगा, और अपने सभी दोस्तों में share जरूर कीजेगा, नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद, और आज की इस video में हम जानेंगे insert tab के हर एक option के पारे में, चाहिए वो आपका table option हो, add-ins हो, chart हो, tours हो, stock lines हो, filters हो, links हो, इन सभी options को हम एक एक करके define करेंगे, पाइवर टेबल MS Excel का एक बहुत ही बहतरीन function है, जिसका use हर एक company अपने data को filter करने के लिए तो करती ही है, साथ के साथ उसे analyze करने के लिए भी इसका use करती है, ऐसी क कोई भी company नहीं है, जो कि पाइवर टेबल का use ना करती हो, पाइवर टेबल अपने आप में एक बहुत ही बहतरीन function है, जो कि हमारे difficult work को बहुत ही easy कर देता है, अगर आप MS Excel सीखना चाहते हैं, तो उसके अंदर पाइवर टेबल जानना आपको बहुत जरूरी है, बिना पा ये वीडियो को शुरू करते हैं, आप देखेंगे हमने कुछ employees के यहाँ पर name लिये हुए है, उनके department से यहाँ पर select किये हुए है, उनकी sales हमने यहाँ पर लिये हुए है, sales 2020 के और 2021 के, अब इसको हम किस तरीके से pivot table में convert करेंगे, उसके लिए आपको करना क्या है, simply data को select करन अब आपको जाना है यहाँ से insert tab के अंदर, आप यहाँ से देखेंगे आपको जो insert tab है, इस insert tab पर जैसी आप click करेंगे तो आपके सामने option आजाएगा आपका pivot table का, इस pivot table पर जैसी आप click करेंगे, click करने के बाद आप आप देखेंगे, हमारा यह यहाँ पर select हो जाएगा, automatically यह range select कर लेता है, इसके बाद आप देखेंगे इसके अंदर हमारे पास सबसे पहला जो option है वो select data table range का है, यानि इसके अंदर हमारी data की table की range लेनी होती है, अगर आपका कोई और data है तो आप उसकी range यहाँ पर select कर सकते हैं, by default यह उसे automatically select कर लेता है, इसके बाद यहाँ पर आ देखेंगे आपके सामने दो options है, सबसे पहला option है आपका new worksheet और दूसरा option है आपका exiting worksheet, यानि आप जो pivot table चाह रहे हैं, वो एक नई sheet पर चाह रहे हैं, या exiting इसी worksheet के ऊपर आप पाईवर टेबल चाह रहे हैं, यहाँ पर अगर आपको इस sheet पर यह data चाहिए, तो आपको exiting पर click करके, यहाँ पर आपको click करना होगा location पर, location पर click करना की बाद यहाँ से आपको उस जगह की range लेनी होगी, जहाँ पर आप इस table को represent करना चाह रहे हैं, तो फिलाल हम इसे एक नई worksheet पर लेंगे, हम फिलाल new worksheet पर click करेंगे और simply इसे ok कर देंगे, जैसे आप इसे ok करेंगे, आप देखेंगे, आपके सामने कुछ इस तरीके का theme represent होगा, पाइवट टेबल का, जिसमें आप देखेंगे, आपकी यहाँ पर फिल्स शो हो रही है, अब इसको किस तरीके से use किया जाता है, मैं आपको वो clear कर देता हूँ, इसके लिए हम चले जाते हैं वापस से अपनी अब माल लीजे, यहाँ पर हमें यह देखना है, कि हमारी furniture के अंदर total कितनी sale हुई है, यहाँ पर आप देखेंगे, furniture यहाँ पर भी है, और furniture यहाँ पर भी है, तो यह तो data हमारे पास बहुत ही छोटा सा data हमने लिए है, आपको समझाने के लिए, companies के जो data होता है, वो बहु कितनी sales होई है, वो हमें यहाँ पर represent कर दे, अगर मैं इसको filter लगाता हूँ, analyze करता हूँ इसको, तो यहाँ पर वो data represent तो कर देगा, लेगिन हमारी यहाँ पर conditions इतनी सारी होती है, कि जिसके according हम data को filter नहीं कर पाते हैं, इस वज़े से हम filter का यहाँ पर हर बार use नहीं कर सकते जैसे माल लीजे, कि हम यह चाहते हैं कि electronic में कितने employee काम करते हैं, कितने persons काम करते हैं, उन्होंने कितनी-कितनी sales किया है, मुझे सिर्फ वही record देखना है, तो अगर आप उस record को यहाँ पर find करेंगे, तो उसे किस तरीके से बताएंगे, आपको यह भी बहुत मुश्किल अदत से हम यह सारे काम बहुत easily तरीके से solve कर सकते हैं, तो चलिए मैं इसको आपको करके दिखाता हूँ, तो हम चले जाते हैं वापस हमने pivot table वाले option पर, अब माल लिजे हमें यह देखना है इस table में से कि garments में total कितनी-कितनी sales हुई है, मुझे आप वो बताईए, तो उसके हम चले जाते हैं वापस से pivot table के अंदर और यहाँ पर अपने department को select करते हैं और अब यहाँ पर select कर लेते हैं हम लोग sales 2020 को और 2021 को, अब आप यहाँ पर देखेंगे, electronic में जो हमारी total sale हुई है 2020 की, वो sale हुई है 62,279 रुपीस की, उसी तरीके से furniture की यहाँ पर आप से summarize कर सकते हैं, अब यहाँ से माल लीजे अगर हमने 2020 का नहीं देखना है, हमने 2021 का देखना है, तो यहाँ से हम 2020 का tick marks यहाँ से अठा देंगे, तो आप देखेंगे, आपकी 2021 का जो data था वो यहाँ पर represent हो गया, इसको मैं थोड़ा सा zoom करके आपको दिखाता हूँ ताकि आपके सामने डिपार्टमेंट शो हो, और उसी का आपको टोटल सेल 2020 और 2021 की शो हो, तो वो किस तरीके से आप कर सकते हैं, उसके लिए आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने फिल्टर का एक बटन है, इस फिल्टर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर select all हटा दीजे और आपको जिस भी डिपार्टमेंट का देखना उस डिपार्टमेंट को select कर लिजे और यहाँ पर simply से okay कर दीजे, इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रोनिक डिपार्टमेंट का ही डेटा आपके सामने show up हो रहा है, साथ के साथ उसका grand total है यहाँ पर आपको दिखा रहा है, अगर आप 2020 का देखना चाते हैं तो आप टिक मारिए, 2020 का भी आपका data और grand total आपके सामने represent इसने कर दिया है, तो चलिए इसको कुछ और तरीके से हम लोग देखते हैं, और तरीके से try करते हैं, कि और किस तरीके से use किया जा सकता है, माल यहाँ पर filter लगा रखा है, इसको हम यहाँ से clear कर देते हैं filter को, तो आप देखेंगे हमारे सभी departments यहाँ पर show up हो चुके हैं, उसके बाद हम जैसे name of person पर यहाँ पर click करेंगे, तो आप देखेंगे हमारे जो भी departments है, उसके अंदर कौन कौन काम करता है, उसकी list यहाँ पर हो गए, जिसके अंदर आप देखेंगे, electronics के अंदर, जगदीप है, कमल है, मदन है, सावन है, यह हमारे electronic department के persons है, इसके बाद बात करेंगे, अगर हम furniture की, तो यहाँ पर आप देखेंगे, furniture में हमारा अधित्या है, परवीन है, परदीप है, सुनील है, तो यह सभी है employees जो ह जैसे मैं sale 2020 पर click करूँगा, तो आप देखेंगे, यहाँ पर आपका जगदीप की total sale यहाँ पर दिखा दी, उसने 17,490 रुपीज, ऐसे ही कमल की इसने total sale दिखा दी, आपको 15,469 रुपीज, उसी तरीके से मदन की इसने sale दिखा दी, 16,323 रुपीज, उसी तरीके से सावन किसने sale दिखा दी, 12,997 रुपीज, तो इस तरीके से आप हर एक employee का अपना data चेक कर सकते हैं, इसके बाद अगर आप यह देखना चाहते हैं, कि आपका कौन सा employee, किस department में काम करता है, तो इसके लिए हम सभी check marks को यहाँ से अठा देते हैं, एक तरीका और मैं आपको बता द देता हूँ, इस तरीके से आप कई तरीकों से इसे देख सकते हैं, पाइवट टेबल कई तरीकों से आप इसे अपने हिसाब से analyze कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको करना क्या होगा, मैंने आप से कहा कि कौन सा employee, कौन से department में काम करता है, अगर आपको यह देखना है, तो इस department को select कर लेना है, जैसे आप department को select करेंगे, तो आप देखेंगे आपका जो person है, वो कौन से department में काम करता है, यहाँ पर आपकी उसकी list यहाँ पर represent हो चुकी है, इसके अलावा अगर आप sale देखना चाते हैं, 2020 की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अधित्या की total sale आपकी य 700, 7 रुपे sale किये, इसी तरीके से आपका पूरा का पूरा data यहाँ पर summarize हो जाता है, इसी तरीके से आप अपने data को analyze कर सकते हैं, तो यह बहुत ही बैदरीन function MS Excel का, इसके बाद अगर मैं आपको बता हूँ, अगर आप इसका printout लेना चाते हैं, तो simply आप उस table की बजाए, इ कि सामने वाले बंदे को यह देखते ही समझ में आ जाएगा कि यह data में आखिर funda क्या है, किस तरीके से analyze किया गया है, तो इसके बहुत सारे concepts हैं, बहुत सारे तरीके हैं, मैंने 2-3 तरीके आपको बता दिये हैं, और भी जिस तरीके से आप इसे analyze करना चाते हैं, और भी जि represent हो जाएंगे, तो इसका printout आप easily सामने वाले बंदे को दे सकते हैं, जिससे वो इस data को देखते ही समझ जाएगा, कि इस data में क्या हो रहा है, तो यह बहुत ही easy format है हमारा pivot table का, तो इसी तरीके से हमारी pivot table use की जाती है, कई method से, कई तरह से, इसके बाद मैं आपको कुछ options औ तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे, analyze का एक option आपके सामने यहाँ पर show up हो जाएगा, अब इस analyze के नदर आप देखेंगे, एक option आपता है आपका refresh का, अब यह refresh का किस काम आता है, तो मैं आपको वो clear कर देता हूँ, उसके लिए क्या करना होगा आपको, simply माल लीजे, मैं एक column और add कर देता हूँ, माल लीजे, मैंने यहाँ पर लिख दिया total sale, total sale लिखने के बाद मैंने इन दोनों sales को यहाँ पर प्लेस कर दिया, और प्लेस करने के बाद इसको नीचे की तरफ ले जाकर के control D drag कर दिया, और इसे border में वापस से मैंने बंद कर दिय alt hba से, यहाँ पर देखेंगे हमारे पास वही fields है, जो हमारे पास पहले थी, अब यह data किस तरीके से refresh होगा, यह data refresh करने के लिए आपको इसी sheet पर वापस से आना है, यहाँ पर आप देखेंगे हमने एक column add किया हुआ है, अभी जो हमें data वापर represent कर रहा है, वो सिर्फ इतना data represent कर रहा है, अभी यह data हमारा और extra हमने इसमें add कर दिया है, तो इस data को मैं किस तरीके से इस वाली pivot table में add करूँगा, तो इसके लिए मैं आपको पहले इनसे भी के check marks यहाँ से अठा देता हूँ, और आप देखेंगे, यह पर हमारे पास जो options है, जो fields है हमारे पास, वो simply 4 और पास भी फिल्ट मुझे अगर add करनी है, तो इसके लिए मुझे जाना होगा, सेम analyze वाले option पर यहाँ देखेंगे, आपके सामने analyze का option शो हो जाएगा, यह तब ही काम करेगा, जब पाइवर टेबल पर आप यहाँ पर क्लिक करके रखेंगे, अगर आप बाहर क्लिक तो यह option आपके सामने show up नहीं होगा, यह ध्यान रखिएगा, आपको पाइवर टेबल पर क्लिक करना है, पाइवर टेबल पर जैसी आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके सामने analyze option शो अप हो जाएगा, तो इसके बाद आप देखेंगे, यहाँ पर refresh के बाद यहाँ पर ए इतनी range हमने ले रखी थी, उस range को हम यहाँ से क्या करेंगे, थोड़ा सा और extend कर देंगे, तो हम यहाँ पर पूरी range ले लेंगे, पूरी range लेने के बाद यहाँ पर simply हमें ok प्रेस करना होगा, ok प्रेस करने के बाद आप आप देखेंगे, यहाँ पर आपका total amount था, जो total sale थ जाएगी, तो इस तरीके से आप अपने total fields को यहाँ पर represent कर सकते हैं, अब एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, माल लीजिए कि हमने यहाँ पर state table 1 के अंदर किसी data के अंदर को changes कर दी है, तो माल लीजिए यहाँ पर हमारे पास Aditya है, और Aditya को हमने क्या किया है, Ad देखेंगे, हमने इसको change कर दिया है, garments के अंदर, अब यह data किस तरीके से refresh होगा, तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, वही same option जो मैंने आपको बता है, refresh वाला, इस वाले pivot table पर आपको click करके रखना होगा, और यहाँ पर जाना होगा, आपको analyze वाले option पर जाने के बाद यहाँ पर आपको select करना होगा, refresh वाला option, refresh वाले option पर जैसे आप click करेंगे, यहाँ पर आपके सामने refresh all का एक option शो हो जाएगा, जैसे आप इसे refresh करेंगे और वापस से अपना data देखेंगे, तो आप देखेंगे, आपका जो data था यहाँ पर update हो चुका है, यहाँ पर furniture की देता हूँ, जो आपके बहुत ही काम का function है, तो यहाँ पर हम फिलाल ले लेते हैं, departments और उनकी total sales ले लेते हैं, और यहाँ पर हम ले लेते है name of person, किस person ने कितने कितने sales की है, हमने वो तीनों चीज़ें यहाँ पर select कर रखी है, अब इसके बाद आप देखेंगे, यहाँ आपके सामने एक और option आपके सामने show up होगा, insert slicer का, यह बहुत ही काम का function है, इस पर जैसे हम click करेंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने एक slicer open हो जाएगा, अब इस slicer के अंदर आपको करना क्या है, आपको simply हमने ले लिया, यहाँ department का slicer और इसको simply कर दिया आपके सामने एक तरीके से और आपको समझा देता हूँ, जैसे माल लीजे हमने यहाँ पर name of employee ले लिया, और यहाँ पर हमने ले लिया total sales, अब मैं यहाँ पर यह देखना चाहता हूँ, कि हमारी electronic के अंदर total sales कितनी हुई है, तो आप देखेंगे, sum of sales जो हमें दिखा रहा ह वो electronic का यहाँ पर show हो रहा है, जैसे हम यहाँ पर furniture पर click करेंगे, तो आप देखेंगे, furniture के employees और उनकी total sales यहाँ पर represent कर रहा है, और साथ के साथ उसका grand total भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसी के साथ अगर हम garments पर click करेंगे, तो आप कितने बंदे काम कर रहे हैं, और उ इतने भी employees थे, वो यहाँ पर show हो जाएंगे, उनकी total sales यहाँ पर show up हो जाएगे, तो इस तरीके से भी आप अपने data को filter कर सकते हैं, आप इस slicer का use कर सकते हैं, अब इस slicer को हटाने के लिए आपको करना क्या होगा, simply यहाँ पर click करना होगा, click करने के बाद आपने keyboard से delete बट नहीं होता, तो delete करने के लिए आपको इसको करना का है, simply data को यहाँ पर select कर लेना है, जहाँ भी आपकी private table है, उसको select कर लेना है, select करने के बाद आपको जाना है home tap के अंदर, home tap के अंदर जाने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे, आपके सामने एक option आजाएगा, आपके प बताया था कि MS Excel में काम करते समय कई बार data इतना जादा बड़ा हो जाता है, जिसे देख माना बहुत ही मुश्किल होता है, ऐसे में private table का उपयोग करके पूरे data को कम से कम जगा में संक्शिप्त रूप से देखा जा सकता है, आसान भाशा में अगर हम कहें, तो private table पूरे data का analyze कर सकते हैं, जैसे मैं आपको example के true दिखा हूँ, आप यहाँ पर देखेंगे, हमने कुछ employees के name लिये हुए है, यहाँ पर हमने कुछ department select किये हुए है, और यहाँ पर हमने sale 2020 और 2021 का data लिया हुआ है, डेटा को मैंने बहुत ही छोटा लिया है, थाकि मैं आपको इसे समझा प आप इस तरीके से data को recommend कर सकते हैं, या इस तरीके से देख सकते हैं, या इस तरीके से देख सकते हैं, या इस तरीके से देख सकते हैं, या आप जितने तरीके से देखना चाहें, उतने तरीके से data को यहाँ पर analyze कर सकते हैं, आप और भी बहुत सारी difference तरीके दिखाई इनो ही हमारे पास departments हैं जिसके अंदर अगर हम electronic पर click करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे electronic के अंदर हमारे पास कौन कौन है जो हमारे पास work कर रहा और उसने कितनी कितनी sale की हुई है जैसे मैंने आपको पाइवर टेबल में बताया था बात के साथ यह आपका grand total भी आपको represent करते रहा है अगर आप बाहर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे आपकी जो पाइवर टेबल थी यानि आपकी जो रिकमेंडी टेबल थी हो यहां से गायब हो चुकी है जैसे आप पाइवर टेबल पर यहां पर click करेंगे वो data वापस से आ जाएगा आप इसे अपने तरही के साब रिकमेंडी टेबल के अंदर आप different different type से recommend कर सकते हैं data को और अपने हिसाप से इसको analyze कर सकते हैं यही different type और रिकमेंडी टेबल के अंदर और इसके बाद आप next option देखेंगे यहाँ पर टेबल का यह टेबल क्या काम करता है तो हम वापस से अपने पुराने data पे simply से ok कर दूँगा अगर आपके table पर कोई भी header नहीं है तो आप इसे mark को अटा देंगे और यहाँ पर ok कर देंगे ok press करने के बाद आप आप देखें हमारा जो data था वो एक table में convert हो चुका है यहाँ पर आप देखेंगे filter भी लग चुका है filter के हिसाब से मैं data को ascending and descending कर सकता हूँ और इसके बाद मैं आपको इसका use दिखाता हूँ इसका use होता क्या है माल लीजे हम इसका एक बाद total कर लेते हैं यहाँ पर total करने के बाद मैंने क्या किया sale 2020 और 2021 को हम यहाँ पर total कर लेते हैं इसको और plus इसको कर दिया हमने plus आप देखेंगे यहाँ पर by default सब का total अपने आप आ गया हम इसे track करने की जुरत नहीं पड़ी दूसरा अगर यहाँ पर हम किसी employee का name add करते हैं जैसे मैंने add कर दिया दीपक और enter प्रेस करते ही आप देखेंगे यहाँ पर वो formula automatically paste हो चुका है यहाँ पर अगर हम कोई भी value दे देते हैं तो आप देखेंगे वो value automatically यहाँ पर paste हो जाएगी यानि वो automatically इसका sum निकाल देगा यानि हमें बार बार formula को paste करने की जुरत नहीं है टेबल के अंदर अगर हमने data को अपने convert कर रखा है तो वो formula को automatically जहाँ तक आपका data है वहाँ तक paste करता चला जाता है तो यही थे हमारे options recommended table और pivot table illustration बहुत ही कमाल का function है अगर आपने office 2007 का use किया है और उसके बाद अगर आप office 2019 के अंदर illustrations की बात करें तो इन्होंने काफी सारे options को एक साथ merge कर दिया है और merge करने के बाद एक battery function तयार किया है यानि कि अगर आप office 2007 के बाद सीधे 2019 को use करेंगे तो आपको बहुत कुछ change मिलेगा यानि कि बहुत सारे extra advanced feature आपको इसके अंदर दिखाई देंगे तो आज मैं उनी options के बारे में discuss करने वाला हूँ इसके अंदर आपको बहुत सारे advanced features दिखाई देंगे जो मैं एक एक करके आपको describe करूँगा अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को like, comment, share जरूर कीज़ेगा और दोस्तो subscribe जरूर कर लिजेगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहला option आपको दिखाई देगा यहाँ पर pictures का pictures के अंदर आप देखेंगे आपके सामने दो options यहाँ पर डजर आ रहे हैं सबसे पहला option आपका this device है याँ आप इस device के अंदर से ही किसी data को याँ किसी picture को represent करना चाहरे है open करना चाहरे है तो हम यहाँ पर simply okay करेंगे click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने एक dialogue box open होगा इस dialogue box के अंदर आपकी जहाँ पर भी आपकी images हैं वो images यहाँ पर find कर लिजे तो माली जह हमारी जो images पढ़ी वी है वो D drive के अंदर पढ़ी हैं तो D drive में जैसे click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारी वो images यहाँ पर represent हो जाएंगी तो इसमें से आप कोई भी image select कर सकते हैं select करने के बाद या तो आप इस पर double click कर दीजे और यहाँ तो फिर यहाँ पर open पर click कर दीजे आप देखेंगे आपकी यहाँ पर image import हो चुकी है अब जैसे ही आपने image को import किया तो आप देखेंगे यहाँ आपके सामने कुछ अलग features open होके आ चुके है यानि कि एक format tab आपके सामने open हो चुका है जो कि picture tool का option है यहाँ था यहाँ से remove हो चुका यह देखें remove होने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपका सबसे पहला option आपके सामने नजर आ रहा है वो आ रहा है बार्क areas का यानि अगर आप इसमें click करके किसी area को mark करते हैं कि वो भी आपको erase करना है तो इस area को जैसी आप select करेंगे तो वो area भी आपका यहाँ पर remove हो जाएगा और उसके बाद जैसी आप keep change पर klik करेंगे आपका area remove होने के बाद यहाँ पर आपके सामने show up हो जाएगा इसी तरीके से आप देखेंगे आपके सामने एक और option आपके सामने open हुआ है corrections का तो इस पर click करने के बाद आप इसमें corrections कर सकते हैं किस तरीके की image आपका background remove होने के बाद आपका होना चाहिए तो यहाँ पर आप जो भी select करना चाहिए वो यहाँ पर easily उसे select कर सकते हैं करने के बाद आप आप देखेंगे आपका जो object था वो उसी shape में convert हो गया इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने एक option आएगा colors का तो colors में आप different types के colors यूज कर सकते हैं जिस भी color पर आप click करेंगे आपका object उसी color में convert हो जाएगा इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने एक option आता है artist का तो इसमें आप artist की तरीके से इसको use कर सकते हैं जैसे मैं यहाँ पर यह वाला option ले लेता हूँ जैसी मैं इसपे click करूँगा तो ऐसा लगएगा जैसे किसी artist नहीं यानि किसी ने draw करके इस painting को create किया हुआ है तो इसमें different types के options है एक एक करके आप इसे select करके देख सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने एक option आएगा compress picture का है compress का मतलब होता है किसी चीज़ को दबाना तो यहाँ पर हमने object को select किया और object को select करने के बाद यहाँ पर हमने compress पर क्लिक किया compress पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने बहुत सारे options यहाँ पर show हो जाएंगे आप इसे किस तरीके से compress करना चाहते हैं print area के size के हिसाब से इंटरनेट पर आप इसे send करना चाहते हैं वेब पेज पर उसके size के हिसाब से email पर आप इसे send करना चाहते हैं उसके हिसाब से या default के हिसाब से तो हम यहाँ पर फिलाल ले लेते हैं email के हिसाब से मैं knowledge's document को email पर भेजना चाहता हूं उसके हिसाब से हमारा जो यह document है वो adjust हो जाए यहाँ पर जैसे आप इसे ok पर click करेंगे तो आपकी जो file थी वो basically email के हिसाब से adjust हो चुकी है इस तरीके से आप इसको use कर सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे आपर आपके सामने एक option है का reset picture का इसके size को हमने increase or decrease कर रखा है और इसके बाद अगर आप इस पर click करेंगे तो इस पर click करने के बाद यह अपने असली size में यह actual size में वापस से reset हो जाएगा यह option आपको समझ में आ गया होगा यह सर्वी option हमारे adjustment menu के options है इसके बाद आप आप अपके सामने next option आजाता है आपका picture styles का तो आप इसमे different type's के style कर सकते है're ये देखे है आपके सामने बहुत सारे style के.. जिसमें आप इसको easily convert कर सकते है इसके बाद आप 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 आपका option यह आपट इसमें talk आप रहा ए जैसे आप 3D Effect में, Glowing Effect में, Showing Effect में, Soft Edge Effect में, Vival Effect में तो बहुत सार एफेक्ट्स आपके सामने नजर आ रहे हैं तो इस तरीके से आप इसे 3D में Vival and Embossed Option Effect के अंदर इसे यूज कर सकते हैं इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर पिक्चर शेफ की तो आप यहाँ पर क्लिक करके इसे किसी भी शेफ के अकॉर्डिंग अज़स कर सकते हैं जैसे आप इसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका Smart Art यहाँ पर Show Up हो जाएगा जिसके बाद आप यहाँ पर जाकर के Change Colors वगरा चेंज कर सकते हैं आप अपने इसाप से इसके Font के Style को Convert कर सकते हैं इसके Style को Change कर सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे आप एक Option और आपके सामने Show Up हो जाएगा Add Shapes का जैसे आप Add Shapes से क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने एक और Box यहाँ पर Add हो जाएगा इसके इंदर भी अगर आप चाहें तो कोई Picture यूज कर सकते हैं अगर आप Bullets का यूज करना चाहें तो Point to Point आप इस Data को यहाँ पर लिख सकते हैं देखें, Bullets में हम क्लिक करके जो भी लिखना चाहें वो easily यहाँ पर लिख सकते हैं आप देखेंगे आपका Data यहाँ पर Represent हो रहा है इस तरीके से आप Bullets 5 Data को लिखना चाहें तो लिख सकते हैं इस तरीके से इसके बाद जो Next Option है आपके सामने आएगा वो है Promote का जैसे आप Promote पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो Box है वो और भी जादा Increase हो रहा है या प्रमोट हो रहा है अगर आप इसे Demote करेंगे तो यह वापस से Delete हो जाएगा अगर आप इसे Right to Left या Left to Right करना चाहें तो यहां से Left to Right और Right to Left भी कर सकते हैं जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो Object था वो Right to Left और Left to Right किया जा सकता है इस तरीके से तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं इसके बाद अगर आपने और भी बहुत सारी Shapes ले रखिए हैं जैसे हम और भी Add Shapes ले लेते हैं यहापर अगर मुझे किसी Shape को उपर की तरफ ले जाना है तो उपर की तरफ ले जा सकता हूँ और Down Side में ले जाना है तो मैं Down Side में इसको Move करा सकता हूँ यहापर Move करने के Options है आप इसे Move कर सकते हैं और इसके बाद Reset Graphic करेंगे तो यह वापस से Reset हो जाएगा जो भी हमने Color Formatting Style जो भी Change किया होगा यह वापस से Reset हो जाएगा और इसके बाद एक Option आप देखेंगे आप और एक और Option आपके सामने Show Up हो रहा है Convert to Shape का जैसे आप Convert to Shape पे से Click करेंगे तो basically आपके जो डॉकमेंट है वो एक शेप में Convert हो जाएगा यानि यह पूरी की पूरी जो डॉकमेंट था आपका वो एक शेप बन जाएगी आपका Smart Art Object यहां से गायब हो जाएगा तो इस तरीके से आप इस सभी Options का यूज कर सकते इसके बाद मैंने आपको यहां तक के Options क्लेर कर दिये थे यहां पर आप देखेंगे आपके सामने एक और Option शो होगा Alternative Text का तो इस वाले Option पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने एक Dialog Box यहां पर Open हो जाएगा यानि इस पिक्चर के बारे में जो भी आप description यहां पर देना चाहें वो यहां पर दे सकते हैं जैसे हमारी इमेज है वो basically क्या चीज है तो इमेज हमारी मालीजे homepage है तो हमने यहां पर homepage लिख दिया और इसके बाद इसको हमने यहां से cancel कर दिया cancel करने के बाद जब भी हम इस Alternative Text पे क्लिक तो आप देखेंगे homepage यहां पर show होगा यानि इस picture के बारे में जो भी description होगी वह यहां पर हमारी show up हो जाएगी तो इस तरीके से आप इसका use कर सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे यहां पर आपके सामने काफी सारे options है जिसमें bring to front और send to back का option है और यह option आप देखेंगे और यहां से आप this device से कोई picture ले सकते हैं इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ यहां पर एक option और है online pictures का आप यहां से भी picture insert करना चाहें तो picture कर सकते हैं जैसे हम online pictures पर click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने कुछ browsing चलेगी थोड़ सा समय लेगा और समय लेने के party की चाहिए और cousin की चाहिए मतब जो भी picture schools वगरा की जो भी pictures आपको चाहिए वो pictures आप इसली यहां पर import कर सकते हैं तो मैं फिलाल जहां से school को select करता हूँ जैसे मैंने school को select किया तो school select करने के बाद यहां पर आप देखेंगे आपके सामने different types के schools की images show up हो जाएंगी तो जिस इस भी image को आप लेना चाहिए यहां से easily उसको select करके import कर सकते हैं यहां से चाहिए तो आप इसे filter भी कर सकते हैं तो फिलाल हम लोग ले लेते हैं इस वाली image को लेने की बाद यहां पर insert करते हैं इंसर्ट करने के बाद आपकी जो images थी वो थोड़ा सा समय लेगी और यहां प वापस से represent हो जाए और अब आप देखेंगे आपने सामने वो सारे options यहां पर show up हो चुके हैं यानि bring to forward और send to backward का अब यहां पर देखेंगे school की जो image है वो हमारी उपर है और बाकी यह वाली image है वो just इसके नीचे है तो यहां पर जैसे हम इसे करेंगे send to backward send to backward करते ही होगा क्या यहां पर आप देख सकते हैं यह वाली image हमारी इसके पीछे चली गई है और जैसे हम इसे bring to forward करेंगे तो यह वापस से उपर इसके represent हो जाएगी तो इस तरीके से आप किसी भी shape को या किसी भी image को एक दूसरे के आगे पीछे represent करा सकते हैं के बाद यहां पर आप देखेंगे और भी options आपके सामने नजर आ रहा है bring to front यानि आप किसके front पर चाहते हैं और यहां पर आप देखेंगे next option आपका आएगा send to back यानि किसके back पर आप चाहते हैं तो इसको use करने के लिए आपको करना क्या होगा एक image और लेनी होगी तो हम वापस इंसर्ट में जाते हैं illustrations के अंदर जाते हैं shapes में जाकर कर एंपर online pictures पर क्लेकर करेंNetwork करने की बाद यहां से कोई भी picture को select कर लेते हैं जैसे actually लिजे हमने birds को select किया, birds को select करने के बाद यहां से कोई भी image ले लिजे, जैसे birds की हमारे पास जो भी images हैं, उनमें से हम किसी image को select कर लेते हैं, select करने के बाद हम इसे insert कर लेते हैं, insert करने के बाद आप देखेंगे, वो भी image हमारी यहाँ पर represent हो गई और इसके बाद हमने इस image को भी इन दोनों images के साथ रख दिया यहीं इसके ओपर रख दिया और इसके बाद अगर हम यहाँ पर use करेंगे send to back तो यह एक बार में इन दोनों images के पीछे चली गई और जैसे हम इसे करेंगे bring to front यानि यह top पे एक बार में यहाँ पर represent हो जाएगी यानि एक बार में अगर आपके पास 10 layers है यानि 10 images है और एक बार में आप चाते हैं यह सबसे पीछे चली जाए तो आप use करेंगे send to back और अगर आप top पे चाते हैं तो bring to front इन दोन options का आप इस तरीके से use कर सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने एक option है selection paints का आप देखेंगे या पर option है selection paints का अब इसका क्या use होता है जैसे हम इस पर click करेंगे तो click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने जितना भी object हमने यहाँ पर open किया हुआ चाय वो images है चाय वो shape हो उसकी यहाँ पर आप देखेंगे eyes बनके आ जाएगी आपके सामने एक option है eyes का, इस eyes को जैसे आप close करेंगे तो close करने के बाद वो सभी image जितना घाइब हो जाएगी जिसके हमने eyes यहाँ पर close किये है यहाँ पर देखेंगे इस वाली पेज को यहां से डिलीट कर देते हैं डिलीट करने के बाद हमने इन दोनों इमेजिस को एक साथ स्लेक्ट करने के लिए आपको करना किया है simply आपको इस पर क्लिक करना है और shift के साथ आपको इस वाली इमेज पर क्लिक कर देना है तो left पर जैसे हम इसे click करेंगे तो यहां से देखेंगे यह left आ जाएगा, center करेंगे तो यहां पर center आ जाएगा, इस तरीके साथ इसके alignments कर सकते हैं, अपने हिसाब से जितना भी इसको आपने हिसाब से करना चाहे railroad adjustment अपने हिसाब से कर सकते हैं इसके बाद एक नया option यहाँ पर आप देखेंगे snap to grid का अभी snap to grid क्या काम करेगा snap to grid तब काम करेगा जब हमारे यह जो cells का size है यानि इसके grid है आप देखेंगे जो हमारी line से इनको grids कहा जाता है इन grids का size होगा वो थोड़ सा improve होगा तो मैं इसके size को थोड़ सा improve कर देता हूँ यहां से आप देखेंगे मैंने इसके size को थोड़ा improve कर दिया है improve करने के बाद मैंने इस picture को यहां से लिया और इस picture का size मैंने यहां से चोटा कर दिया चोटा करने के बाद मैंने इसको यहाँ पर रखा, अभी अगर मैं इसको move करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो देखें, बहुत ही smoothly यहाँ बाहर जाने दे रहा है, और इसके बाद जैसे ही मैं इस option पर जा करके, यहाँ पर इसको use करूँगा, snap to grid का, तो इसे जैसी मैं move करा हू तो यह वापस से आप easily smoothly इसको अंदर या बाहर ले जा सकते हैं, तो यही option से हमारा snap to grid का, इस option को जब आप practical तरीके से खुद करके देखेंगे, तब आप इसका use समझ में आएगा, इसके बाद अगर हम बात करते हैं, यहाँ next option की view guidelines की, तो इसके अगर आप click करेंगे, तो यहाँ से गयब हो जाएंगे, और जैसे आप इस पर वापस से click करेंगे, वो grid सारी यहाँ पर represent हो जाएंगे, तो इसके बाद next option आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने एक option शो होता है, groups का, अब यह group option कब काम करेगा, ग्रूप option तब काम करेगा, जब हम किसी दो images को ए यहाँ पर आपके सामने option है, ungroup का, जैसे आप इसे ungroup कर देंगे, तो यह वापस से images हमारी ungroup हो चुकी है, और इसके बाद इसको मैं आपने हिसाब से alignment दे सकता हूँ, जहाँ भी रखना चाहूँ से रख सकता हूँ, इसके बाद अगर मैं फिट से इसी group वाले option पर जाता तो इस तरीके से आप इसे group, ungroup और regroup कर सकते हैं, इसके बाद next option आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने rotations के options है, तो आप इसे image को 90 degree, 80 degree, 180 degree, horizontal, vertical आप इसे easily adjust कर सकते हैं, अपने इसाब से इसे जैसे रखना चाहें, वैसे आप इसे easily adjust कर सकते हैं, तो यह option हमारा horizontal और vertical के परस एक option है, अगर आप image को crop करना चाहते हैं, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसे ungroup करेंगे, और यहाँ पर image को select करके, यहाँ पर crop image का use करेंगे, जितनी images आपको crop करने के बाद जैसे आप बाहर क्लिक करेंगे, आप देखेंगे, आपकी images वाह पर crop हो चुकी है, इसके बाद इसके crop के size को यहाँ से आप increase and decrease कर सकते हैं, उसके height and width को यहाँ से आप अपने हिसाप से manage कर सकते हैं, और cropping करके अगर आप इसे crop to shape में convert करना चाहें, तो आप जैसी crop to shape पे click करेंगे, तो आपकी crop होकर के एक shape में convert हो जाएगी, तो इस तरीके साप इसके cropping कर स तो जैसे आप fill पर click करेंगे, तो आपका जो image है वो fulfill यहाँ पर show हो जाएगा, इसको आप अपने हिसाप से manage कर सकते हैं, अपने हिसाप से adjust कर सकते हैं, picture को छोटा या बढ़ा कर सकते हैं, जितनी image आप इसके अंदर दिखाना चाहते हैं, उतनी image को अपने हिसाप से adjust कर सकत हो जाएगी, तो इस तरीके से आप cropping options का use कर सकते हैं, इसके बाद इसके भी size को आप same as it is, इसी तरीके से increase and decrease कर सकते हैं, तो यह tool आपको समझ में आ गया होगा, picture tools के जितने भी options है, बहुत ही बहतरीन options है, काम के options है, तो यह सभी options आपको आने चाहिए, इसके बाद हम बा इसके बाद उसके अंदर editing कर सकते हैं, इसके बाद next जो option है, वो है हमारा shapes का, अब यह shapes के अंदर जैसी हम जाते हैं, तो आप देखेंगे, बहुत सारी shapes हमारे सामने represent हो जा रही है, इन में से कोई भी shapes यहां से आप ले करके, इसको easily import कर सकते हैं, फिलाल मैं इन सभी images को ऐ इसके तरीट कर देता हूँ, इसके मुझे फिलाल अभी कोई जूरत नहीं है, यहां पर मैंने एक shape ले लिए है, और shape को लेने के बाद आप देखेंगे, इसके भी काफी सारे tools यहां पर open हो चुके हैं, अब जैसे हम जो भी object यहां पर use करते हैं, उसके हिसाब से यहां पर tool जंट करने के लिए आप इसो rotate करना चाहें, तो इस तरीके से rotation भी कर सकते हैं, इसके बाद यहां पर आप देखेंगे fill का एक option है, fill के अंदर कोई color अगर आपको change करना है, तो colors change कर सकते हैं, इसके बाद आप देखेंगे यहां पर आपके सामने एक option है, no fill का, अगर कोई color fill नहीं करना चाहते हैं यहां से आप colors को हटा सकते हैं more fill colors के अगर आप click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने different types के layout आजाएंगे इसको लेने के बाद आप यहां से जो भी color आप pick करेंगे वो color यहां पर fill up हो जाएगा इसके बाद next option अगर आप देखेंगे यहां पर आप तो फिलाल मैं आप वो ब्राउस करके यहां पर अपने system मेंसे कोई file ले लेता हूँ कोई picture ले लेता हूँ और यहां पर मैंने picture को ले करके यहां पर simply insert किया insert करने के बाद आप देखेंगे वो picture यहां पर insert हो चुकिया तो इस तरीके से आप इसका यूज कर सकते हैं इसके ब बात कर इसके outline की तो आप देखेंगे outline का यहां से आप color change कर सकते हैं outline का अगर आप चाहें तो यहां से size height or width increase and decrease कर सकते हैं यह देखें और इसके बाद आप चाहें तो size designs को भी change कर सकते हैं इस तरीके से तो different types के options आपके सामने दिये हुए हैं वो आप एक एक करके यहां पर represent हो जाएगा इसके बाद अगर हम next option की बात करें तो इसके रहे सबसे पर हम new page ले लेते हैं यहां पर fresh page ले लेते हैं यहां से इंसर्ट में चले जाते हैं और यहां से illustrations के अंदर जा करके हम किसी shape को यहां से draw कर लेते हैं ड्रो करने के बाद जैसे में इसके ओपर right click करेंगे यहां पर आप देखेंगे आपके सामने का option शो होगा edit text का इस edit text के आप क्लेक करिए और यहां पर जो भी लिखना चाहें वो इसली यहां पर लिख सकते हैं लिखने के बाद आप font को यहां से select कर लिजए और इसे किसी भी style में change करना है तो आप देखेंगे different types के आपके पास styles है उस style में इसे easily change कर सकते हैं यहां से आप चाहें यहां से मैं आपको इसको जूम करके दिखा देता हूँ आपको जो फॉन था यहां से चेंज हो चुका है इसके बाद आप इसके इंदर इसली color कर सकते हैं pictures, pattern, gradient, texture जो मैंने आपको बता है उसके आप यूज कर सकते हैं इसके इंदर फिल करने के लिए इसके बाद next option अगर हम बात करें outlines की तो यहां पर outline का color आप यहां पर change कर सकते हैं effect की बात करें तो यहां पर आप देखेंगे different types के effect है उसका भी आप इसके इंदर यूज कर सकते हैं यहां जोम करके इसको दिखा देता हूं यह देखे करना है उस शेप को यहां पर select कर लीजे और insert कर दीजे इंसर्ट करते ही आप देखेंगे आपके बाद आपके सामने यहां पर import हो जाएगी आप देखेंगे हमारी जो शेप थी वहां पर import हो चुकी है इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने एक option है change graphics का अगर आप किस image में आपर select करके इसको insert करूँगा तो उसकी जगह पर यह फाइल हमारी replace हो जाएगी तो हमें फिलाल वही फाइल रखनी है आप replace नहीं करना चाहते हैं तो इसके बाद हम वापसे double click करते हैं और यहां पर आप देखेंगे आपके सामने का option आजाएगा convert to shape का यानि आप चाह इसके बाद बाद बाकी के टूल्स थे आपको मैंने बताई दिया हैं यहां से आप इसके आपके सामने का option है 3D module का दोस्तों यह बहुत ही बैतरीन function है MS Excel का जो कि आपको 2007 के अंदर देखने को नहीं मिलेगा अब आप देखेंगे आपर आपके सामने option है 3D modules का आप यहां पर 3D के modules यहां से download कर सकते हैं उसको import कर सकते हैं उसको अपने हिसाब से adjust कर सकते हैं सबसे पहला option आप देखेंगे तो उसमें option है this device यानि अगर आपके पास आपके device में कोई इस तरीके का content है जिसको आप import करना चाहते हैं तो उससे आप यहां पर import कर सकते हैं लेकिन अगर आपके पास कोई module नहीं है तो आप stock 3D modules से भी इसको download कर सकते हैं यानि जैसे आप stock 3 module पहला पर click करेंगे तो आपके सामने same उसी तरीके से browser open होगा net से connect होगा और आपके सामने different types के modules यहां पर show up हो जाएंगे तो किस तरीके का module आप चाहते हैं किस तरीके का module आप देखना चाहते हैं तो उस चीज़ को आप यहाँ पर select कर सकते हैं तो माल लिजे मैं यहाँ प और आप देखेंगे आपके सामने different types के toys यहाँ पर show up हो चुके हैं किस तरीके की toys आप चाहते हैं तो यहाँ पर फिलाल हम इस वाले toys को select करते हैं select करने के बाद इसे insert करते हैं insert करते ही आप देखेंगे आपका वो data यहाँ पर download होना शुरू हो जाएगा यहाँ आपका module था इसने दिये हुए है उस तरीके से आप इसे represent कर सकते हैं इसे अपने हिसाब से rotate कर सकते हैं इसके बाद आप इसके center point पर जाएए यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक option अज़र आएगा यह circle type का इस वाले circle को जैसे आप click करेंगे click करने के बाद आप इस पर click करके र सकते हैं तो हैना कमाल का function आप देखें आपके सामने 3D module यहाँ पर represent हो गया आप इसके हर इक part को यहाँ पर define कर सकते हैं अलग-अलग तरीकों से अलग-अलग use से इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने option है 3D modules का इस पर जैसे आप click करेंगे और भी अगर कोई module आपको download करना है तो यहाँ पर आप जा करके उसे download कर सकते हैं यहाँ पर अगर आप इसे Klik करेंगे Reset Module याणि आपका जो module था वापस से reset हो झाए जैसा पहले था तो इस पर वापससे कर दीज Ohh तra यहाँ पर हो चुका है उसी तरीके से आप यहाँ पर देखेंगे Pan and Zoom का option है इसप जैसे आप click करेंगे तो आप अपने हिसाप से इसको zoom and zoom out कर सकते हैं, यह देखिए, आप अपने हिसाप से इसको adjust कर सकते हैं, zoom करना है या zoom out करना है आप अपने हिसाप से इसको manage कर सकते हैं, तो अमें से Excel ने बहुत ही बैटरीन options दिये हुए हैं, इस 2019 version के अंदर, तो इन आप click करके किसी भी तरीके का कोई भी smart art select कर सकते हैं, अगर आप किसी topic को represent करना चाहते हैं, तो आप देखेंगे आपके सामने different types के options दिये हुए हैं, किसी list के through represent करना चाहें, तो वो कर सकते हैं, process के through अगर आप इसे represent करना चाहें, वो कर सकते हैं, circle के through अगर आप इसे represent करन option हमें select समझ में आता है उस option को हम ने या पर select किया और select करने के बाद simply यहां पर ok पर click कर दिया, ok पर click करने के बाद आप आप यहां पर वो circle शो हो गया और यहां पर कुछ भी module यहां पर steps. इस तरीके साब इसका यूज कर सकते हैं, तो यहां इसका और सकते हैं इसका आप सकते की हैं नंगी के बाद आप सकते हैं, स्के बाद हम यहां से क्लियर करते हैं तो आप इसका screenshot किस तरीके से ले सकते हैं जैसे आप screenshot पर यहाँ पर click करेंगे तो screenshot पर click करने के बाद आप देखेंगे आपने पहले से ही कुछ screenshot यहाँ पर लिये हुए है जो हमें यहाँ पर represent कर रहा है और अगर हम एक नया screenshot लेना चाहें तो यहाँ से screenshot पर यहाँ पर click कर सकते हैं click करने के बाद आप देखेंगे आपकी वो जो window थी वो यहाँ से off हो जाएगी यानी बंद हो जाएगी और उसके बाद जिस भी चीज़ का आप screenshot लेना चाहें उस चीज़ को यहाँ पर draw कर लीज़े यानि उस चीज़ को उतने area को यहाँ पर select कर लीज़े उसको select करती है आप देखेंगे आपका वो screenshot यहाँ पर represent हो जाएगा अब इस तरीके से उसके screenshot को लेकरके एक-एक topic को represent कर सकते हैं तो यह बहुत ही पैतरीन function दिया है मैस Excel ने हमें हाला कि option हमें पहले से ही Windows ने दिया हुआ है जिसमें कि हमारा keyboard में एक option होता है print screen का print screen का जब हम button press करेंगे तो press करते ही हमारा screen होता है वह हमारी capture हो जाती है उसके बाद जैसे हम Ctrl V यानि paste का use करते हैं वह हमारे सामने वापस से represent हो जाती है तो मैं इसको करके आपको दिखा देता हूँ आप simply यहाँ पर print screen पर click करिए keyboard से और keyboard से click करने के बाद simply Ctrl V कर दीजे paste तो आप देखेंगे आपका screenshot यहाँ पर पुरी full screen का यहाँ पर आ चुका है तो इस तरीके से आप screenshot ले सकते हैं और इसका use कर सकते हैं जिसकी मदद से आप MS Excel के अंदर format, function, formulas के अलावा और भी बहुत कुछ कर सकते हैं और आज हम बात करेंगे MS Excel के top 5 add-ins के बारे में यह के करके मैं आपको सभी add-ins के बारे में बताऊंगा किस तरीके से आप इसे add कर सकते हैं किस तरीके से आप उसका use कर सकते हैं इसके अलावा भी इसमें बहुत सारे add-ins होते हैं जिसका use आप अपने requirement के according कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है अगर आपने हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है तो इसे subscribe कर लें हम इसी तरह से आपके लिए बहतरी वीडियोज लाते रहेंगे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं आप देखेंगे सबसे पहला option आपको यहाँ पर नजार आएगा हमारा add-ins का अब यह add-ins क्या चीज़ है add-ins पर जैसी आप click करेंगे तो आपको एक चीज़ को ensure करना होगा आपको देखना होगा कि आपके system में internet connectivity होनी चाहिए यानि कि आपके system में net connect होना चाहिए net चलना चाहिए जब हम add-ins पर click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने बहुत सारे add-ins यहाँ पर show up हो रहे हैं किसी भी add-ins को आप add करा सकते हैं तो हमारा जो सबसे पहला add-in है वो है Wikipedia Wikipedia को जैसे हम यहाँ पर add कराएंगे और यहाँ पर press करेंगे continue पर continue पर press करने की बाद आप देखेंगे हमारा Wikipedia का जो add-ins है वो यहाँ पर load हो जाएगा इस add-ins का फायदा यह है कि आप यहाँ पर Wikipedia में से किसी भी चीज़ की information easily बिना internet के browser पर गए हुए यहाँ पर उसकी information ले सकते हैं जैसे माल लिजे हमने यहाँ पर click करके type किया India India लिखने के बाद जैसे हम यहाँ पर enterprise करेंगे enterprise करने के बाद आप देखेंगे इंडिया की पूरी information यहाँ पर हमारे सामने show up हो जाएगी यहाँ देखें इंडिया के बारे में जितनी भी informations है वो एक एक करके यहाँ पर आपके सामने represent हो जाएगी तो यह बहुत ही बैतरीन function है हमारे MS Excel का दोस्तों अगर आपने Office 2007 का यूज किया है और उसके बाद अगर आप 2019 का यूज कर रहे हैं तो आपको मैं बता दूँ इसमें बहुत सारे advanced feature MS Excel ने upgrade किया है जिसकी बदत से आप अपने बहुत सारे work को easy कर सकते हैं करके हम सभी add-ins के बारे में समझेंगे और पिछली वीडियो में मैंने illustration से ले करके pivot table और home tab के बारे में information दी हुई है अगर आपने वो हमारी वीडियो नहीं देखी है तो link के description में आपको उसका link मिल जाएगा वहां से आप उन वीडियो को देख सकते हैं तो चलिए आगी की add-ins के हम बात करें जो हमारा next add-in अब वो है mini calendar और इसके बाद फिर से जाएंगे हम लोग add-ins के अंदर और यहाँ पर हम type करेंगे mini calendar और जैसी हम लोग enter press करेंगे enter press करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने mini calendar का option यहां पर represent हो जाएगा इसको भी आपको इसी तरीके से add कराना एड वाले option पर जाकर के आपको simply click करना है click करने के बाद यहाँ पर आपको continue पर click करना है continue पर click करने की बाद आप देखेंगे आपका calendar यहाँ पर represent हो जाएगा अब इस calendar का benefit यह होता है कि जिस भी date को आप यहाँ पर insert करना चाहें, वहाँ पर click करके आप उस date को यहाँ पर insert कर सकते हैं, जैसे मैंने add किया 29, उसके बाद मैंने add किया 30, उसके बाद मैंने add किया 31, तीन dates मैंने add करा दियें, इसके size को थोड़ो sign freeze कर लेते हैं, sell के size को, अब आपको यहाँ पर dates दिखाई दे रही होंगी, इसके अलावा अगर आप यहाँ पर time को insert करना चाहें, तो यहाँ पर आप देखेंगे, छोटा सा button आपके सामने यहाँ पर represent होगा, time का, इस वाले button पर जैसे आप click करेंगे, तो click करते ही, आपकी timing भी यहाँ पर represent हो जाएगी जो भी current time आपका हो रहा होगा, वो current time यहाँ पर represent हो जाएगा, इसके बाद आप चाहते हैं, जो dates हमने insert की थी, उसको यह इस calendar के अंदर highlight करना, तो आप क्या कर सकते हैं, dates को select कर लीजिए, select करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे, छोटा सा option आपके सामने नजर आएगा cross के just bugle में इस वाले option पर आपको आकर के click कर देना है, जैसी इस वाले option पर आपके click करेंगे, तो आपके सामने इक dialogue box open होगा, और इसमें simply आपको ok पर click कर देना है, जैसी आप ok पर यहाँ पर click करेंगे, आप देखेंगे आपके वो तीनो dates यहाँ पर highlight हो चुकी है, तो इस से आप अपने mini calendar का use कर सकते हैं, यह हमारा दूसरा add-ins था, इसके बाद हम तीसरे add-ins की ओर बढ़ते हैं, तीसरा जो add-ins हमारा, वो हमारा web video player, तो चलिए हम उसको भी add करके देखते हैं, यहाँ पर हम चले जाते हैं web video player वाले page पर, और इसके बाद चले जाते है add-ins पर, य जैसी आप enter-pass करेंगे, enter-pass करते ही आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने web video player का एक option यहाँ पर show हो जाएगा, इसको भी आप सेम इसी तरीके से add करा लिजे, add पर click करिए, continue पर click करिए, continue पर click करने के बाद आप देखेंगे, आपका यहाँ पर add-ins add हो चुका है, आप आ आपको browser की जरुदत नहीं है, browser पर जा करके आपको video को play करने की जरुदत नहीं है, आप चाहें तो यहाँ पर add-ins में उसको add कर सकते हैं, और जब चाहें उन वीडियो उसको यहाँ पर play कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर एक video add कर लेता हूँ, जैसे माल लिजे हमारी ये video है, इस video को link हमने यहाँ से copy कर लिया है, और copy करने के बाद इस link को हमने यहाँ पर paste कर दिया, paste करने के बाद जैसे मैं यहाँ पर set video पर click करेंगे, set video पर click करने के बाद आप देखेंगे हमारी जो video थी वो यहाँ पर easily set हो जाएगी, और set होने के बाद जैसे हम play वाले बटन पर यहाँ पर click करेंगे तो play वाले button पर click करते ही हमारी video यहाँ पर play हो जाएगी तो इस तरीके से आप इस add-ins का भी use कर सकते हैं इसको add करा सकते हैं अपने MS Excel के अंदर हमारा net थोड़ा slow है इसलिए थोड़ा सा समय ले रहा है अभी मैं आपको play करके इसको दिखाता हूं कि किस त सब्सक्राइब यहाँ अउप्रिए करना चाह dazu कल्अ करके यहाँ पर इसका यूश्यक्सराइब मत रहा है है कर सकती है यहाँ पर जो भी क्नाटि को रहेंगे उस क्यूलिट यहाँ पर प्ले हो जाएगी इस तरीके से आप किसी भी वीडियो को यहाँ पर add कर सकते हैं उसका use कर सकते हैं इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं next add-in की और तो यहाँ पर हमारा next add-in है वो है हमारा qr for office तो इसके लिए फिर से वापस हम जाएंगे add-in के उपर और यहाँ पर type करेंगे qr for office जैसे आप qr for office पे click करेंगे आप देखेंगे हमारा qr code है यहाँ पर नीचे आपके सामने show up हो जाएगा इसको आप यहाँ पर add करा दीजे जैसे हमने बागी add-in को add कराया था और इसके बाद यहाँ पर continue पे click करें आप देखेंगे यहाँ पर आपका qr code का option है वो यहाँ पर generate हो जाएगा यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने काफी सारे options हैं जिसमें आप देखेंगे अगर आप किस चीज़ का qr code बनाना चाहते हैं किसे link का अगर आप QR code बनाना चाहते हैं या किसी hyperlink का QR code बनाना चाहते हैं या फिर किसी mail का QR code बनाना चाहते हैं, telephone number का, SMS का या किसी भी चीज़ का अगर आप QR code यहां पर बनाना चाहते हैं तो उसको यहाँ पर easily select कर सकते हैं माल लीजे मैं यहाँ पर अपने mobile number का QR code बनाना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं select करूँगा mobile number, mobile number को select करने के बाद आप देखेंगे, आपके सामने यहाँ पर mobile number आप से माँग रहा है, तो mobile number अपना type कर दीजे, जैसे मैं यहाँ पर randomly कोई भी number type कर देता हूँ, और इसके बा पिक करने के बाद जैसे insert करेंगे, आप देखेंगे, आपका यहाँ पर QR code वो generate हो चुका है, colors के अंदर, अगर आप इसके background में color change करना चाहते हैं, तो background color के लिए आप यहाँ पर background में जाहिए, और background में जो भी color आपको pick करना है, वो color pick कर दीजे, और यहाँ पर insert पर click कर दी इसके बाद हमारा जो next add-ins है, वो है हमारा EMI calculator, EMI calculator के लिए आपको करना क्या है, simply चले जाना है add-ins के उपर, और add-ins में जाने के बाद यहाँ पर आपको type करना है EMI calculator, EMI calculator पर enterpress करेंगे, enterpress करने के बाद आप देखेंगे, आपके सामने EMI calculator यहाँ पर present हो जाएगा, इसको आपको add करा लेना है, और continue पर click कर देना है, continue पर click करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने सबसे पहला option है, loan amount, यान कितने का loan आप amount ले रहे हैं, वो amount यहाँ पर type करें, तो माली जै हमने ले लिया यहाँ पर 5 lakh रुपीज, और यहाँ पर आपको बताना कितना interest company आपके उपर charge कर रही है, तो माली जै हमने दे दिया 12.5% का interest rate charge कर रही है, company हमारे उपर, तो EMI हमारी क्या होगी, जैसे हम calculate EMI पर click करेंगे, आप देखेंगे, आपके सामने यहाँ पर एक option open हो जाएगा, calculate EMI पर click करते ही, आप देखेंगे, आपके सामने यहाँ प percentage का, उसके बाद जो हमारा years है, number of year है, वो 3 years की किस्ते हैं, यानि 36 महिने की किस्ते हो गई हमारी, और उसके बाद जो हमारी monthly EMI बनेगी, यानि monthly हमारी जो किस्त बनेगी, वो 16,727 की किस्त बनेगी, तो इस तरीके से आप EMI calculator का use कर सकते हैं, तो यही थे हमारे 5 add-ins, इसके अलावा और भी बहुत सारे add-ins हैं, जिनका use आप अपने MS Excel के अंदर कर सकते हैं, तो यह बहुत ही बैतरीन function है, MS Excel का, इसका आप use कर सकते हैं, इसके just नीचे आप देखेंगे, आपके सामने एक और option आपके सामने show up होगा, जिसका नाम है, my add-ins, इस पर जैसी आप click करेंग है, वो है data visualizer का, हम simply data visualizer पर click करेंगे, data visualizer पर click करने के बाद आप देखेंगे, आपके सामने sign-in का option आएगा, आपको sign-in पर click करना है, या तो आप continue without sign-in भी कर सकते हैं, preview देखने के लिए, तो हम फिलाल भी इसका preview देखना चाहते हैं, तो हम यह आपर continue without sign-in पर click करेंगे, continue without sign-in पर click करने के बाद, आप देखेंगे, आपके सामने different types के diagrams यहाँ पर दिये हुए, किसी भी diagram के according, आप अपने data को analyze करना चाहें, तो यहाँ पर उसे analyze कर सकते हैं, तो हम यह आपर vertical वाला data select करते हैं, vertical वाला data हमने जैसे ही select किया, आप देखेंगे, आपका diagram यहाँ पर represent हो जाएगा और यहाँ पर आपके सामने एक table भी आपके सामने represent हो जाएगी, इस table के अंदर आप जो भी changes करेंगे, वो changes आपके यहाँ पर represent हो जाएगी, तो चलिए, मैं आपको यहाँ पर change करके दिखाता हूँ, जैसे यहाँ पर हमने select किया, नेम के अंदर, और नेम में हम पर जैसे हाँ क्लिक करेंगे, तो refresh वाले option पर क्लिक करते ही, वहाँ पर देखेंगे, वो refresh हो जाएगा हमारा data, और यहाँ पर विनोथ कुमार रिपरजन हो जाएगा, यहाँ से आप इसे refresh कर सकते है, एडिट करना है तो एडिट कर सकते है, एडिट करने के लिए, आपको sign- map पर जैसे क्लिक करेंगे, आप देखेंगे हमारा bin map यहाँ पर open हो जाएगा और इस तरीके से load होना start होगा, load होने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने insert sample data का एक option आएगा इस वाले option पर जैसे आप click करेंगे, तो click करते आप देखेंगे, आपकी locations यहाँ पर represent हो जाएगी और उसके बाद आप इस map को zoom करके अपने हिसाब से जिस भी जगा की location देखना चाहें, उस location को easily यहाँ पर देख सकते हैं, तो इस तरीके से आप bin map का use कर सकते हैं, इसके बाद का जो topic है हमारा वो बहुत ही interesting topic है, इसको समझाने के लिए हमने यहाँ पर एक example लिया है, जैसे मालीजे COVID-19 का समय चल रहा है, तो यहाँ पर COVID-19 का ही मैंने example ले लिया है, तो मालीजे हमारे पास positive cases हैं, वो 1 lakh है, negative cases हमारे 50,000 है और recover case हमारे 35,000 है, तो इसका हमें एक ऐसा diagram बना करके दिखाना है, जिसे आप लोग mostly news के अंदर देखते होंगे, तो उस diagram को आप किस तरीके से manage कर सकते हैं, किस तरीके से MS Excel के अंदर create कर सकते हैं, बहुत ही battery option है यह, तो इसको हम use करते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सामने एक option show होगा, cool pictures का, इस cool pictures पर जैसे आप click करेंगे, click करने के बाद आप देखेंगे, आपके सामने कुछ इस तरीके का diagram open हो जाएगा, यहाँ पर आप देखेंगे, हमारा यह diagram यहाँ पर represent हो चुका है, अब हमें इसको use किस तरीके से करना है, फिलाल हम इसको move करा लेते हैं, हमने इस data को यहाँ पर move करा लिया है, और उसके बाद आपको simply जाना है, इस diagram के उपर इस diagram के उपर जाने के बाद, आप देखेंगे आपके सामने इस calendar का type का एक option show होगा, data का, इस वाले option पर आपको simply click कर देना है, जैसे आप इस पर click करेंगे, आपके सामने यहाँ पर number about the app आ रहा है, जो आपके सामने यहाँ पर heading में लिखा हुआ आ रहा है, इसकी जगा पर आप जो भी heading देना चाहें, वो यहाँ पर heading दे सकते हैं, जैसे मैंने लिख दिया COVID-19, COVID-19 लिखने के बाद मैंने यहाँ पर select data पर click किया, select data पर click करने के बाद, तो आपने data को यहाँ से select कर लीजे, मैंने अपने data को यहाँ से select कर लिया है, और simply मैं create पर click कर दूँगा, create पर click करने के बाद आप देखेंगे, आपके सामने कुछ इस तरीके cases यहाँ पर show हो गए, इस तरीके के positive, आप देखेंगे, यहाँ पर हमारे सामने कुछ positive cases है, negative cases है, और recover cases है, इस तरीके का diagram आपके सामने represent, अगर आप इस diagram को change करना चाहते हैं, या इस के style को change करना चाहते हैं, तो इस पर वापस से आपको click करना होगा, यहाँ से जाना होगा settings के ऊपर और settings में जाने की बाद, आप different types के यहाँ पर options दिये गए हैं, different types के आपके पास format दिये गए हैं, इसे कोई भी format आप यहाँ पर easily select कर सकते हैं और इसका use कर सकते हैं, तो इस पाइवर चार्ट्स होगे, इन सभी चीजों के बारे में मैं एक एक करके आपको describe करूँगा, पिछली वीडियो में मैंने आपको पाइवर टेबल और recommended पाइवर टेबल के बारे में बताया था, इसी तरीके से आप charts के अंदर अगर देखेंगे, तो पाइवर charts और recommended charts आपको यहाँ पर represent हो रहा है, तो यह भी बिल्कुल इसी तरीके से work करता है, जैसा मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, अगर आपने हमारी वो वीडियो नहीं देखी है, तो मैं लिंक को description में डाल दूँगा, आप वहाँ से इसे देख सकते हैं, तो चलिए एक एक करके हम इन सभी options को clear करते हैं, start करने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आपने हमारी channel को subscribe नहीं किया है, तो इसे subscribe कर ले, हम इसी तरह से आपके लिए बैतरी वीडियो लाते रहेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, सबसे पहले मैं आपको clear करूँगा, पाइवर चार्ट की पाइवर चार्ट क्या होता है, आप यहाँ पर देखेंगे, हमने examples के लिए कुछ यहाँ पर employees के name लिए हुए हैं, उनके departments लिए हुए हैं, उनकी sales लिए है 2020 की और 2021 की अब इसके base पर हम एक पाइवर चार्ट तयार करेंगे, तो वो किस तरीके से आप create कर सकते हैं, उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है डेटा को select करना है, डेटा को select करने के बाद, अब आपको जाना है पाइवर चार्ट वाले option पर, पाइवर चार्ट पर जैसी आप click करेंगे, तो आप देखेंगे, आपके सामने यहाँ पर दो option represent हो रहे हैं, जिसमें सबसे पहला option आपके सामने आ रहा है, new worksheet, यानि आपको पाइवर चार्ट चाहिए, वो new worksheet पर चाहिए, या दूसरा option आपके सामने नजर आ रहा है, exiting worksheet, यानि आपको जो पाइवर चार्ट चाहिए, वो exiting same इसी worksheet पर चाहिए, हमने पिछली वीडियो में आपको new worksheet के बारे में बताया था, और इस वीडियो में मैं आपको बताता हू exiting worksheet, कि आप same इसी sheet पर किस तरीके से data को import कर सकते हैं, उसके लिए हम यहाँ पर select करेंगे exiting worksheet, और यहाँ पर इसकी location दे देते हैं, कि माली जो मुझे यहाँ पर इसका chart चाहिए, और यहाँ पर location देते हुए, हम यहाँ पर simply इसे ok प्रेस कर देंगे, ok प्रेस करते ही, आप दे sale 2021, यह सभी department से यहाँ पर show up हो रहे हैं, इसमें से किसी भी department पर अगर हम click करेंगे, जैसे माली जे मैं यहाँ पर ले लिता हूँ, name of employees पर, इस पर जैसी मैं यहाँ पर click करूँगा, तो click करते ही, आप देखेंगे, यहाँ पर इसकी table create हो गई, और साथ के साथ आप देखें यहाँ पर sale 2020 की हमारे पास represent हो रहा है data, कि किस employee ने 2020 में कितनी कितनी sale की है, वो आपके सामने यहाँ पर represent हो रही है, इसी तरीके सा अगर हम departments पर click कर देते हैं, तो आप देखेंगे, यहाँ पर departments के नाम आ गए, कि कौन सा employee किस department का है, और उसने कितनी कितनी sales की है, वो पर आपके सामने represent हो जा रहा है, इसके बाद अगर यहाँ पर sale 2021 को भी add करते हैं, तो आप देखेंगे, यहाँ पर sale 2021 भी यहाँ पर add हो चुका है, और साथ के साथ यहाँ पर आप देखेंगे, उसकी pivot table यहाँ पर represent हो चुकी है, इस pivot table में आप देखेंगे, आपके सामने option ह तो यहां पर इस वाले department वाले option को उठा करके अगर आप यहां पर डाल देते हैं values के अंदर तो आप देखेंगे हमारा जो data था वो कुछ इस तरीके से थिम में convert हो जाएगा जिसमें हमारे employees का यहां पर name शो करेगा, उनके यहां पर sales शो करेगा, department शो करेगा, department values में शो कर रहा है और इसके बाद हम फिलाल departments को यहां से हटा लेते हैं और अब मैं यह चाहता हूँ कि यहां पर मैं कुछ departments को रखना चाहता हूँ यह 2020 पे उसी तरीके से 2021 का भी यहां पर record आ गया है और उसके हिसाब से आप यहां पर इसको manage कर सकते हैं अगर आप name of employee पर यहां पर click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने किस category के अंदर यानि किस department के अंदर कौन-कौन person है जो work करते हैं जो काम करते हैं वो यहां पर इनकी list बनकर आ चुकी है जो कि आपकी एक तरह से pivot table है उसी हिसाब से यहां पर अगर हम चार्ट की बात करें तो चार्ट में भी बिल्कुल उसी तरीके से data आपका manually adjust होता चला जाएगा जिस जिस तरीके से आप इसको अटाते जाएगे या जिस जिस तरीके से आप इसको manage करते जाएगे उस तरीके से आपका यह जो pivot chart है वो create होता चला जाएगा तो यही है pivot chart आप किसने तरीके से pivot chart create कर सकते हैं different types चे different requirements से company की जो भी requirements है उस requirement के हिसाब से pivot chart create कर सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर जैसी हम Pivot Chart पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर जाते हैं Pivot Chart Options पर और आपके सामने यहाँ पर एक option show up होता है Slicer का, इस Slicer वाले option पर जैसी आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने Slicer का, एक नया टैब आपके सामने open हो जाएगा इसके अंदर आपको करना क्या है, माली जी हम लोग यहाँ पर Department को select करते हैं और Department का मैं Slicer तयार करना चाहता हूँ यहाँ से जैसी मैं इसे OK प्रेस करूँगा और अगर मैं यहाँ पर Garments पर क्लिक करके दिखा हूँ तो आप देखेंगे Garments का data यहाँ पर show हो चुका है और उसके हिसाब से आप देखेंगे आपर उसकी sale भी यहाँ पर show हो चुके तो इस तरीके से आप इसको Slicer एड़ करा के अपनी data को filter करा सकते हैं और अगर आपको filter को clear करना है तो यहाँ पर clear filter का एक option है इस पर जैसी आप click करेंगे तो आपका filter था वो यहाँ से remove हो जाएगा clear हो जाएगा और अगर आपको Slicer यहाँ से remove करना है तो simply आपको यहाँ पर click करना है और delete key अपने keyboard से press कर देनी है delete की प्रेस करते हैं या प्रेसलाइजर यहां से remove हो जाएगा तो इस तरीके से आप Pivot Chart का use कर सकते हैं इसके बाद का जो next option है वो है हमारा recommended chart अब recommended chart किस तरीके से use किया जाता है उसके लिए हम नई sheet पर चले जाते हैं कितने तरीके से उसे represent कर सकते हैं किसी person के सामने तो यहाँ पर आपको बने बनाए format से यहाँ पर मिल जाएंगे किसी भी format को आपको click करना है और click करने के बाद simply यहाँ पर ok प्रेस करना है जैसी आप इसे ok प्रेस करेंगे आप यहाँ पर अपने data को अपने हिसाब से manage कर सकते हैं आप यहाँ पर अपने titles को add कर सकते हैं आप अपर data analysis को add कर सकते हैं अपनी values को add कर सकते हैं अपने errors को add कर सकते हैं अपने data tables को add कर सकते हैं तो different times के options के आपके सामने options हैं लिंक्स वगरा भी आप इसके अंदर adjust कर सकते हैं तो बहुत सारे options आपको यहाँ पर दिये गए है उन सभी options का एक एक करके आप अपने हेसाब से इसको utilize कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे quick table का एक option है आप अगर चाहें तो इस chart के साथ अगर अपनी table को भी दिखाना चाहें तो यहाँ पर आप देखेंगे जैसे यहाँ पर हमने middle वाले option पर click किया तो इस पर जैसे हमने click किया आप देखेंगे यहाँ पर हमारे पास जो chart का table था वो यहाँ पर represent हो चुका है हम इसे फिलाल ctrl z कर देते हैं इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने different types के formats है different type के format मेंसे कोई भी format आप यहाँ पर select कर सकते हैं किसी भी format के अंदर आप इसको दिखा सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे change colors का भी आपके सामने option है आप यहां से different types के color में भी आप इसको change कर सकते हैं जितने तरीके से आप चाहें इसको manage कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे switch row to column यानि जैसे आप इस पर click करेंगे तो आपका जो data है वो row की जगा column में convert हो जाएगा और जैसे फिर से click करेंगे तो column की जगा row में convert हो जाएगा तो इस तरीके से आप अपने data को manage कर सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे आप पर सामने एक और option है select data का इस पर जैसे आप क्लेक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने एक नई window open होगी और इस window के अंदर अगर आप अपने हिसाब से data को analyze करना चाहें माली सामने जो chart बनके represent हुआ है वो basically sales 2020 का है तो इस तरीके से आप अपने chart को manage कर सकते हैं यहाँ पर अगर आप अपने chart के type को change करना चाहें तो देखेंगे आपके सामने एक option है change chart type का इस पर click करके आप different type से chart को change कर सकते हैं आप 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 देखेंगे आपके पार lining वाले charts भी है column वाले chart भी है, pie charts भी है, bar वाले charts भी है, area वाले charts भी है, x, y, z वाले charts भी है, map वाले charts भी है तो different type से आप इसको manage कर सकते हैं यहाँ पर mileage अमने column ले लिया, column की तरीके से हम इसको represent करना चाहते हैं, column में हम कोई भी format select कर लेते हैं और यहाँ पर simply से okay कर देते हैं, तो आप द करने के बाद जैसे आप इसे okay प्रेस करेंगे, तो okay प्रेस करते ही आप देखेंगे, आपकी एक नई sheet यहाँ पर open हो जाएगी, और उसके अंदर आपका simply सिर्फ chart manage होगा, इस chart को आप यहाँ से plus के निशान पर click करके अपने हिसाप से analyze कर सकते हैं data को, जिस भी तरीके से आ पर आप इसको manage कर सकते हैं, analyze कर सकते हैं, तो इस तरीके से आप chart का use कर सकते हैं, यह था हमारा recommended chart, इसके बाद का जो next option है हमारा, वो option है हमारा map का, तो फिलाल हम map को पहले clear करते हैं, उसके बाद बाद बाकि के options को हम लोग देखेंगे, अब map के अंदर आप देखेंगे, sales ली जुए है अब इन सभी states को हम क्या करेंगे simply select करेंगे आपको state को और इसके sales को select करना है यहां से आपको total value select नहीं कर दीए simply आपको data को select करना है जितने भी आपके states हैं उन सभी states को और उनके total value को आप यहाँपर select करेंगे select करने के बाद चले जाएंगे map के अंदर map के अंदर आपके option नज़र आएगा यहाँ पर map का जैसे आप field map पर click करेंगे field map पर click करते ही आप देखेंगे आप यहाँ पर map fulfill हो जाएगा इसके बाद इसको थोड़ा सा zoom कर लेते हैं थोड़ा सा बढ़ा कर लेते हैं इसको समझने के लिए और इसके बाद यहाँ पर यह जो option नज़र आ रहा है आपका series बाला इस वाले option को अगर आपको गायब करना है तो इसको select करके यहाँ से delete की press कर दीजे यहाँ आप मारा ाइब करके different types के charts के format यहाँ select कर सकते हैं इस तरीके से आप इसको exchange कर सकते हैं तो फिलाल हम इसको simple रहने देंगे simple के बाद यहाँ पर अगर इसका color change करना चाहिए तो different types के आप यहाँ पर color भी change कर सकते हैं तो इसका फिलाल यहाँ add करना बताया था अगर उस तरीके से आप इसमें कोई elements add करना चाहें तो extra elements add कर सकते हैं इसमें जो elements हैं फिलाल अभी उसी elements को use करूँगा तो उसके लिए यहाँ पर आपको जाना होगा प्लेस वाले निशान पर प्लेस वाले निशान पर जाने के बाद आप यहाँ से देखेंगे सबसे पहला option है chart title यहाँ पर जैसे आप की खटा देंगे तो chart title यहाँ से remove हो जाएगा इस तरीके से और इसके बाद मैं यही चाहता हूँ कि हमारे जितने भी states हैं उनके नाम यहाँ पर show हो जाए और उनके यहाँ पर जो भी हमारी sales है वो यहाँ पर show up हो जाए तो उसको किस तरीके से आप कर सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे पर सामने एक option यहाँ पर show होगा data labels का data labels पर जब आप click करेंगे तो आपके सामने तीन options आएंगे तीन options में से आपको सबसे last वाल option select करना है more data labels का इस पर जैसी आप click करेंगे तो click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने एक dialogue box open हो जाएगा और dialogue box के open होने के बाद आप map के अंदर देखते हैं तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर हम लोग जाएंगे इस वाले option पर और यहाँ पर आप देखेंगे पर सामने एक option हैगा categories name का इस category name पर आपको tick करना होगा और यहाँ पर आपको अब आप इसे zoom करके देखिए और यहाँ पर हमारे states का नाम और इसकी sales भी यहाँ पर represent हो चुकी है अगर आपको sales को remove करना है तो यहाँ पर value को आप यहाँ से अटा दीजे value को अटाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपका जो data था वो represent हो चुका है या pictures color ले लिया, इस तरीके से आप अपने जो भी states हैं, उनको highlight कर सकते हैं, automatic कर सकते हैं, no fill कर सकते हैं, तो आप अपने हिसाफ से जिस color में इसको manage करना चाहें, उस color में हम इसे manage कर सकते हैं, तो ये था हमारा chart का option, इस तरीके से आप अपने state का chart create कर सकते हैं, इस तरीके से आ प्रिंट कर सकते हैं आप इसको अपने एकॉर्डिक कर सकते हैं इसके बाद हम next option की ओढ़ते हैं next option हमारा है पाइचार्ट का तो पाइचार्ट जिस भी chart में आप इसको दिखाना चाहते हैं, इस तरीके से आप इसको दिखा सकते हैं, आप देखेंगे, हमारा जो matter था, वो इस तरीके से पाई charts में convert हो चुका है, उसी तरीके से आप इसे switch कर सकते हैं, column और row के according, जैसा मैंने आपको अभी बताया था, उस तरीके से आप इ आपकी charts के बारे में भी information दे देता हूँ, यहाँ पर इसको फिलाल control Z कर ले रहा हूँ, और control Z करने के बाद फिर से वापस data को select करता हूँ, data को select करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे, आपका जो chart है, यहाँ पर lining वाला chart शो कर रहा है, इसमें आपको इभी lining select करके, एक एक करके आपको सभी दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप चाहें, तो इसको pie charts के हिसाब से represent कर सकते हैं, यहाँ पर देखेंगे, आप किसी चीज़ को compare कर सकते हैं, किसी चीज़ को manage कर सकते हैं इस तरीके से, तो different types के company की जो भी requirements होगी, उस requirements के according, जैससा भी आपको chart चा सकते हैं, different types से आप इसको दिखा सकते हैं, जैसे अगर आपको दिखाना है, जैसे आप किसी ऐसे data को दिखाना चाहते हैं, जिसमें water से related कोई information है, तो आप यहाँ पर click करिए waterfall के ऊपर, यहाँ पर आप देखेंगे, उसके हिसाब से data manage हो चुका है, तो हमने simple एक वही data लिया इसके बाद हमारा जो next chart है, वो combo chart है, combo chart पे जैसे हम यहाँ पर click करेंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर combination charts यहाँ पर represent हो रहा है, दो-दो information को यह एक साथ combine करके represent कर रहा है, इस तरीके से आप इसको represent करा सकते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे, sale 2020, 2021 को represent करा रहा है, combo यानि combine करके, और same इसी तरीके से यहाँ पर भी आप click करके, इसको analyze कर सकते है, chart elements को यहाँ पर add कर सकते है, और इसको हटा सकते है, so different types आप इस data को manage कर सकते है, जैसा भी आप manage करना चाहें, तो यही थे हमारे charts के options, यानि pie charts के options, 3D map basically MS Excel का एक बहुत ही bathroom feature है, जिसका used company World Wide Web के पूरा का पूरा chart report किया है, मैं आपका सबसे पहले यह doubt clear कर देता हूँ, कि आप internet के data को किस तरीके से MS Excel के अंदर ला सकते हैं, किस तरीके से उसको import कर सकते हैं, तो इसको start करने से पहले आप से निवेतन है, अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो इसे subscribe कर ले, हम इसी तरह से आपके लिए बैतरीन वीडियो लाते रहेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, शुरू करने के लिए आपको जाना है, सीधे अपने Google Chrome ब्राउजर पर, और यहाँ पर हमने टाइप किया है, कोरोना वाइरस अपडेट, इस तरीके से आप कोई भी डे आना है, नीचे की तरह आने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर उसका चार्ट भी बना हुआ है, और सापके साथ यहाँ पर देखेंगे, उसका डेटा भी यहाँ पर पूरा पढ़ा हुआ है, यही डेटा आपने MS Excel की शीट पर, तो इस पूरे डेटा को आप किस तरीके स आपने MS Excel के अंदर import कर सकते हैं, यह चीज आपको मैं clear कर देता हूँ, इसके लिए करना क्या है, आपको इसके link को select करना है, और यहाँ से control C करके copy कर लेना है, copy करने के बाद आपको जाना है, सीदे MS Excel के अंदर, MS Excel में आने के बाद आपको जाना है data tab के अंदर, data tab के अंदर आने के बाद आप देखेंगे आपर आपके सामने एक option show होगा from web का इस वाले option पर जैसी आप click करेंगे click करने के बाद आपके सामने एक dialog box open होगा और उस dialog box के अंदर आपको अपना link डालना होगा जो की हमने इंटरेट से copy किया था इस URL को हमने यहाँ पर paste कर दिया है paste करने के इसके बाद हम simply यहाँ पर ok press करेंगे ok press करने के बाद यह थोड़ा सा समय लेगा उसको import करने में तो इसे होने देते हैं इसके बाद आप देखेंगे हमारे सामने एक नया dialog box open हो चुका है navigator का अब इसमें भी थोड़ा सा यह समय लेगा इसको import होने दीजे सभी data को analyze कर रहा रहा है उस सभी data को यहाँ पर collect कर रहा है तो इसको collect करने देते हैं आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर 4 documents open हो चुके हैं सबसे पहले document है document पर अगर हम click करते हैं तो आप देखेंगे हमारे इसके extensions वगएर हमारे सामने represent कर रहा है और उसके बाद हमारे पास tables दी गई हैं तो हम zero table को open करते हैं और उसके दर देखते हैं कौन सा हमारा data है तो यही data हमें चाहिए था इसवाले data को हमें select करना है और यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक option शो होगा load का इस load वाले option पर आपको click कर देना है जैसे आप load वाले option पर click करेंगे तो आपका data जहां भ जिस भी data का आपको map बनाना है उसको copy करके अलग sheet पर paste कर दीजे जैसे कि हमने यहाँ पर कर रखा है हम इसे अटा देते हैं क्योंकि हमने पहले से ही file ली हुई है यहाँ पर आप देखेंगे हमने इस data को यहाँ पर copy किया हुआ है और इसके बाद इस data को आपको क्या करना है simply इस data को आपको select करना है आप यहाँ पर जाकर के control A प्रेस करिए control A प्रेस करते ही आप देखेंगे आपका पूरा का पूरा data यहाँ पर select हो चुका है और इसके बाद आपको जाना insert tab के अंदर और यहाँ पर आपके सामने एक option नज़राएगा 3D map का इस वाले option पर आपको click क कर देना है इस पर click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने italic box open होगा और यहाँ से आपको लेना है new tour पर जैसे आप click करेंगे तो यह थोड़ा सा समय लेगा processing करेगा और उसके बाद आपको एक map बना करके आपके सामने represent कर देगा तो आप देखेंगे हमारा map यहाँ प आपके सामने start हो जाएंगे दिखने और इसके बाद आपको जाना है इस वाले option पर जैसे हम यहाँ पर total case को click करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने layer open हो जाएगी इस layer को आप अपने इसाब से manage कर लीजे इस तरीके से manage करने के बाद यहाँ पर फिल्ट डेम पर click कर इसके बाद जैसी आप यहाँ पर click करेंगे तो इस तरीके से आप graph के थू इसे देख सकते हैं और अगर आप dots पर click करेंगे तो इस तरीके से dot के थू आप इसमें देख सकते हैं किस country में कितने cases यहाँ पर represent हो रहे हैं तोड़ सकते हैं, यहांपर आप यह भी देख सकते हैं, अगर आपने टेटा यहांपर लिया हुआ है, तो वो भी आपके सामने यहांपर रिपर्जेंट कर देगा, उस तरीके से आप इसे देख सकते हैं, इसके अलावा अगर अगर आप अपने country को find करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको find पर click करना होगा फिलाल हम country से दूर चले जाते हैं और इसके बाद हमने यहाँ पर click किया find location पर और यहाँ पर डाल दिया हमने इंडिया जैसे हमने इंडिया डाल करके insert किया तो आप देखेंगे हमें इंडिया वाले location पर लेकर आचुका है यानि आप अपनी country को यहाँ पर find भी कर सकते हैं तो इस तरीके से आप इस data को use कर सकते हैं इस तरीके से आप वर्ड वाइड वाइड की data को analyze कर सकते हैं इसके पात आप देखेंगे यह पर आपके सामने एक और देख सकते हैं तो बहुती कमाल का feature MS Excel ने हमें दिया है इसको use करने के लिए अगर हमारे पास कुछ ऐसी situations हाती है इसमें वर्ड वाइड का data दिखाना हो data को represent करना हो जैसे आज की डेट में coronavirus है coronavirus worldwide web में फैला हुआ है पूरी तरीके से और जहाँ जहाँ पर उसका जितने ज़्यादा cases है उस तरीके से आपके सामने dots शो हो रहे है तो इसका बहुत ही अच्छी तरीके से आप use कर सकते हैं utilize कर सकते हैं बहुत ही बैतरीन function हमें MS Excel ने दिया है sparkline MS Excel का एक बहुत ही बैतरीन function है जिसका use companies अपने data को किसी एक cell के अंदर pie chart के माध्यम से समझाने के लिए use करती है जिस तरह से MIS report तयार की जाती है बिल्कुल उसी तरीके से आप चाहें तो अपने data को analyze कर सकते हैं chart के माध्यम से pie chart के बारे में आपको तो पता ही होगा अगर आपको नहीं पता तो आप हमारी पिछली video देख सकते हैं जिसके अंदर हमने pie chart के बारे में सारी detail दी हुई है अगर आपको वीडियो देखनी है तो आप हमारे link के description में जाकर के वहां से इसे देख सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, हम बात करते हैं आज sparkline के बारे में sparkline का use क्या होता है और sparkline को किस तरीके से use किया जाता है यहाँ पर आप देखेंगे हमने कुछ sales representatives के name लिये हुए है और January से लेकर के July तक के मत की हमने sales ली हुई है और इस sales के अंदर आप देखेंगे अलग-अलग database है, अलग-अलग person ने अलग-अलग sales की है आप यहाँ पर आप देखेंगे हमने January का पूरा database लिया हुआ जिसके बाद जम से आप देखेंगे इस column के अंदर यहाँ पर एक pie chart तेयार है इस sales के अंदर जिस तरीके से भी हम कोई भी changes करेंगे, जैसे हमाल लिज हमने यहाँ दे दिया 56,000 और जैसे हम enterprise करेंगे तो आप देखेंगे हमारा pie chart यहाँ पर change हो चुगा है यह basically हर एक sales का अलग-अलग pie chart हमारे सामने represent कर रहा है जिस हिसाब से हम data को यहाँ पर change करेंगे, उसी हिसाब से हमारा यहाँ पर pie chart change होता, चला जाएगा जिस तरीके से pie chart change होता है उसी तरीके से आप देखेंगे हमने आपर जनवरी का, फर्वरी का, मार्च का, एपरेल का, मई का और जुलाई का डेटाबेस तियार किया हुआ है इस spark line के अंदर आप देखेंगे जो भी database हमारा जनवरी से लेकर के जुलाई तक के बीच में जितनी भी sales हुई है यानि अमन ने जितनी भी sales हुई है उसका जो ratio है देख सकते हैं यहाँ पर increase हो रहा है याँ डिक्रीज हो रहा है जैसा आप चाहें colors को आप अपने इस आप से manage कर सकते हैं तो यह सब कुछ मैं आपको आज बताने बाला हूँ तो बने रही है हमारे साथ अगर आपको हमारा यह video पसंद आए तो हमारे channel को like कीजेगा subscribe कीजेगा और अपने सबी दोस्तों में share जरूर कीजेगा तो चलिए इस video को शुरू करते हैं वी शुरू करने के लिए आप देखेंगे sheet उपर हमने एक blank database आपके लिया हुआ है आपको समझाने के लिए कि आप sparkline का किस तरीके से use कर सकते हैं आपको करना है तो सबसे पहले हम लोग January का data देखते हैं कि January की sparkline किस तरीके से हमने ओपर की तरफ जो create की थी वो किस तरीके से आप create कर सकते हैं तो इसके लिए आपको January के उपर click करना है याँ पर आपको अपने cell की height को increase कर लेना है और increase करने के बाद आप यहाँ पर click कर लीजिए click करने के बाद आपको जाना है insert tab के अंदर और insert tab के अंदर आप देखेंगे आपके सामने एक option show होगा column sparkline का इस column sparkline पर जैसे आप click करेंगे तो click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने एक dialog box open होगा इस dialog box के अंदर आपको करना है क्या है यहाँ पर आप देखेंगे data range आप से माग रहा है तो data range हमारी है कौन सी तो हमारा जो data है वो data हमारा यह है तो हम पूरी data की range यहाँ से ले लेंगे और इसके बाद simply हम यहाँ पर ok press करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो pie chart था वो यहाँ पर represent हो चुका है इसके बाद आप देखेंगे आप डिफरेंट types के style दिये हुए है इस style में आप कोई भी style select कर सकते हैं जो भी style आपको पसंद आता है वो style यहाँ पर change कर सकते हैं और इसके बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने एक option शोग होगा, marker, color का, तो marker color पे click करिए, आप यहाँ पर देखें, high point पर आप क्या color देना चाहते हैं, तो high point पर माल लिजे हम देना चाहते हैं, black color, और इसके बाद इसके उपर यह एक option है, low point का, तो low point के अंदर हम देना चाहते हैं, red color, और इसके बाद हमने इसको set कर लेना है, set करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको इस pie chart को select करके रखना है, select करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर high point और low point, जब भी आप इस पर tick करेंगे, तो आपका इस data यहाँ पर represent हो जाएगा तो low point में आप देखेंगे, बहुत ही कम है, यहाँ अगर ध्यान से देखेंगे आप, तो आपको दिखाई देगा, low point यहाँ red color में show हो रहा है, अगर यहाँ पर हम किसी data को low point कर देते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर three type कर दिया, और three type करने के बाद मैंने enterprise किया, enterprise करने के बाद fulfill हो चुका है, इसके बाद हम बात करते हैं, spark line की, spark line आप किस तरीके से create कर सकते हैं, तो spark line के लिए आपको क्या करना है, इसको सबसे पहले spark line वाले option पर आपको click करना है, click करने के बाद insert tab में जाना है, insert tab के अंदर जाने के बाद, यहाँ पर आप देखेंगे line का एक option है, य आपको यहाँ से data की range लेनी है, तो data की हम लोग यहाँ से range ले लेते हैं, range लेने के बाद आपको simply ok press करना है, ok press करने के बाद आप देखेंगे, आपको यहाँ आपर line chart create हो चुका है, इसके बाद आप देखेंगे, आपको different types के आपको आपके सामने thin जी गई है, आप उसको use कर सकते हैं, इसके अलावा इसके size को अगर आप increase करना चाहें, यानि इसको थोड़ा सा bold करना चाहें, तो इसको bold करने के लिए आपको जाना है spark line color पे, spark line color पे जैसे आप click करेंगे, तो आप देखेंगे, आपको जो भी line select करनी है, वो line यहाँ पे select कर सकते हैं, आप देखें इसके color को अगर आप यहाँ से manage करना चाहते हैं, यानि marker पे जा करके high point या low point के color को manage करना चाहते हैं, तो यहाँ से click करके आप low point या high point के color को manage कर सकते हैं, तो मालेज जी हम यहाँ पे red ले ले लेते हैं, high point के लिए, और इसके बाद हम low point के लिए यहाँ पर ले लेते हैं black, ब्लैक लेने के बाद हम यहाँ पर simply ok प्रेस करेंगे, ok प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको low point और high point को manage करना है, तो इस तरीके से आप कर सकते हैं, first point को भी manage कर सकते हैं, last point को भी manage कर सकते हैं, और negative point को भी आप यहाँ पर easily manage कर सकते हैं, बिल्कुल इसी तरीके से आप यहा यहाँ पर नीचे की तरफ ट्रैक करिए और Ctrl D दबा दीजे, Ctrl D दबाते ही आप देखेंगे आपकी जो sparkline थी वो यहाँ पर easily manage हो चुकी है, और इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर column sparkline की, column sparkline आपका किसले use किया जाता है, तो column में मैंने आपको बता दिया, सेम इसी तरीके से जैसे मैंने उपर column का use किया था, उसी तरीके से आप यहाँ पर column के अंदर एक sparkline कर सकते हैं, एक चोटा सा चार्ड कर सकते हैं आपने January से लेकर July तक के sales की data के लिए, तो इसको भी मैं आपको करके दिखाता हूँ, आपको यहाँ column sparkline पर simply click करना है, click करने के बाद करने के बाद आप देखेंगे, आपका column sparkline यहाँ पर represent हो जाएगा, इसको नीचे की तरफ आपको track करना है, control D press कर देना है, control D press करते ही, आपका data यहाँ पर manage हो जाएगा, इसके बाद यहाँ पर same उसी तरीके से आप यहाँ पर style चेंज कर सकते हैं, इसके colors को change कर सकते हैं, और यहाँ पर high point और low point को manage कर सकते हैं, जैसे मैं नीचे high point को यहाँ पर दे दिया red color, और इसके बाद अगर low point को मुझे manage करना है, तो low point को मैं दे देता हूँ, और इसके बाद मैं इसको manage कर सकता हूँ, तो black color में जो हमारा data आ रहा है, वो हमारा low point है, और red color में जो हमारा data तो इस तरीके से आप यहां से data को manage भी कर सकते हैं, अपने हिसाब से data को यहां से change भी कर सकते हैं, colors को आप अपने हिसाब से manage कर सकते हैं, इसके बाद हम लोग बात करेंगे wind loss spark line का, अब इसका use किस तरीके से किया जाता है, simply आपको cell पर click करना है, उसी तरीके से, और इस वाले नीचे तक ला करके, और control D press कर सकते हैं, control D press करते हैं, आपकी यहां पर जो spark line थी, वो यहां पर represent हो चुकी है, और इसको भी आप अपने हिसाब से colors के through manage कर सकते हैं, तो इसको आपको select करके रखना होगा, spark line टूर पर जाना होगा, और यहां से आपको जाना होगा marker color पे, यह आपर high point को manage करने के लिए, माली जे हम लोग red को लेते हैं, यह high point है हमारा, और अगर low point को manage करना है, तो यहां से हम लोग ले लेते हैं, माली जे, green color ले लिया हमने low point, और इस तरीके से आप अपने spark line को manage कर सकते हैं, high point, low point के हिसाब से, और भी options दिये हुए हैं, अगर आप first point manage करना चाहते हैं, last point manage करना चाहते हैं, negative point manage करना चाहते हैं, तो उसका color भी आप यहां पर easily अपने हिसाब से manage कर सकते हैं, तो दोस्तों यही था हमारा spark line का chapter, अगर आप MS Excel के 2019 version में, जो एक upgrade आया है, filter का, और filter में आप देखेंगे, दो option है हमारे सामने, एक slicer का, और एक timeline क दोनों ही option बड़े कमाल की option है, यह basically 2013 से उपर के version में ही आपको दिखाई देंगे, और इन दोनों का use, companies अपने बड़े से बड़े data को analyze करने के लिए करती है, तो यहां पर आप देखेंगे, example के लिए हमने यहां पर एक data लिया हुआ है, जिसके हमने तीन slicer add किये हुए है, तो सबसे पहले मैं आपको slicer का use दिखा देता हूँ कि slicer कि किस तरीके से काम करता है, यहां पर आप देखेंगे हमारे पास कुछ salesman के नाम है, उनकी countries के name है, उनके items के name है और उनकी category है, यहां पर आप देखेंगे उसकी quantity, price और total price है, हम इसको filter करना चाते हैं, कितने तरीक मुझे इस पूरे data में से सिर्फ और इंडिया का ही data देखना है, तो जैसी मैं इंडिया पर click करूँगा, आप देखेंगे सिर्फ इंडिया का ही data मेरे सामने represent होगा, और इसके जो price list है, जो quantity है, और total price list है, आप देखेंगे दोनों यहां पर show हो चुकी है, यानि कि अगर आ आप इंडिया के अंदर आप देखना चाहते हैं सिर्फ laptop को, तो जैसी आप laptop पे click करेंगे तो आपका laptop का data यहां पर represent हो जाएगा, basically हमने बहुत ही छोटा data लिया है, आपको समझाने के लिए अगर आपके पास बहुत ही बड़ा data होगा, तो आप बड़े ही आसानी से अपन अपनर में एक चोटा सा option है, इस वाले option पे जैसे आप click करेंगे तो आपका data वापस से clear हो जाएगा, इस तरीके से अपने data को आप clear कर सकते हैं, इसी तरीके से अगर आप देखना चाहते है, जैसे आप laptop का data आपके सामने represent हो जाएगा, जैसी तरीके से अगर आप आप को य और केटिगरी भी एड़ करना चाहते हैं, माले ये लेपटॉप के साथ साथ आपको हाटिस भी देखना है, तो आप कंट्रोल की, अपने कीबोड से प्रेस करके रेकिए और हाटिस पर क्लिक कर दीजिए, जैसे आप हाटिस पर क्लिक करेंगे, यह दोनों ही दोने डेटा आप यहां से अटाएंगे, तो आप देखेंगे, इसर का जो भी डेटा था, यहां पर रेप्रेसेंट हो चुका है, तो इसको आप किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं, इस शीट को किस तरीके से आप बना सकते हैं, मैं आज आपको बो ही बताने वाला हूँ, दूसरा option आप देख और यहां पर हमने total price लिया हुआ है, total price के अगर मैं आपर date के according फिल्टर करना चाहूँ, तो आप यहां पर देखेंगे, जैसे मैं जिस date पर क्लिक करूँगा, उस date का यहां पर data रेपर्जेंट हो जाएगा, चैसे हमारी 2020 की हो, यह सेल 2021 की हो, हमारे पास वो data यहां पर तो चलिए, वीडियो को शुरू करते हैं, यहां पर आप देखेंगे, हमने practical के लिए आपके पास पहले से blank data लिया हुआ है, बिल्कुल simple data लिया हुआ है, वही data हमने simple यहां पर type किया हुआ है, अब इस data पर हम लोग क्या करेंगे, slicer का use करके देखेंगे, तो यहां पर एक option है, आपका my table has header, तो इस वाले option पर आपका tick mark होना चाहिए, और उसके बाद simply आपको यहां पर ok कर देना है, जैसे आप इसे ok प्रेस करेंगे, आप देखेंगे, आपका data था हो यहां पर convert हो चुका है, table के अंदर, और अब हमें use करना होगा slicer का, तो यहां पर आप दे सकते हैं, तो फिलाल हम यहां पर slicer को insert करते हैं, insert करने के बाद आप देखेंगे, आप किस-किस category का, किस-किस चीज़ का slicer लेना चाहते हैं, तो माली जी हमने एक salesman का लिया है, यहां से हमने एक country का लिया है, और एक हमने यहां पर category का लिया है, और simple जैसे हम यहां पर ok प् represent हो चुका है, तो यहां पर आप देखेंगे country के according, अगर आपको यहां पर data को filter कराना है, तो यहां पर click करेंगे, तो वो data आपका यहां पर filter हो चुका है, control key के साथ अगर आप किसी और country को select करेंगे, तो वो data भी यहां पर represent हो चुका है, इसी तरीके से अगर यहां पर आप इसको filter कर सकते हैं और इसके बाद यहाँ पर आप total quantity, total price किस तरीके से देख सकते हैं जिस भी item का आप filter करेंगे, उस item का total price और total quantities किस तरीके से आप manage कर सकते हैं उसके लिए आपको यहाँ पर formula यूज करना पड़ेगा, subtotal का, तो subtotal के लिए आपको क्या करना है आपका यहाँ पर 9 number represent हो जाएगा या तो आप simply यहाँ पर 9 यूज कर सकते हैं 9 यूज करने के बाद आपको कॉमा लगाना है, कॉमा लगाने के बाद आपको range लेनी है अपनी quantities की, तो यहाँ पर हम ले लेंगे quantity की पूरी range इस तरीके से और इसके बाद simply bracket को close करेंगे और enter प्रेस करतेंगे enter प्रेस करने के बाद आप देखेंगे आपका total quantities यहाँ पर show हो चुकी है, इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर total price निकालना चाहें तो सेम वही formula फिट से यूज करेंगे जो call to sub total का, sub total लेने के बाद यहाँ पर tab यूज करेंगे, tab यूज करने के बाद हमें भी यह total price का total ही चाहिए, तो यहाँ पर आप देखेंगे total के लिए nine number है, तो यहाँ पर click करके आप tab यूज कर सकते हैं, tab यूज करते ही nine number अपने आप represent हो जाएगा, इसके बाद comma का use करेंगे, और उसके बाद इसके जितना भी data है, उसको select कर लेंगे, इसको select करने के बाद, इसको select करने के बाद, आपको bracket को close करना होगा, और simply enter, press करना होगा, तो आप देखेंगे, जिस भी हिसाब से यहाँ पर हम filter करेंगे, जैसे मालीजर ने इंडिया को select किया, तो इ different type से आप slicer का use कर सकते हैं, बड़े से बड़े data को आप इसी तरीके से analyze कर सकते हैं, तो यह तो था slicer का use, आप इसके बाद हम बात करेंगे यहाँ से timeline का use, कि आप किसी data के अंदर timeline का किस तरीके से use कर सकते हैं, तो आप देखेंगे, same वही data हमने यहाँ पर भी लिया हुआ बिना pivot table के आप data को analyze नहीं कर सकते हैं यानि timeline का use नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए हम पूरी data को एक बार select करेंगे और यहां से insert tab के अंदर जाते हुए हम यहां पर pivot table पर click करेंगे और यहां पर new worksheet को लेते हुए हम यहां पर ok press करेंगे, ok press करते ही अब यहां पर आप अपने filter लगा सकते हैं और इसके बाद हम यहां पर simply country पर click करते हैं यहां से हम item name पर click करते हैं और यहां से हम लोग ले लेते हैं total price, total price पर click करने के बाद आप देखेंगे इंडिया के अंदर laptop पर mobile है जिसका item यहां पर आपके सामने total price यहां पर show हो रहा है यहां इसी तरीके से Japan के यहां पर हमने पर पाइवर टेबल कर लिया है यदि आपको पाइवर टेबल मनाना नहीं आता तो आप हमारी पिछली वीडियो देख सकते हैं मैं लिंक को description में डाल दूँगा वहां से वो वीडियो देख सकते हैं मैंने पाइवर टेबल को कई example के थू एक्स्प्रें किया ह वहां से आप पाइवर टेबल देख सकते हैं किस तरीके से पाइवर टेबल क्रीट की जाती है इस वीडियो में सिर्फ बात करेंगे timeline की तो यहां पर हमने data को यहां पर represent करा लिया है इसके बाद हम simply insert tab में जाकर के यहां पर हमें option select करना होगा timeline का timeline को जैसी हम select करेंगे तो आप देखेंगे यहां पर उसके सभी headers नहीं आए बलकि सिर्फ date show हो चुकी है तो यहां पर date को लेते हुग हम simply यहां पर ok press करेंगे तो ok press करते ही आप देखेंगे यहां पर हमारे सामने उसकी timeline show हो चुकी है तो इससे आप अपने हिसाब से manage कर सकते हैं बड़ा या चोटा क कर रहा है और इसी तरीके से अगर आगे देखना चाहते हैं तो आगे का भी आपका data represent कर रहा है December November का और यह तो था सिर्क मंत का इसको फिल्टर कर सकते हैं quarterly filter कर सकते हैं monthly filter कर सकते हैं days wise filter करना चाहें days wise filter कर सकते हैं इसके बाद अगर आप year wise करना चाहें तो year wise भी कर सकते हैं तो यहाँ पर year को select करते हैं तो आप देखेंगे 2020 और 2021 का data यहाँ पर represent हो चुका है year wise अगर आप मन्त wise लेंगे तो month wise आपका 2020 का और 2021 का यहाँ पर data represent हो चुका है January से लेकर के आपका December तक उसी तरीके से यहाँ फर्वरी, April, May जिस तरीके से आप data को filter करना चाहें उस तरीके से आप timeline के through data को easily filter कर सकते हैं तो यह भी आप SXL का एक बहुत ही पहतरीन feature था इसके बाद आप देखेंगे यह इसके सामने बहुत सारे time line के style दिये गए हैं इसमें से अगर आप को style चूज करना चाहें तो यहाँ से आप style को चूज कर सकते हैं scroll bar को timeline level को अपने हिसाफ से आप यहाँ पे manage कर सकते हैं bring to front send to back के options data को आगया feature देने के लिए use किया जाता है तो different type से आप अपने data को manage कर सकते हैं different type से अपने data को analyze कर सकते हैं slicer और timeline की मदद से तो दोस्तों यही था हमारा chapter slicer और timeline का अगर insert tab के अंदर आप देखेंगे आपके पास एक option है link का जिसका use किया जाता है किसी sheet को किसी sheet से link करने के लिए या किसी file को किसी file के साथ link करने के लिए या किसी excel के file को web page के साथ link करने के लिए या फिर किसी smart art या shapes को एक hyperlink के साथ जोडने के लिए और या फिर किसी text को किसी email से add करने के लिए different type से आप इस link का use कर सकते हैं, मैं आपको 5 तरीके से बताऊँगा, कि आप hyperlink का किस तरीके से use कर सकते हैं, तो वने रही है हमारे साथ, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए, तो चैनल को like कीजेगा, subscribe कीजेगा, और अपने सभी दोस्तों में share जरूर कीजेगा, तो चलिए वीडियो को start करते हैं, तो सबसे पहले हम लोग सीखेंगे, कि आप किसी sheet को दूसरी sheet से किस तरीके से link कर सकते हैं, कुछ company'ा ऐसी होती हैं, जिनके पास बहुत बड़ा database होता है, और अलग-अलग sheet पर उनका data होता है, अगर वो उन sheets का एक index बना लें, और index बनाने के बाद वो one by one उस sheet तक पहुँच सकते हैं, तो वो आप किस तरीके से कर सकते हैं, पहले वो clear करते हैं, तो यहाँ पर हम सीखेंगे, कि आप किसी sheet को किसी sheet के साथ किस तरीके से link कर सकते हैं, तो सबसे पहले आप देखेंगे, यहाँ पर हमने sheets के नाम दिये हुए हैं, और वही sheets हमारे अलग-अलग database में present हैं, अब हम यह चाहते हैं कि जब भी हम slicer पर click करें, तो slicer का जो data है, वो हमारे सामने यहाँ पर show हो जाना चाहिए, और जब भी हम यहाँ पर private table पर click करें, तो हमारी private table का data है, वो यहाँ पर हमारे सामने show हो जाना चाहिए, तो इसको किस तरीके से कर सकते हैं, इसको करने के लिए आपको select करना होगा वो text, जिस text के उपर आप link लगाना चाहते हैं, उसको select करने के बाद आपको जाना है insert tab के अंदर, insert tab के अंदर जाने के बाद आप देखेंगे, आपके सामने का option आजाएगा, यहाँ पर link का, इस link वाले option पर जैसे आप click करेंगे, यहाँ पर click करने के बाद आपको जाना होगा, second number option पर यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सामने लिखा हुआ है place in this document, यानि हम जो hyperlink लगाना चाहते हैं, वो same इसी document के अंदर लगाना चाहते हैं, तो यहाँ पर slicer को आप slicer के साथ जोड़ दीजे, यानि यहाँ पर आप select कर लिजे slicer को, यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने cell का reference है, यानि किस cell पर आप jump करना चाहते हैं, और यहाँ पर आप देखेंगे text का display है, यानि कि क्या नाम यहाँ पर represent होगा, इसके बाद जैसे आप यहाँ पर slicer को slack करके, इसके बाद आप देखेंगे आपका यहाँ पर link लग चुका है, जैसे आप slicer पर click करेंगे, तो आप देखेंगे slicer का paste था, आपके सामने open हो चुका है, इसके बाद आप देखेंगे, यहाँ पर हमारा cell address दिया था, हमने A1, तो A1 पर हमारा cursor यहाँ पर show हो चुका है, इसी तरीके से और भी links आप create कर सकते हैं, जैसे मालीजी हमने pivot table पर right click किया, right click करने के बाद आप जा सकते हैं सीदे link वाले option पर, तो यहाँ से भी आप link लगा सकते हैं, इस पर click करिए, इस पर click करने के बाद यहाँ से आप pivot table को select करिए, और यहाँ पर हम cell address चेंज कर देते हैं, यहाँ पर हम cell address देते हैं A10, तो A10 देने के बाद होगा क्या, हमारा जो cursor होगा वो directly A10 पर jump कर जाएगा, तो यहाँ पर select करके जैसे हम इसे ok press करेंगे, और इस पर टेबल पर जैसे हम click करेंगे, तो आप देखेंगे हमारा A10 के उपर यहाँ पर cursor jump कर चुका है, यानि जिस भी cell का address हम इस hyperlink के अंदर provide करेंगे, यह directly हमें उसी cell address पर ले जाकर के jump करा देगा, इसी तरीके से आप practical sheet का link कर सकते हैं, तो timeline को select करके place in this document, timeline यहाँ पर cell address देना है, तो cell address चेंज कर सकते हैं, अगर आप text का display चेंज करना चाते हैं, text का नाम चेंज करना चाते हैं, तो आप यहाँ से text का नाम चेंज कर सकते हैं, और यहाँ आप सिंपली timeline को select करके ok press करिए, प्रेस करने के बाद यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो उस वाले sheet पर आप jump कर जाएंगे तो यह तो था हमारा कि आप किसी hyperlink को एक sheet के साथ कैसे जोड सकते हैं इसके बाद जो हम next option use करेंगे वो use करेंगे किसी hyperlink को किसी text file के साथ कैसे जोडा जा सकता है तो यहाँ पर हमने एक text लिखा हुआ है YouTube के नाम से इसके ओपर हमें right click करना है और यहाँ से चले जाना है link वाले option पर link option पर जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने सबसे पहला option होगा यहाँ पर सबसे पहला option होगा existing file और web page इस पर जैसे आप click करेंगे इस पर click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर file शो हो गई आप किसी file को folder को भी आप इसके साथ attach कर सकते हैं माल लीजे आपके पास कोई excel की दूसरी file है और उस file को आप इस word के साथ link करना चाहते हैं यहाँ से आप इसे select कर सकते हैं फिलाल हम यहाँ पर एक image को select करेंगे याईनी एग JPG file है हमारी YouTube का banner है हम उस banner को यहाँ पर select करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे banner का जो नाम है वो 555 के नाम से यहाँ पर आपके सामने show हो रहा है, इस वाली file को हम यहां से select करेंगे, इसको select करने के बाद simply हम यहां पर ok press करेंगे ok press करने के बाद आप देखेंगे, यहां पर आपके सामने youtube पर link लग चुका है, जैसे हम इस वाली option पर click करेंगे और click करते ही आप देखेंगे, हमारी जो file थी वो यहाँ पर open हो चुक है तो यानि हमने जो link लगाया था image के उपर हमारे banner के उपर वो banner हमारा open हो चुक है तो इस तरीके से आप कोई file, folder आप link कर सकते हैं किसी भी एक file के साथ दूसरी file को इसके बाद का जो हमारा next option है वो है hyperlink to web page यानि हम किसी web page को किसी hyperlink के साथ कैसे जोड सकते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है मालीजे यहाँ पर हमने google.com एक text लिखा हुआ है इस वाले text की ओपर हमें right click करना है यहाँ से चले जाना है link वाले option पर link option पर जैसे हम click करेंगे तो हमारे सामने यह dialogue box open हो जाएगा और इसके अंदर हमें select करना होगा सबसे पहला option existing file और web page और यहाँ पर आपको अपना address देना होगा जिस URL के साथ आप इसको add करना चाहते हैं तो यहाँ लीजे हम यहाँ पर दे देते हैं http.google.co.in तो .co.in बेसिकली इंडिया में सबसे ज़ादा use होने वाला domain है तो हम इसको select करेंगे और यहाँ पर simply ok press कर देंगे ok press करने के बाद आप देखेंगे हमारा google.com यहाँ पर show हो चुका है याँ इसके उपर link create हो चुका है google.com के उपर जैसे हम यहाँ पर click करेंगे click करते ही आप देखेंगे हमारा जो web browser था वो यहाँ पर open हो जाएगा और internet अगर हमारा connect होगा तो यह directly google का web page आपके सामने represent कर देगा तो यहाँ पर आप देखेंगे web page हमारा यहाँ पर open हो चुका है इसे हम यहाँ से cut कर देते हैं cut करने के बाद next जो हमारा option है वो है drag करने के बाद अगर आप इसके ओपर link लगाना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसके theme वगरा को change कर सकते हैं आप अपने यहाँ साब से इसको button में convert कर सकते हैं और अब आप यह चाहते हैं कि जब भी आप इस वाली shape पर click करें तो click करते ही आप जिस भी file को इसके साथ attach करना चाहते हैं वो open हो जाए तो इसके लिए इसके ओपर आपको right click करना होगा right click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने link का एक option यहाँ पर show हो जाएगा आपको link वाले option पर click करना है Link option पर click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने वही dialogue box फिर से open हो जाएगा और इसको आप किस file के साथ add करना चाहते हैं किस file के साथ जोड़ना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर select कर सकते हैं जैसे माल लीजे हमने यहाँ पर select किया है आप देखेंगे आपकी जो file थी को यहाँ पर represent हो चुकी है आप देखें हमने जो file attach की थी 10 importance formula वो file यहाँ पर open हो चुकी है तो इस तरीके से आप किसी smart art को या किसी shape को को hyperlink के साथ जोड़ सकते हैं इसके बाद का जो हमारा next option है वो है hyperlink to text to email यानि आप किसी text को email के साथ किस तरीके से जोड़ सकते हैं तो यहाँ पर हम ले लेते हैं जैसे मालीजे हमने लिख दिया excel info tag excel info tag लिखने के बाद हमने इसको select किया इसके ओपर right click किया और यहाँ पर ले लिए हमने link का option और सबसे नीचे वाले option पर अगर आप जाएंगे email address पर तो यहाँ पर आप select करके अपनी email id डाल सकते हैं तो यहाँ पर हम कोई भी randomly email id डाल देते हैं email id डालने के बाद यहाँ पर आप subject लेख सकते हैं करना होगा यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने Gmail, Outlook, Yahoo यह सारे के सारे email id यहाँ पर show हो जाएंगी यह सारे के सारे server आपके सामने यहाँ पर show हो जाएंगे जिसमे email id को आप यहाँ पर login करना चाहते हैं उसको यहाँ पर select करना होगा select करने के बाद आप अपनी ID को यहाँ पर login कर सकते हैं directly आप उस word पर click करते ही आप अपनी email ID पर पहुँच जाएंगे तो इस तरीके से आप इसका link का use कर सकते हैं hyperlink का use कर सकते हैं और इसके बाद मैं आपको एक और hyperlink के बारे में बता देता हूँ और यहाँ पर जैसे हम type कर लेते हैं विनोट और विनोट नाम से मैं कुछी file को create करना चाहता हूँ तो इसके उपर right click करेंगे यहाँ से चले जाएंगे link वाले option पर link option पर जाने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक और option आएगा create new documents का तो यहाँ पर आप जाहें तो अपने documents को create कर सकते हैं यहाँ पर आपको अपनी file का नाम देना होगा जैसे यहाँ पर हमने दिया हुआ है d drive d drive के हमने location यहाँ पर save की हुई है यहाँ पर जैसे हम किसी file का नाम देंगे जैसे मालिचे हमने दे दिया excel infotech 2021 और इसके बाद यहाँ से अगर आप अपनी file के पाथ को change करना चाहते हैं तो यहाँ से click करके आप अपनी file के पाथ को यहाँ से change कर सकते हैं d drive या e drive जो भी देना चाहें वो यहाँ से दे सकते हैं हम तिलाल इसको यही रहने देते हैं और इसके नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने एक और ओप्शन है, Ben to edit, edit the new document letter, यानि आप अपने document को बात में edit करना चाहते हैं, जो भी आप यहाँ पर file create कर रहे हैं, और दूसरा option है आपका edit the new document now, यानि जैसे ही आप इसको now पर click करके ok press करेंगे, तो आपकी वो file यहाँ पर directly open हो जाएगी, और अगर आप इसे letter को select करके यहाँ पर ok press करते हैं, तो आप जब भी इस पर click करेंगे, तो आपकी file यहाँ पर represent हो जाएगी, तो आप देखेंगे Excel Infotech के नाम से, यहाँ पर file represent हो चुकी है, Excel Infotech 2021 के नाम से file यहाँ पर बन चुकी है, अब यह file हमारी save कहा थी, यह file हमारी D-Drive के अंदर save थी, तो चलिए हम D-Drive को check कर लेते हैं, यहाँ से चले गए हम लोग My Computer के अंदर, My Computer में जाने के बाद, यहाँ से हम लोग open करते हैं D-Drive को, D-Drive को जैसे हमने open किया, यहाँ से आपकी फाइल यहाँ पर represent हो जाएगी, तो इस तरीके से आप different type से hyperlink का use कर सकते हैं, इस text menu के अंदर जितने भी option हम एक करके सभी का use समझेंगे, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं text box की, text box पर जैसे हम click करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने एक arrow बनके आ जाएगा, इस arrow से हम box को draw कर सकते हैं, और draw करने के बाद इस box में जो भी लिखना चाहें वो हम इसके अंदर लिख सकते हैं, इसके अराबा इसके ओपर आप formatting का भी use कर सकते हैं, इसके ओपर आकर के double click करेंगे, जब आप इस corner पर आएंगे, जैसी आप इस पर double click करते हैं, तो double click करने के बाद आप देखेंगे, आपके सामने यहाप drawing tool का एक option शो होगा, इस option पर जैसी आप click करेंगे, तो different type के आपके सामने formats आपके सामने show हो जाएंगे, इन सभी options के बारे में मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूँ, अगर आपको इन सभी चीजों के बारे में detail में जानना है, तो मैं link को description में डाल दूँगा, बहां से इसे देख सकते हैं, इसके बाद का हमारा जो next option है, वो है header and footer, header and footer पर हम click करने से पहले एक data ले ले लेते हैं, जैसे माल लिजिए हमने sheet 1 पर कुछ data लिया हुआ है, इस data को लेने के बाद हम यहाँ पर text box में चले जाते हैं, यहाँ से header and footer को select करते हैं, और अब आप देखेंगे आपर हमारे सामने header and footer यहाँ पर show up हो गया, करने के बाद header and footer पर click किया, footer पर चले गए और यहाँ पर हमने location शो करा दी, इस file की कि हमारी location है, यानि कि हमारी file हो किस जगा पर save हो रही है, तो आप देखेंगे यहाँ पर उसकी location हमारे सामने show up हो चुकी है, इसी तरीके से आप page number को show करा सकते हैं, या इसके अलावा और भी बहुत सारे options हैं, जैसे page numbers, यहाँ पर आप चाहिए तो page number को show करा सकते हैं, जैसे आप पर page number पर click किया, तो आप देखेंगे page number आ गया, corner में, इसी तरीके से अगर आप current date show कराना चाहते हैं, इसको अटा करके, तो यहाँ से अटा करके, इसको current date ले लिजिए, जैसे आप बाहर click करेंगे, तो current date आपके सामने show up हो जाएगी, इसके अलावा अगर आप current time show कराना चाहते हैं, तो देखेंगे आप current time आपके सामने show up हो गया, इसके अलावा आप file का path show कराना चाहते हैं, तो आप देखेंगे आपके file की location यहाँ पर show हो गई, तो different types के आपके सामने options दिये गए हैं, जैसे आप यहाँ पर option है, आपका file name, इस पर जैसे आप click करेंगे, तो file name आपका show हो गया, आप कहीं से भी picture को pick कर सकते हैं, विंक drive से pick कर सकते हैं, या फिर अपने computer से pick कर सकते हैं, आप personal drive से यहाँ पर इसे browse कर सकते हैं, तो जहां से भी आप picture को show कराना चाहें, यहाँ पर आप देखेंगे आपके picture भी show हो जाएगी, और इसी तरीके से अग go to footer पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे अब सीटे footer पर चले जाएंगे go to header पर click करेंगे तो directly header पर आ जाएंगे different type से आप header और footer का use कर सकते हैं यहांसे आप scaling का भी use कर सकते हैं अपने options को scaling में adjust कर सकते हैं पर आप देखेंगे हमारा जो header and footer है वो scale के हिसाब से adjust हो रहा है difference हमारे सामने represent हो रहा है difference old event हमारे सामने represent हो रहा है तो different type से इस option को आप manage कर सकते हैं इसके बाद का जो हमारा next option है वो है word art word art पे click करके different type से आप किसी भी text को यहां से select कर सकते हैं और यहां पर आप अपने जो भी लिखना चाहें जैसे मैं लिख दिता हूँ यहां पर excel info tag और इसको आप अपने हिसाब से manage कर सकते हैं इसके font को change कर सकते हैं इसके style को change कर सकते हैं इसके border को change कर सकते हैं इसके अंदर color fill कर सकते हैं यहां से आप चाहे तो इसके style को फिर से change कर सकते है कुर कर सकते हैं पैटरण करSकते हैं पीच्छर करसकते हैं को एक heading के तौर पर manage कर सकते हैं इसके बाद का जो हमारा next topic है वो है हमारा signature line का आप यहाँ पर click करके Microsoft Office signature line पर जैसी आप click करेंगे तो यहाँ पर आपके साने तीन option show होंगे जिसमें सबसे पहला option आपका suggestion signature for example john यानि कि यहाँ पर आप अपने person का नाम देंगे जिसके नाम का आप signature तयार करना चाहरे हैं तो यहाँ पर हम दे देते हैं जैसे विनोत कुमार के नाम से हम लोग signature तयार करना चाहरे हैं और यहाँ पर हम suggestion दे देते हैं जैसे हमने दे दिया manager और यहाँ पर अगर अपनी email id फिल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं जैसे हम यहाँ पर randomly कोई भी email id ले ले लेते हैं और उसके बाद जैसे हम यहाँ पर ok press करेंगे तो आप देखेंगे आपका x नाम का simple यहाँ पर तयार हो चुका है इसका use mostly आप letterhead पर कर सकते हैं तो इसी तरीके से आप signature line का use कर सकते हैं और इसके बाद का जो हमारा next topic है वो है हमारा object object का मतलब होता है कि एक application के अंदर आप दूसरी application किस तरीके से open कर सकते हैं जैसे हमाल लीजे हम लोग यहाँ चले जाते हैं object के ऊपर object पर जैसे हम click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने एक option हैगा bitmap image का bitmap image को जैसे आप select करेंगे और यहाँ पर ok press करेंगे त फिर से इसके ओपर double click करना होगा आपको double click करते ही आप इसके अंदर फिर से editing कर सकते हैं जैसे आप इसे cut करेंगे तो आपका data था वो आपका Excel में यहाँ पर represent हो जाएगा अब यह equation symbols का use किस तरीके से किया जाता है मैं आज आपको वो clear करने वाला हूँ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो चैनल को like कीजेगा subscribe कीजेगा और अपने सभी दोस्तों में share जरूर कीजेगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहला option आप देखेंगे हमारे सामने equations का है equations पर जैसे हम click करेंगे तो हमारे सामने different types के equations यहाँ पर show हो जाएंगे इसमे हमारे सामने drawing tool का एक option है जिस पर click करके आप यहां से इसके अंदर फॉर्मेटिंग कर सकते है equations को highlight कर सकते हैं आप अपने हिसाब से तो इसमें से कोई भी equation का color यहाँ पर choose कर सकते है इसको use कर सकते है अपने हिसाब से और इसके बाद आप देखेंगे जैसे हम equations पर click करेंगे तो एक और toolbar हमारे सामने open हो जाएगा equations tools का हम जैसे equation tool पर click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर different types के equations हैं यहाँ से भी आप अपने equations को change कर सकते हैं या फिर इसको represent करा सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे हमारे सामने एक और option represent हो रहा है जिसका नाम है ink equation तरीके से और जैसे हमने symbol को create के हाप देखेंगे यहां पर हमारा symbol यहाँ पर insert हो चुका है इसको simply click करके जैसे हम यहाँ पर insert करेंगे इसके बाद आप check box पर double click करेंए और यहाँ पर अगर आप कुछ लिखना चाहें तो अपने हिसाब से आप जो भी लिखना चाहें यापर लिख सकते हैं तो इस तरीके से आप symbols का use कर सकते हैं different types के symbols अगर आप चाहें तो यहाँ पर equations के अंदर से represent करा सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे हमारा जो next option है वो है professional professional अभी आपके सामने जो format नज़र आ रहा है यह professional format है जैसे आप liners पर click करेंगे तो आप देखेंगे आपका liner में आपका format यहाँ पर show up हो चुका है अगर आप इस liner format को normal text में convert करना चाहते हैं तो इस पर जैसे click करेंगे तो यह normal text में आपका convert हो जाएगा तो mostly हम लोग इसे professional format के अंदर ही रखते हैं और इसके बाद इसका हम use कर सकते हैं तो different types आप equations और symbols का use कर सकते हैं अगर इसके अलावा यहाँ पर आप कुछ और insert करना चाहें या किसी और taxis symbol को insert करना चाहें तो यहाँ से आप देखेंगे आपके सामने different types के symbols हैं इसमें से कोई भी symbol आप easily यहाँ से insert कर सकते हैं जैसे हम यहाँ पर कोई भी symbol यहाँ से use कर लेते हैं जैसे हमने इस symbol पर click किया आप देखेंगे वो symbol हमारा यहाँ पर represent हो चुका है तो इस तरीके से आप symbols का use कर सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे functions different type के आपके सामने functions है आप function का भी use कर सकते हैं जैसे हम यहाँ पर common function का use करेंगे जैसे हमने common function लिया यहाँ पर आप देखेंगे आपका common function show हो गया यहाँ पर आप कोई भी value देना चाहें तो आप easily यहाँ फर value edit कर सकते हैं इसी तरीके सब radical का यूज कर सकते हैं औो different types के आपके सामने options दिए गए और operations दिए गए है спасибо ब्रैकट्स दिए गए है, functions दिए गए है, essence दिए गए है different type के आपके सामने option दिए गए है इसमें से आप कोई भी चीज इंसर्ट करके equations के अंदर use कर सकते हैं तो यह तो था हमारा equation का part इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर symbol part की तो यहाँ पर हमारा जो next option है वो है symbol है जैसे हम symbol पर click करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने different types के symbol यहाँ पर represent हो जाएंगे इसमें से कोई भी symbol आप insert कर सकते हैं जैसे माली जैम ने आप copyright का symbol select किया और यहाँ पर इसे insert किया आप देखेंगे यहाँ पर copyright का symbol हमारे सामने insert हो चुका है अब इसके बाद अगर कोई और symbol insert करना चाहिए तो यहाँ पर जैसे आप pound पर click करेंगे तो यहाँ पर pound को insert करते हैं आप देखेंगे आपके सामने pound का symbol भी insert हो चुका है तो different type के symbols आप यहाँ पर easily insert कर सकते हैं इसके बाद का जो हमारा next option है वो है special character का इस पर जैसे हम symbol पर click करते हैं यहाँ पर आप देखेंगे special character का हमारे सामने option आगया इसमें आप देखेंगे जितने भी हमारे special characters होते हैं उन सभी के नाम दिये हुए हैं उनके symbols यहाँ पर mention किये गए हैं और चैनल को like, comment, share जरूर कीजेगा धन्यवाद नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे MS Excel के theme option और page setup option के बारे में अक्सर लोग print निकालने से पहले बहुत सारी गलतिया करते हैं आपको guarantee देता हूँ अगर आप हमारी ये वीडियो पूरी देख लेते हैं तो किसी भी तरह का कोई भी print निकालने में आप कोई गलती नहीं करेंगे चलिए एक एक करके हम सभी option का use समझते हैं इससे पहले आपसे निवेदर है अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो इससे subscribe कर लें हम इसी तरह से आपके लिए बैतरीन वीडियो लाते रहेंगे तो सबसे पहले आप देखेंगे हमारे सामने एक option है थिम का थिम option के ओपर जैसी हम click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर बहुत सारी different types की थिम हमारे सामने option represent हो जाएंगे इन में से कोई भी थिम आप अपनी table के ओपर use कर सकते हैं उसको select कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप यहाँ पर color को change करना चाहते हैं तो different types के आपके सामने colors दिये हुए हैं इसके अलावा आप यहाँ पर आपके सामने एक font का option है जिसमें आप font के style को भी change कर सकते हैं इसके लावा अगर आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने कुछ effects के options है जिसके ओपर आप different types के effect shape के ओपर या फिर table के ओपर use कर सकते हैं जिसका हम use अपनी data को थोड़ा सा attractive दिखाने के लिए करते हैं अब हमारा जो main option है वो है page setup का जिसके अंदर हम सीखेंगे कि अपने documents का किस तरीके से हम print निकाल सकते हैं और उसकी page की settings कर सकते हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे margins हमारे सामने एक option है margin का जिसमें आपके सामने different types के margins show हो रहे हैं इसमें से आप कोई भी margin का option select कर सकते हैं जैसे मैं पर सबसे पहला वाला margin select करता हूँ तो आप देखेंगे हमारे सामने dot dot करके एक line हमारे सामने show हो जाएगी अब यह basically क्या represent कर रही है अगर हम इसका print preview यहाँ पर देखते हैं तो या तो आप अपने keyboard से control plus F2 press कर दीजे आपका print preview यहाँ पर show हो जाएगा तो इस तरीके साब इसका print preview देख सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे हमारे total marks यहाँ पर show हो रहा है लेकिन यहाँ जो data हो result तक का है जैसे हम इसका print preview देखते हैं यहाँ पर तो आप देखेंगे हमारे जो टोडल मारिश मार्ग है सिर्फ उतना ही हमिरे सामने data रेपेरेजिंग कर रहा है Compact करेंगे इस scale को जैसे हम यहाँ पर कम करेंगे आप देखेंगे यह हमारी जो dot थी वो right side में increase हो रही है और अगर decrease करेंगे तो यह और भी हमारी कम होती चली जाएगी तो इससे होगा क्या हमारे जो data है उसका size compress हो जाएगा उसका size थोड़ा सा छोटा हो जाएगा और हमारा पूरा का प margin तो इतना है इसके अलावा different types के margin आप यहाँ पर use कर सकते है नौर्मल margin भी आप use कर सकते है, wide margin उसकते है और narrow margin उसकते है अब इसके बाद हम बात करती है Director Automations की orientation बिसिकली होते हैं हमारे पास two types के एक landscape होता है दूसरा portrait होता है portrait जो होता है वो लंबाई में हमारा print देता है और landscape जो होता है वो चोड़ाई में हमारा print देता है तो present time में जो हमारे data था वो portrait था जो आपके सामें ने represent हो रहा है अगर हम इसको landscape करते हैं तो landscape करने की बाद आप देखेंगे यहाँ पर इसका size increase हो गया और यह नीचे से हमारा size जो होगा वो decrease हो जाएगा इसका अगर हम print preview यहाँ पर देखते हैं तो आप देखेंगे हमारा जो data था वो landscape में यहाँ पर represent हो चुका है इसी तरीके से अगर आप इसे portrait में चाहेंगे तो आप इसे portrait में convert कर सकते हैं और इसके बाद अगर आप print preview देखना चाहें तो यहाँ पर आप इसे देख सकते हैं यह भी एक simple option था landscape और portrait का अगर आपको अपना data लंबाई में निकालना है तो लंबाई के लिए आप portrait को select करेंगे अगर आपको इसको चुड़ाई में निकालना है तो आप इसको landscape का use करेंगे इसके बाद सबसे important option आता है हमारा paper size आपको paper size का खास कर ध्यान रखना होता है कि आप कौन से paper पर print लेना चाह रहे है जिससे माल लीजे A3 paper है A4 paper है, legal paper है बहुत सारे different types के papers आपके सामने यहापर दिये हुए उनके sizes आपके सामने represent हो रहे है इनमें से कोई भी size आप यहाँ पर easily select कर सकते है mostly जो documents होता है जो office के अंदर document use किया जाता है वो A4 paper ही होता है तो हम यहाँ पर A4 paper को select करेंगे और इसके बाद हमाना next option आता है print area यानि अभी अगर हम print निकाल रहे हैं तो हमारे सभी area का print आ रहा है अगर हम यहाँ पर कुछ area को set करना चाहते है कि भई मैं कुछ different area का ही print लेना चाहता हूँ तो सिर्फ उसी का ही print आपके सामने represent होगा तो इसको आप किस तरीके से कर सकते हैं इसके लिए हम यहाँ पर कुछ data को select कर लेते हैं जैसे हमारे जिए हमने यहाँ से select किया इतना data और इतना data select करने के बाद मैं चाहता हूँ सिर्फ संदीब तक ही हमारे data represent होना चाहिए यानि इतना ही मुझे data का print लेना है तो उतने data को आप यहाँ पर select कर सकते हैं यहाँ पर इस area को set कर सकते हैं जैसे हमने preset print area किया तो इतना area हमारा set हो चुका है कि हमें उतना ही print चाहिए वो clear हो जाएगा और इसके बाद अगर आप print preview देखेंगे तो आपका पूरा data यहाँ पर represent हो जाएगा तो इस तरीके से आप इसे clear कर सकते हैं print area को clear कर सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे एक option हमारे सामने represent हो रहा है breaks का यानि अगर आप यह चाहते हैं कि आपकी डेटा को break करना चाहते हैं या आफ़ डेटा आप किसी और page पर आ आजाये और आफ डेटा आपकी और पेज पर लेना चाहते हैं 10 number का data हो 10 number का data हमारा अलग पेज पर आए और 10 के बाद 11 से जो data हो वो अलग page पर हमारा data show करें तो इस तरीके से आप इसे break कर सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक option आएगा insert page break का इस insert page break पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने एक line बन कर आ जाएगी इसका मतलब यह हो गया कि यहाँ से यह break हो चुका है अब आपको print preview देखना है control plus F2 press करिए यहाँ पर आप देखेंगे हमारा 10 तक data यहाँ पर represent हो रहा है first page पे और अगर यहाँ पर हम second page का use करते हैं जैसे हम next करते हैं तो यहाँ पर देखेंगे आपको select करना होगा select करने के बाद यहाँ से वापस से जाना होगा page break के अंदर और यहाँ पर आपको use करना होगा remove page break जैसे आप remove page break करेंगे तो आपका वो data जो भी था वो remove हो जाएगा इसके बाद का next option है reset all page breaks यानि कि इसका मतलब यह है अगर आपने एक के अलावा कई जगा पर page break का use किया है और अगर आप इस option का use करते हैं तो उन सभी को यह clear कर देगा तो इस तरीके से आप तीन options का use कर सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर एक option है हमारे सामने background का तो background पर click करने के बाद यहाँ से आप picture को import कर सकते हैं कोई भी background में अगर आप picture लगारा चाहें तो वो use कर सकते हैं आपके सामने तीन option represent कर रहा है सबसे पहला from a file यानि आपकी system में अगर कोई data है तो यहाँ से आप उसे browsing कर सकते हैं यहाँ से आप Bing server से कोई data उठा सकते हैं और यहाँ से OneDrive से आप कोई data use कर सकते हैं तो हम फिलाल अपने computer को use करेंगे हम computer को select करेंगे और यहाँ पर अपनी एक photo select करके insert करेंगे तो आप देखेंगे हमारा जो भी data था वो यहाँ पर represent हो चुका है जो हमारा next option है वो है print titles का तो print titles बहुत ही बहतरीन option है MSXL का जिसका use printing के हर एक concept के लिए किया जाता है जिसमें आप सबसे पहला option देखेंगे landscape and portrait जो कि मैंने अभी आपको बताया अगर आप अपने print को landscape में लंबाई में लेना चाहते हैं portrait का use करेंगे और अगर आप उसे चौड़ाई में use करना चाहते हैं यहां से लेंड्सकेप का use करेंगे इसके बाद आप देखेंगे यहां पर adjust to यहां पर आप देखेंगे हमने scaling का use किया था यही scale हमारे सामने यहां पर represent कर रहा है तो यहां से आप scale को increase या फिर decrease कर सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने option ए fit to यहां पर आप अपने data को किस page पर set करना चाहते हैं उसे यहां पर adjust कर सकते हैं और इसके बाद यहां पर paper size है कौन सा paper आपको use करना है वो यहां पर select कर सकते हैं color dpi है color आप dpi कितना रखना चाहते हैं वो यहां पर manage कर सकते हैं और इसके बाद अगर आप इसका print preview देखेंगे तो कुछ इस तरीके से आपके सामने data represent हो जाएगा इसके बाद का जो next option है हमारा वो है margins का margin के अंदर आप देखेंगे हमारा option है वो different types के margin को adjust करने के लिए option दिखाया हुआ है horizontal and vertical इन दोनों option से अगर हम take कर देते हैं तो आप देखेंगे हमारा जो भी data है वो center point पे यहाँ पर represent हो जाएगा इसको select करके जैसे हम print preview करेंगे तो आप देखेंगे हमारा जो data था वो left side से और right side से equal space generate करके यहाँ पर show हो चुका है तो इस तरीके से आप अपने data को manage कर सकते है center point के अंदर center में अगर आप अपना print out लेना चाहते है तो center में आप इस तरीके से select कर सकते है इसके बाद का जो हमारा next option है वो है header and footer का यहाँ पर आप चाहें तो header के ओपर कोई page number यूज कर सकते है पेज नंबर one of oblique यूज कर सकते है theme यूज कर सकते है conditional formatting का यूज कर सकते है या फिर आपके सामने बहुत सारे options यहाँ पर दिये गए इसमें से कुछ भी आप यूज कर सकते है तो यहाँ पर हम फिलाल ले लेते है page number और इसके बाद next option हमारा footer का footer के अंदर हम क्या लेना चाहते है हमारी जो फाइल है वो किस जगापर save है हम उसकी location लेना चाहते है यहाँ पर हमने location को select किया और उसके बाद हम यहाँ से print review कर लेते हैं आप देखेंगे हमारा page number यहाँ पर show हो गया जो हमने page number लिया था इसके बाद अगर हम यहाँ पर footer की बात करें तो footer पर आप देखेंगे हमारी file का location यहाँ पर show हो गया हमारी file किस location में save है वो यहाँ पर represent कर रहा है तो इस तरीके से आप header or footer का use कर सकते हैं इसके बाद का जो हमारा next option है वो is sheets का यह बहुत ही बहतरीन option है जिसका use हर एक company अपने data को print लेने से पहले करती है अब सबसे पहला option में आपको बता दूँ set print area का है जो कि मैंने आपको यहाँ से भी बताया यही same option है यहाँ पर आप click करके किसी भी data को select कर सकते हैं करने के बाद अगर आप सिर्फ इतने ही area का print लेना चाहते हैं तो area को select करके यहाँ से print preview देख सकते हैं जिसमें आप देखेंगे आपका data सिर्फ उतना ही आएगा जितना आपने area को set किया था इसके बाद का जो हमारा next option है वो है print titles के अंदर row to repeat it at top इसका बहुती battery यूज़ किया जाता है जैसे मालीजे अभी हम इसका print preview देखते हैं इस print preview के अंदर देखेंगे हमारी headings यहाँ पर show हो रही है हमारा जो data है वो काफी large है और वो next page पर shift हो जाता है और shift होने के बाद अब हमें कैसे पता चलेगा कि सिर्फ नंबर कौन सा है नाम कौन सा है हिंदी English Math के नंबर कौन से है तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा बार बार यहाँ पर heading को copy करके यहाँ पर margin जहाँ पर भी खतम हुआ उसको paste करना पड़ेगा तो यह बहुत ही बड़ा काम हो जाता है अब इस काम को हम बहुत ही easy तरीके से इस option के through कैसे कर सकते हैं उसके लिए हम इस पर click करेंगे click करने के बाद आपको simply क्या करना है row repeated पर आपको simply click करना है और जिस row को आप repeat करना चाहते हैं उसको यहाँ पर select कर लेना है और select करने के बाद simply print preview करना है print preview करने के बाद आप देखेंगे हमारा जो data था वो यहाँ पर represent हो चुका इसके बाद जैसे हम page number 2 पर click करेंगे तो page number 2 पर click करने के बाद वही row हमारी यहाँ पर repeat हो चुकी यानि जितने भी pages हमारे यहाँ पर repeat होंगे उन सभी के उपर यह automatically heading repeat होती चली जाएगे तो इस तरीके से आप अपने बड़े से बड़े data को manage कर सकते हैं बड़े से बड़े data की heading को manage कर सकते हैं जे तो था हमारा row का इसके बाद अगर अगर आप इसमें column को use करना चाते हैं आप column wise भी इसको use कर सकते हैं इसके बाद के नेक्ट्स अप्छन है वो है grid lines का grid line का हम किस तरीके से use कर सकते हैं इसके लिए आप देखेंगे हमारे सामने एक data है जो बहुत ही simple है जिसमें किसी भी तरीकी की कोई भी grid lines नहीं दी गई है अगर हम इस पर click करके यहाँ पर grid line को select करते हैं और print preview देखते हैं तो आप देखेंगे इन सभी की grid lines यहाँ पर represent by default automatically show हो जाएंगी तो अगर आपके पास कोई data जो draft quality के अंदर है अगर आप उसे grid line में convert करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप उसे convert कर सकते हैं और उसका print out ले सकते हैं इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे एक option हमारा black and white का है इसके लिए हम कोई भी color theme ले ले लेते हैं जैसे मालीजी हमा documents होते हैं वो हमारे black and white color में ही print होते हैं अब जो हमारा color data है उसको किस तरीके से black and white में print किया जा सकता है उसके लिए आपको simply इस option का use करना है इस पर click करना है और यहाँ पर black and white वाले option पर simply click कर देना है जैसे इस वाले option पर आप click करेंगे click करने के बाद यहाँ से आप print preview दे preview देखेंगे तो आप देखेंगे आपकी जितनी भी outline colors थे वो सारी की सारी यहाँ से remove हो चुकी है आप इसका draft quality में print out ले सकते हैं इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे एक और option हमारे सामने show हो रहा है row and columns headings का हम draft quality को यहाँ से अटा देते हैं row column headings को यहाँ पर select करके रखते हैं और इसके बाद इसका print preview देखते हैं अब आप देखेंगा हमारा जो भी data था उसकी headings और column यानि की row और columns की heading होती है वो यहाँ पर show हो चुकी है आप देखेंगे ABCD और 1234 में हमारा यह row और column यहाँ पर show हो चुका है तो इस तरीके से अगर आप row और column की heading की printing ले देखेंगे हमारा option है उसका मतलब है down then over and over then down इसका मतलब यह हुआ कि जो भी हमारा print out निकलेगा वो page number को किस तरीके से हम manage कर सकते हैं down की तरफ या right की तरफ अब किस तरीके से manage करना है उसके लिए सबसे पहले क्या करना होगा यहाँ पर हमें से page break कर लेना होगा यहाँ पर show हो रहा है और यहाँ पर आप देखेंगे page number 5 हमारा यहाँ पर show up हो रहा है इसके बाद अगर हम यहाँ पर नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पर page number 2 और page number 4 और page number 6 यहाँ पर show up हो रहा है यहाँ पर page number 2 हमारा नीचे की तरफ है और इसके बाद page number 3 हमारा यहाँ उपर है तो यह हमारा जो option आ रहा है वो down to over की तरफ आ रहा है और इसके बाद अगर हम यहाँ पर over then down करते हैं और इसको okay कर देते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे page number 1 हमारा यहाँ गया, page number 2 हमारा यहाँ गया page number 3 हमारा यहाँ पर आगया यहाँ पर आप ध्यान से देख सकते हैं page number 3 है उसके बाद page number 4 यहाँ पर आगया, page number 5 यहाँ पर आगया और page number 6 यहाँ पर represent हो चुका है इस तरीके से आप अपने data को represent करा सकते हैं down to over यह over to down की तरफ तो यहीं थे हमारे options page setups के MS Excel के page layout टैप के अंदर scale fit और sheet option के बारे में जिसके अंदर आप देखेंगे सबसे पहला option आपका width है, दूसरा height है और तीसरा scale है, आप देखेंगे हमारे पास एक database है, अगर हम इसका print निकालते हैं, तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारा पूरा का पूरा data show नहीं हो रहा है हमारा जो data है, वो सिर्फ 49 तक यहाँ पर represent हो रहा है, और एकर इसे हम zoom करके देखेंगे, तो आप देखेंगे हमारे पास total data है, यानि कि 60% की information हमारे पास यहाँ पर represent हो रही है, और हमारे पास जो data print review अगर हम देखते हैं इसका, तो उसमें हमारे जो data है, वो सिर्फ 49 तक ही शो कर रहा है तो इसकी scaling को हम किस तरीके से fit कर सकते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे हमारे सामने एक option है scale का, इसे scale option को जैसे हम यहाँ से decrease करेंगे, तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारी margin है, वो यहाँ से, तो यहाँ पर margin है हमारी, वो यहाँ से increase होती चली जाएगी, और यहाँ पूरा का पूरा data हमारा एक page पर adjust हो जाएगा, तो यहाँ पर चैसे हम control plus F2 press करेंगे, तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारा पूरा का पूरा data है, यहाँ पर 60 तक available हो गया, तो इस तरीके से आप scale fit का use कर सकते हैं, इसके अलावा, अगर हम scaling को 100% यहाँ पर रखते हैं, और अब हम चाहते हैं कि automatically यह scale को fit कर ले, तो इसके लिए आप देखेंगे, यहाँ पर हमारा जो data है, जिसकी height increase है, तो height के हिसाब से यहाँ पर हम use करेंगे height वाले option को, जैसे हम इस height वाले option पर click करेंगे, और यहाँ से हम select करेंगे page 1 को, तो जैसे हमने page 1 लिया, तो आप देखें, हमारा पूरा का पूरा data जो होगा, वो scale fit हो जाएगा, यानि हमे scale को adjust करने की जूरत नहीं है, यहाँ पर आप देखेंगे वो by default 83 scaling में adjust हो गया, तो अब हम, और अब हमारा पूरा का पूरा जो data है, वो हमारा adjust हो जाएगा, एक ही page पर हमारा print out निकल जाएगा, तो इसके लिए file वाले option पर जा सकते हैं, आप print पर click करेंगे, तो आप देखेंगे, आपका पूरा का पूरा है, तो यहाँ पर देखें, scaling को अगर हम increase करें, तो scaling को increase करने के बाद यहाँ पर हमारे pages increase हो जा रहे हैं, यानि कि हमारे pages हैं, वो extra यहाँ पर use होंगे, अब इसको हम किस तरीके से manage कर सकते हैं, इस पूरे data को एक ही page पर कैसे print ले सकते हैं, तो यहाँ पर हम use करेंगे width को, width को select करने के बाद, यहाँ पर जैसे हम page 1 को select करेंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर हमारे जो width के according, यह पूरा का पूरा data यहाँ पर manage हो जाएगा, control plus F2 प्रेस करके जैसे आप इसका print लेंगे, तो आपका पूरा का पूरा data एक ही page पर print हो जाएगा, अब यहाँ पर आप देखेंगे, हमारा जो data है, वो portrait के अंदर है, portrait में हमारा data पूरा का पूरा पूरा print हो रहा है, तो यहाँ से हम इसके orientation को change कर देते हैं, जैसे हमने orientation को यहाँ से landscape यूज किया, और उसके अब अगर हम इसका print preview देखते हैं, ctrl press, f2 press करके, तो आप देखें, हमारा पूरा का data manage हो चुका है, इस तरीके से आप scaling का use कर सकते हैं, scale fit का use कर सकते हैं, इसके अलावा आप यहाँ पर आप देखेंगे, हमारे सामने option है, grid lines का, grid lines का मतलब यह होता है, कि जैसे माल लीजे, हमारे पास कोई simple data है, जिसके अंदर हमने कोई भी guideline, यानि किसी भी guideline का use नहीं किया है, यानि किसी भी border का use नहीं किया है, अब अगर हम इसका print preview देखते हैं, तो आप देखेंगे, यहाँ पर हमारे सामने उस data का print आ रहा है, लेकिन उसकी outlines, लेकिन उसकी grid lines यहाँ पर show नहीं हो रही है, अगर आप इसकी grid line को लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे, एक option हमारे सामने आ रहा है, print का, इसको जैसे हम select करेंगे, और control प्लस F2 प्रेस करेंगे, तो आप देखें, जो भी grid lines थी, वो यहाँ पर represent हो चुकी है, तो इस तरीके से आप simple data को grid line में convert कर सकते हैं, अगर आप grid lines को यहाँ पर अटाना चाहते हैं, तो जैसे आप grid lines को यहाँ से अटा देंगे, और control F2 प्रेस करके, इसका print preview देखेंगे, तो भी यह data हमारे सामने represent हो रहा है, तो भी grid lines यहाँ पर show हो रही है, reason, इसका reason यह है, क्योंकि हमने यहाँ पर tick किया हुआ है, इसके print वाले option पर हमने tick किया हुआ है, इस check mark को जब यहाँ से हम अटा देंगे, और अब हम control F2 करके इसका print preview देखेंगे, तो आप देखें, grid lines हमारी यहाँ से remove हो चुकी है, इसी तरीके से अगर आप headings का use करना चाहते है, heading को जैसे हम tick mark यहाँ से अटाएंगे, तो आप देखेंगे, जो भी address था, यहाँ पर show up हो गया, यह row और column की जो भी headings थी, यहाँ पर represent हो चुकी है, तो इस तरीके से आप sheet option का भी use कर सकती है, तो दोस्तों यह बहुत ही most important option है, MS Excel का, इन सभी option का use करने के लिए हमें सबसे पहले जाना होगा insert tab के अंदर, यहाँ से हमें select करना होगा illustrations, और यहाँ से हमें select करना है shapes, आप देखेंगे different types के आपके सामने shapes यहाँ पर नजर आ रहे हैं, इसमें से कोई भी shape आप select कर सकते हैं, और उसे draw कर सकते हैं, जैसी आप shape को draw करेंगे, आप देखेंगे हमारे सामने एक और toolbox खुल कर आ जाएगा, जिसका नाम है shape format, इस shape format के हम एक-एक option को use करके देखते हैं, कि इस options का क्या-क्या use होता है, तो सबसे पहला option आपको दिखाई देगा insert shapes का, insert shapes के अंदर जा करके आप किसी भी तरीके का कोई भी shape draw कर सकते हैं, draw करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सामने एक और option है edit shapes का, edit shape पर जैसे आपके सामने शो होगा chain shape का, अगर आप अपनी shape को change करना चाते हैं, तो यहाँ से जा करके बिना draw किये, आप यहाँ से अपनी shape को change कर सकते हैं, आप देखेंगे हमने shape को change कर दिया है, इसके बाद का जो next option है, वो है edit points का, आप इस पर जैसे click करेंगे, आप देखेंगे हमार से इस angle को rotate कर सकते हैं, तो different type से आप अपने shape को manage कर सकते हैं, different type आप से अपने shape को change कर सकते हैं, इसके बाद का next option है, वो है रिरोग कनेटर, आप इसका कैसे use किया जाता है, इसका use करने क लिए हमें क्या करना होगा? दो shapes को अपस में add करना होगा, तो दोशेप को add करने के ल अब इसमें हमें करना है जो भी dots हमारे सामने यहाँ पर represent हो रहे हैं उन सभी dot में से किसी एक dot को click करना है और click करने के बाद जिस shape पर हम इसे draw गरना चाते हैं वहाँ देखें वहाँ पर भी dots show हो जाएंगे और उस dot पर जैसे हम इसे छोड़ देंगे तो होगा क्या यह दोनों पर अब देखेंगे हमारा option वो शो हो गया अब यहाँ पर हम क्या करेंगे रिडोट कनेक्टर पर जैसी क्लिक करेंगे तो हमारा जो कनेक्टर था वह वापस से अपनी rotation में convert हो गया जिस भी angle पर आप इसे change करना चाहें उस angle पर आप इसे रख करके रिडोट कर सकते हैं जैसे हम इसे रिडोट करेंगे तो आप देखेंगे इसने अपना route बदल दिया तो इस तरीके से आप प्रिडोट options का यूज कर सकते हैं इसके बाद कर जो हमारा next option है वो है text box का text box पर जैसे आप अपने शेप को change कर सकते हैं different types के colors आपके सामने रिपर्जेंट हो रहे हैं इन में से कोई भी option का आप यूज कर सकते हैं इसके बाद का जो next option है वो है shape fill या आपका जो color fill हुआ है उसके color को अगर आप अपने हिसाफ से change करना चाहें तो यहां से different types के आपके सामने colors दिये गए हैं जिस भी color में आप चाहें उसे change कर सकते हैं इसके बाद का option है आपका no fill है no fill का मतलब है आपकी shape में कोई भी color fill नहीं होगा इसके बाद हम more fill colors इस पर click करके आप different types के color को manage कर सकते हैं different types के color को select करके आप ok कर सकते हैं वो color आपके shape में represent हो जाएगा इसके बाद के जो next option है वो हमारा pictures अगर आप चाहें तो अपनी shape के अंदर picture को भी adjust कर सकते हैं जैसे हम pictures पर click करेंगे आप देखेंगे हमारे सामने तीन option represent हो जाएंगे इन तीन option में से हम कोई भी option use करके picture को insert कर सकते हैं सबसे पहला option है from file यानि यहाँ पर आपके system में ही कोई file पड़ी भी है कोई photo पड़ी भी है जिससे आप import करना चाहते हैं या online picture पर अगर आप click करेंगे तो आपके सामने internet आपका connect होना चाहिए आपका internet यहाँ पर open हो इसके बाद from icons अगर आप चाहें तो icons का भी use कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ from file से हम किस तरीके से import करेंगे यहाँ पर click करने के बाद आपको जाना होगा यहाँ से कोई भी picture select करनी है और select करने के बाद यहाँ से जैसे आप insert करेंगे तो वह picture आप देख कर सकते हैं जैसे मैंने house को select किया और house को select करने के बाद आपके सामने different types के house यहाँ पर show हो जाएंगे इसमें से आप कोई भी house select कर सकते है तो माली जाए हमने इस वाली picture को select किया और यह आपने insert किया insert करते ही आप देखेंगे हमारे सामने जो भी हमारी shape थी उस shape में वह picture automatically manage हो by the495 तो इस तरीके आप जाके बांधर एकन आप कर सकते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने category दी गई है आपके सामने इसमें कर सकते हैं इसे इंसर्ट करने के इसमें से कोई भी टेक्चर आप यहाँ पर रिपर्जन करा सकते हैं तो इस तरीके से आप अपने शेप के अंदर ग्रेडियन, पिक्चर, टेक्चर इन सभी का यूज कर सकते हैं या फिर कलर्स का यूज कर सकते हैं इसके बाद हम बात करें इसके आउटलाइन की कि वहाँ से आप कलर को मैनेज कर सकते हैं यहाँ से आप चाहें तो इसकी हाइट और विद को भी मैनेज कर सकते हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर कोई भी कलर चूज कर लेते हैं यहाँ से हम इसकी विद को मैनेज कर सकते हैं से कोई भी वित आप select कर सकते हैं वित को select करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर dashage के options है आप इसे चाहें तो इस तरह के कि dashage का भी use कर सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे हमारे सामने arrows का option है अब यह arrow option कैसे use किया जाएगा arrow के लिए हमें क्या करना होगा यहाँ पर arrows use करने पड़ेंगे तो हम यहाँ से जाकर के shape tool से कोई भी arrow ले ले लेते हैं और arrow को जैसे हम यहाँ पर draw करेंगे तो आप देखेंगे यह वाला option हमारा यहाँ पर open हो जाएगा और different types के arrows का आप यहाँ पर use कर सकते हैं इसके बाद का जो next option आता है हमारा वो है text tool का यहाँ पर आप word art style को change कर सकते हैं जैसे हमाल लिजिए हमने text box में बोई भी text लिखा था और उसके word style को मुझे यहाँ से change करना है तो जिस भी text को मैं यहाँ से select करूँगा जिस भी style को मैं यहाँ से select करूँगा वो उसे style में हमारे text convert हो जाएगा इसके बाद का जो next option है वो है हमारा text fill का text fill पर click करके यहाँ से आप चाहें तो उसके text के color को भी आप change कर सकते हैं text के color को change करने के बाद आप चाहें तो यहाँ से इसकी outline का color भी change कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हमें text को select करना होगा select करने के बाद यहाँ से हम text का color change कर सकते हैं text का color change करने के बाद outline का color change कर सकते हैं outline का color change करने के बाद different types के हमारे सामने options दिये गए हैं जिसमें से हम इसमें कोई भी shadow या different types के glowing effect या bubble effect का use कर सकते हैं तो इस तरीके से आपका जो shape था वो 3D effect में convert हो जाएगा इसके बाद का जो हमारा next option है वो हमारा all text का all text पे जैसे आप click करेंगे तो आप अपनी shape के according कुछ लिखना चाहें तो यहाँ पर अपनी detail लिख सकते हैं यहाँ पर मैं कुछ लिखना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैंने all text को select किया और यहाँ पर मैं कुछ भी type कर लेता हूँ जैसे मैं type कर लेता हूँ this is a shape और इसके बाद मैं इसको यहाँ से cut कर देता हूँ अब जब भी आपको इसके ऊपर comment पढ़ना होगा तो आप सीधे all text पे click करेंगे आपका comment यहाँ पर आपके सामने represent हो जाएगा तो यह तरीके से आप option का use कर सकते हैं और अब आता है हमारा arrange का option जिसको हम एक एक करके use करेंगे तो इसका use किस तरीकशन होता है हो तो इसके लिए हम एक new page ले लेते हैं New Page लेने के बाद हमें इसके से send to backward करेंगे तो आप देखेंगे और जैसे am a graph forward करेंगे तो बिंग तो forward करेंगे तो इस shape के ऊपर कर आ जाएगी इसी तरीके से आप इसके अंदर एक option देंगे, bring to front, यानि अगर आपके पास different types की और भी shapes हैं, और आप चाहते हैं कि यह सबसे उपर आजाए, एक बार में आपको बार-बार forward करने की जुरत ना पड़े, तो इसके लिए आप इसको use कर सकते हैं, जैसे माल लीचे मैं इसको ए एक बार में ही shape के पीछे चला जाएगा, और bring to forefront का अगर आप यूज करेंगे, तो एक बार में ही यह shape के ऊपर आजाएगा, तो इस तरीके से इन दोन options का आप यूज कर सकते हैं, इसके बाद आपके सामने option आता है, selection pane का, इस पर अगर आप लेक करेंगे, तो जितने भी shapes पिक्चर्स आपने यहाँ पर ली हुई हैं, वो सभी यहाँ पर show हो जाएंगे, और जिस भी shape को आप यहाँ पर off करेंगे, वो data आपका यहाँ से height हो जाएगा, तो इस तरीके से इसकी eyes को open या close कर सकते हैं, अपने data को show और height करा सकते हैं, इसकी मदद से, इसके बाद का जो according कि यह हमारा जो shape था, वो left में adjust हो गया, इसके अलावा मैं किसी और shape में आपको इसको करके दिखाता हूँ, जैसे माली जे हमने इस shape को select किया, black shape को और हमने blue shape को select किया यहाँ से, shift के साथ, अपने keyboard से आपको shift को दबा के रखना है, और दोने shape को select कर लेना है, और इसके बा आप करेंगे तो अपर अजस्ट हो जाएगा, इसी तरीके से अगर आप मेडल करेंगे, तो मेडल में adjust हो जाएगा, इसी तरीके से आप bottom करेंगे, तो नीचे की तरफ इसका adjustment हो जाएगा, इसके बाद आप आप देखेंगे, यहाँ पर distribute, horizontal और vertical है, तो इसको किस तरीके से use करना है, इसको use करने के लिए आपको तो आप यहाँ पर तीन शेप से होगी, तो सबसे पहली शेप हम यहाँ पर रखते हैं, और इस तरीके सामने तीनों शेप्स को यहाँ पर select कर लिया, इन तीनों शेप्स को select करने के बाद यहाँ पर जाना है, आपको और align horizontal पे click करना है, जैसे आप horizontal का click करेंगे तो आप देखेंगे आपका data horizontal में adjust हो गया, इसी तरीके से आप इसे वर्टिकल में रख सकते हैं, और वर्टिकल में रखने के बाद shift के साथ data को select कर लिजे, यानि shapes को select कर लिजे, और यहाँ से अगर आप इसे वर्टिकल करेंगे, तो वर्टिकल मे इसको थोड़ा सा zoom कर लेता हूँ आपके इस Excel को Excel के page को zoom करने के बाद यहां से insert shape में जाते हैं और यहां से हम कोई भी shape draw करते हैं तो माल लीज़े हमने एक rectangle select किया और rectangle को draw करने के बाद हम इसे अगर यहां पर move करेंगे तो easily यह movement हो रहा है अब इसके बाद हमें इस पर double click करने के बाद यहां से shape tool को select करना है और यहां पर हमें use करना है align का और align में सबसे पहला option use करेंगे हम snap to grid का snap to grid use करने के बाद अब इस shape को move करेंगे तो यह देखें line के according यह अपने यहां पर चिपक रही है यानि हम जैसे इसको draw करेंगे तो automatically इस size में adjust हो जाएगे अब दूसरा shape लेकर हम try करते हैं मालीज हमने यह आप एक ellipse को select किया और एक ellipse को यहां से draw किया तो जैसे हम ellipse को draw कर रहे है आप देखेंगे यह ellipse हमारा cell के अंदर automatically fit हो जा रहा है तो यह automatically by default fit हो जाएगा आप अपने हिसाप से इसको manage कर सकते हैं यानि snap to grid का मतलब यही है कि जो भी shape जो भी rectangle हम इसके इंदर draw करेंगे वो automatically cell के हिसाप से manage हो जाएगा इसके बाद का जो next option आता है हमारा वो snap to shape का option है अब इसके बाद का जो हमारा next option आता है वो है snap to shape का एक shape के अंदर हम लोग दूसरी shape को adjust कर लेते हैं और shape के साथ दोनों को select कर लेते हैं select करने के बाद यहां पर आप देखेंगे snap to shape यहां पर use हो चुका है और जैसे हम इसको यहां पर move करेंगे यानि एक shape को अगर आप move करेंगे तो आप देखें यह automatically इसके हिसाप से fit होता चला जा रहा है तो shape में आप alignment देने के लिए इसका use कर सकते हैं तो different type से आप इसकी shapes को भी align कर सकते हैं इसके बाद का next option है वो view grid lines का है तो आप चाहें तो इस grid line को यहां से अटा सकते हैं जैसे आप grid line पर click करेंगे को आपकी जो भी grid lines यहां पर show हो रही थी यानि जो भी cells आपकी show हो रहे थे वो यहां से height हो जाएंगे तो इस तरीके से आप इसको use कर सकते हैं इसके बाद के जो next option होता है वो है group का तो group का मतलब होता है दो shapes को आपस में group करना माली जी हमने shift के साथ दोनों shapes को select किया और select करने के बाद यहां पर group वाले option पर जाकर करके हमने इसको group कर दिया group करने के बाद यह दोनों shapes आपस में जुड़ी चुकी हैं अगर हमें एक shape को यहां से move करेंगे तो दूसरी shape automatically by default यह move होना start हो जाएगी उसके साथ ही इसके बाद अगर आप इसे ungroup कर देते हैं यहां से तो ungroup करने के बाद आप इसे अलग-अलग moment करा सकते हैं करा सकते हैं मैं इसको थोड़ा सा decrease करके आपको दिखा देता हूँ यहां से rotate पर क्लिक करेंगे 90 degree, 80 degree, vertical, horizontal पर आप चाहें तो इसलिए आप इसे rotate कर सकते हैं इसके बाद आप चाहें तो यहां से size को increase कर सकते हैं, size को decrease कर सकते हैं इसकी height या width को आप अपने ही साब से manage कर सकते हैं तो दोस्तों यही था हमारा shape का option अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हूँ तो चैनल को like कीजेगा, subscribe कीजेगा और अपने सभी दोस्तों में share जरूर कीजेगा नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ विनोद और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे MS Excel के एक बहुत ही बैतरीन फीचर के बारे में formula tap के अंदर आप देखेंगे एक option है हमारा define name यह MS Excel का एक बहुत ही बैतरीन फीचर है जिसकी वज़े से हमारे बहुत सारे काम आसान हो जाती है लेकिन अब हम क्या करेंगे यहाँ पर simply type करेंगे इन सभी के headers के names यानि जैसे मालीजे अब हमें देखना है हिंदी का total marks तो हिंदी गले हम type करेंगे यहाँ पर हिंदी then comma use करेंगे तो आप देखेंगे पूरा का पूरा selection automatically इसने यहाँ से ले लिया इसके बाद अगर English की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर हम type करेंगे English और comma लगाएंगे तो यहाँ आप देखेंगे यहाँ पर भी English का पूरा selection यहाँ पर इसने ले लिया है इसके बाद अगर हम यहाँ पर type करेंगे political तो आप देखेंगे particle की भी यहाँ पर selection हो चुकी, इसी तरीके से आप history ले लीजे, कौमा लगाईए और इसी तरीके से आप geography ले लीजे, और उसके बाद bracket को करिए close और press करिए enter, जैसे ही हमने इसका enter प्रेस किया, आप देखेंगे इन सभी का total यहाँ पर हमारे सामने represent हो गय मिन लिखने के बाद हमें यहाँ पर इन सभी subject की range लेनी होती थी, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर simple type करेंगे हिंदी, और हिंदी type करने के बाद जैसे हम यहाँ पर bracket को close करेंगे, और enter press करेंगे, आप देखेंगे यहाँ पर minimum marks यहाँ पर 33 represent हो गया, इसी तरीके से अग select हो गई है, यहाँ से bracket को close करना है और press करना है enter, enter press करते ही आप देखेंगे, यहाँ पर 94 सबसे top level पर है, तो यहाँ पर भी 94 maximum value हमारी represent हो चुकी है, तो इस तरीके से आप without बिना range लिए, आप किसी data का answer निकाल सकते हैं, या आपको बार बार किसी data की range लेनी की जुरत नहीं है, तो यह बहुत ही बैतरीन feature है, इस feature का आप किस तरीके से use कर सकते हैं, आपको वो clear कर देता हूं, तो हम चले जाते हैं next sheet के ऊपर, next sheet पर जाने की बाद यहाँ पर आप देखेंगे, सबसे पहला option है name manager, इस पर हम click करेंगे, तो आप देखेंगे हमने जितनी भी range को पर click करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने new name का option आप यहाँ पर आप इसे जो भी नाम देना चाहें, वो यहाँ पर दे सकते हैं, याप जिस भी range को जो नाम देना चाहें, आप दे सकते हैं, तो हम देते हैं जैसे हिंदी, हिंदी लिखने के बाद आप य हम η diu a कहांडаем को और वह स्ट लिए पूरी को स्लेक्ट करने के बाद आपको सिंप्ली का पर प्रेस करना है को कि यहाँड़ के सिंप्ली मृत यहां satu ध हो चुका है इसके बाद आप यहाँ से क्लोज कर दीजिए और यहाँ पर मैं आपको formilda marks यहां पर represent हो चुके हैं तो दोस्तों यह बहुत ही बहुत ही बैतरीन feature है जिसकी वज़े से हम जो भी बार-बार selection करते थे वो selection करने का जंजट यहां से खतम हो जाएगा इसी तरीके से आप देखेंगे यहां पर एक option है define name का यह define name बही option है यहां से भी आप click करके directly इस formula को add कर सकते हैं इस function को add कर सकते हैं तो मैं एक तरीका और आपको बता देता हूँ यहां पर आपको क्या करना है simply सबसे पहले English को select करना है English को select करने के बाद define name पर click करना है define name पर जैसे आप click करेंगे तो by default इसका जो first header होता है इसका नाम यहां पर represent कर देगा अगर आप नाम को change करना चाहें तो नाम को यहां से change कर सकते हैं इसके बारे मैंने आपको बताई दिया कि इसे किस sheet पर apply करना है या workbook पर apply करना है तो बो select कर सकते हैं यहां से अगर आप चाहें तो इसकी range को edit भी कर सकते हैं जैसे माल लीजे फिलाल अभी हम इसी range को ले लेते हैं इसी range को लेने की बाद English मैं यहां पर add कर दीता हूं इस उपल तो max का use करता हूं और यहां से हम टाइप कर देते हैं इंग्लिश प्रैकित को आमने ग्लोस किया और अटरप्रेस किया अटरप्रेस करती है आप देखेंगे आपर 81 शो हो गया जो कि सबसे maximum marks नहीं आपर आप आप माल लीजे कि हमने इस range को edit कर दिया यहां पर आमने कुछ extra numbers add कर दिये हैं इस तरीके से अगर हमने यह जो extra number add किया है हमने जो selection लिया है जो हमने formula put किया है वो इतने ही area के उपर apply किया है यहां पर आप देखेंगे जो हमारे पास using formula है वो दो है एक English और एक Hindi तो यहां से भी directly आप इसको select करके ले सकते हैं तो जैसे माली जब हम यहां पर हमारा जो option है वो दो data हमारा extra add हो गया है लेकिन जो मैं answer दे रहा है वो सिर्फ इतने ही data में से find out करके represent करा रहा है तो आप माली जा हमें इसका total निकालना है या minimum निकालना है या maximum निकालना है और यह दोनों data भी मैं चाहता हूँ इसके अंदर add हो जाए तो इसके लिए आपको करना का है simply आपको जाना है यहां से name manager पर जाने के बाद यहां से आपको select करना है English और English को select करने के बाद यहां अबर आपको press करना है edit, edit को press करने के बाद यहां पर जो भी आपकी range थी वो range यहां से select कर सकते हैं इसको expand कर सकते हैं चाहे तो आप नाम भी change कर सकते हैं यह आपर simple ok press कर दीजे, ok press करते ही हमारा update हो चुका है यह आपर close करिए और close करने के बाद जैसे हम इसका total marks निकालते है और यहां पर इन सभी का total marks एड़ हुआ है, सिर्फ इतने का नहीं बलकि इन सभी का total marks यहां पर add हो चुका है तो इस तरीके से formula में आप changes भी कर सकते हैं अगर आप इसको आपको delete करना है तो यहां से select करके इसको delete भी कर सकते हैं, edit भी कर सकते हैं और new तो मैंने आपको बता ह दिया कि आप नया manager कैसे बना सकते हैं, इसके बाद एक बहुत ही बैतरीन feature और आपको बता देता हूँ, जैसे माल लीजे आपको एक एक करके सबका head रहे आपर बनाना पड़ रहा है, यह बहुत ही बड़ा difficult काम हो जा रहा है, तो हम मैं चाहता हूँ कि यहां पर जितने भी subjects हैं, उन सभी का एक साथी selection create हो जाए, तो उसको किस तरीके से आप कर सकते हैं, उसके लिए आपको बार click करना है, और इस पूरे area को select करना है, जिसका आप नाम define करना चाहते हैं, तो यहां पर आप आप देखेंगे, बहुत ही बैतरीन feature आपके सामने represent होगा, जिसका नाम है create from selection, create from selection पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे, हमारे सामने तीन option यहाँ पर represent हो रहे हैं, सबसे पहला है top row, दूसरा है left column, तीसरा है bottom row, चौता है right column, इसका मतलब यह है कि आप जो भी नाम देना चाहते हैं, वो आपका किस तरफ है, यानि कि top पर है, या left में है, bottom म पर हमारे सामने एक option आगा है, replace exiting definition of Hindi, इसका मतलब यह है कि Hindi और English का हमने अल्रेड़ी यहाँ पर add कर रखा है, और मैं चाहता हूँ से replace करना तो मैं simply यहाँ पर press करूँगा yes, और एक बार और आप देखेंगे, हमारे पास error आगया, तो English का भी हमने add किया हुआ है, इसको भी replace कर देते हैं, इसको replace करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर value जो थी, वो decrease हो चुकी है, तो जैसी आप using formula पर click करेंगे, तो आप देखेंगे हमारे सभी name यहाँ पर define हो चुके हैं, अब यहाँ पर आप simply click करके इनका use कर सकते हैं, तो मैं आपको history का use करके दिखाता हू is equal to, हमने यहाँ पर use करना है history, तो हम ले लेते हैं minimum, minimum लेने के बाद यहाँ पर हम टाइप करते हैं, यहाँ से ले सकते हैं, जैसे हम लेते हैं यहाँ पर history, history को select करने के बाद bracket को close करियो, and press कर दीजे, and press करते हैं, आप देखेंगे, हमारा सामने यहाँ पर data represent हो चुका है, यह वह होती बैतरीन फीचर था MS Excel का define name तो अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like, comment, share जरूर कीजेगा और subscribe जरूर कीजेगा formula tab के formula editing और calculation option के बारे में जिसमें आप सबसे पहला option देखेंगे trust president का है इसको हम किस तरीके से use करते हैं इसके लिए हम क्या करेंगे इस उकल्डू का use करते हैं और कुछ values को यहाँ पर plus करा लेते हैं यानि उसका sum करा लेते हैं तो हमने कुछ values को यहाँ पर लिया और इसके बाद हमने इन तीनो values का sum करा लिया sum करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर इन सभी तीनो values का total आ चुका है अब हमें यह पता नहीं चल रहा है कि इस value का total किन किन value से लिया गया यानि किन किन value को जोड़ करके इसमें इसको sum किया गया है तो इसके लिए हम जैसे ही यहाँ पर trust president का use करेंगे रिमूफ कर देते हैं इन arrows को और यहाँ पर हम किसी value को select करते हैं जिस value का use हमने यहाँ भी किया है और जिस value का use हमने यहाँ भी किया है यानि हमने यहाँ पर भी sum का formula use किया है तो जैसे कि हम यहाँ पर कोई भी value को select करते हैं select करने के बाद यहाँ पर trace dependence पर click करेंगे तो आप देखेंगे इस 80 का use यहाँ पर भी किया गया है और इस 80 का use यहाँ पर भी किया गया है तो यह इसका बिल्कुल opposite काम करता है तो इस तरीके से आप trace president और trace independence का use कर सकते हैं इसके बाद का option है वो remove arrow है जिसके बारे मैं आपको बता दिया है अगर इन arrows को आपको remove करना है तो इस पर जैसे आप click करेंगे तो यह arrow हमारे remove हो जाएंगे इसके बाद का next option आप देखेंगे शौ formula का option है इस पर जैसे आप click इसके हम किसी formula को edit करते हैं और यहांपर formula को गलत करके enterprise कर देते हैं तो यहांपर आप देखेंगे कि error हमारे इसे पर रेप्र एपर present कर देगा यहाँ से अगर आप इसे ignore करना चाते है, show calculation steps को देखना चाते है कि आपने किस तरीके से इसको sum किया है, कौन सा formula आपने use किया है simulate कर सकते हैं आप इसको, तो इस तरीके से आपका एस formula बताएगा कि आपका formula किस तरीके से use किया जाता है इसके बाद आप इसे close कर दीजे और यहाँ पर आप ignore कर सकते हैं एडिट करना चाहिए तो formula को click करके यहाँ पर आप formula के अंदर editing कर सकते हैं यहाँ पर आप formula को correct कर सकते हैं तो इस तरीके से आप error checking का use कर सकते हैं इसके बाद next option आप देखेंगे तो यहाँ पर option है हमारा trace error का इसको आप यहाँ से correct कर सकते हैं और इसको remove करने के लिए आपको use करना होगा remove arrows का यहाँ से आप इसको remove कर सकते हैं इसके बाद का option आप देखेंगे वह हमारा एनवेट formula का तो एनवेट formula हमारा किस तरीके से use किया जाता है उसके लिए हम किसी भी formula को click करेंगे या मालीज हम इसको यहाँ पर इसकी वैलू को भी रिपरजन करा देगा उसके बाद फिर से रिपीट कर देता हूं जैसे मालीज हमने restart किया वापस तो सबसे पहली वैलू आप देखेंगे यहाँ पर e5 है तो e5 आप देखेंगे यहाँ पर e5 हमारे पास का है तो e5 हमारा यह रहा 91 पर jasi click करेंगे तो आप देखेंगे 91 शो हो गया इसके बाद f5 है फ़ाइब करेंगे तो आप देखेंगे 80 यहां पर रिपरेजन्ट हो चुका है इसके बाद हम next फिर से अनुलेट करेंगे एनुलेट करने के बाद इसने क्या क्या इन दोनों को use कर सकते हैं and wait formula को step in भी use कर सकते है और step out का भी use कर सकते है यानि कि step in का मतलब होता है कि कौन सा formula कहाँ पर लगाए गया है और step out का मतलब उसका result कहाँ पर represent हो रहा है तो इस तरीके से आप इसको देख सकते हैं इसके बाद का जो next option है यहा होई हां पर watch window, watch window क्या का क्रता है, किसी भी डैटा को या पर हम select करते है मा लिज Ist każda मैं दिटा को यहां से select किया watch window पर click किया, watch window पर click करने के यहां पर आप देखेंगे corner बेक option होगा, add watch ka इस add watch पर जैसिए आप klick करेंगे तो आपका पूरा का पूरा डेटा यहां पर select हो जाएगा और जैसे यहां पर इसे add कराएंगे तो आप देखेंगे हमारे जितना भी data यहां पर add हो चुका है जिसमें आप यहां पर देखेंगे जिसमें आप सबसे पहले देखेंगे आप define नाम से हमने sheet को save किया हुआ है तो define name यहां पर show हो रहा है इसके बाद sheet number 1 है जिसके अंदर हमने इस sheet का use किया है बी 3 हमारा क्या है cell address है और इसके अंदर हमारे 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 रिपर्जन रहा है वेलू है और इसके इंदर कोई formula है यहां पर रिपर्जन नहीं हो रहा है उसी तरीके से यहां पर देखेंगे कि हमने sheet कौन सी use की है, book कौन सी use की है, name कौन, cell का नाम क्या है, cell का address क्या है, उसकी value कितनी है, तो यह सब कुछ हमें यहाँ पर represent करा देता है, तो इस तरीके से आप इसकी watching कर सकते हैं, इसके बाद हम इसे यहाँ पर close करते हैं, close करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर हमारे सामने जो next option है, वह है calculation का, calculation वाला जो option है, वो basically हमने automatic पर set किया है, by default automatic पर ही रहता है, इसके बाद अगर हम इसे manual करेंगे, तो क्या होगा, उसके लिए मैं सबसे पहले formula को वापस से correct कर देता हूं, यहाँ पर हम formula को फिर से clear कर लेते हैं, और एक नया formula फिर से use कर लेते हैं, और उसके बाद मैं इसका use आपको बताते हूं कि इसका use किस तरीके से किया जाता है, तो इसके लिए सबसे पहले आप देखेंगे, आपर option है हमारे मैं अब इसको use करता हूं यानि change करता हूं और मैं इसको type 555 और enter जैसे ही प्रेस करूँगा, तो आप देखेंगे वहाँ पर value भही है, जो कि हमारी calculate नहीं हुई, पहले हमने जो भी value चेंज की थी, वह automatically उसने calculate कर दिया था, और जो value मैं यहाँ पर setup हो जाएगी, यानि यहाँ पर हमने 55 set किया था, तो जैसे हम calculate now उपर click करेंगे, तो आप देखेंगे, वहाँ हमारी value update हो चुकी है, अब basically यहाँ पर option है calculate sheet का, तो calculate sheet का जो use किया जाता है, जैसे मालिजे, आपने पूरी sheet में जगा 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 पर कोई भी changes कर लिए है, और जगा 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 पर जो भी changes आपने की है, अगर आप एक बार में ही click करेंगे, calculate sheet पर तो जितनी भी आपकी sheet के उपर आपने editing की होगी, वह सारी की सारी update हो जाएगी, calculate now basically जो हमने editing किया है, recently data के अंदर ये उस पर काम करता है, और calculate sheet पूरे all data, यानि all sheet पर work करता है, तो यही basically use था, इसे हम basically automatic रखते हैं, कभी-कभी हमें ज़रत पढ़ जाती है, कि हमें manual calculation करना होता है, तो उस situation में आप इसका use कर सकते हैं, तो दोस्तों यही था हमारा formula tab के बहत transform data के बारे में, आप देखेंगे data type के अंदर एक option है, हमारा get and transform data, जिसके अंदर हम सिखेंगे, कि आप किस तरह से different types के files को MS Excel के अंदर import कर सकते हैं, और साथ ही हम यह भी जानेंगे, कि हम किस तरीके से MS Excel की file को एक दूसरी file के साथ link कर सकते हैं, तो चलिए video को शुरू करते आप से निवेदन है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसे सब्सक्राइब कर लें, हम इसी तरह से आपके लिए बैतरीन वीडियो लाते रहेंगे, तो चलिए video को शुरू करते हैं, जिसमें सबसे पहला option आपको दिखाई देगा, get data का, get data पर पिर आपका कोई different type का folder हो, तो इन में से आप किसी भी तरीकी की कोई भी extension convert कर सकते हैं, इसको import कर सकते हैं, जिसमें आप देखेंगे, CXs की file को भी आप यहां से import कर सकते हैं, बहुत सारी extension को यह support करता है, different types के extensions से आउप data को import कर सकते हैं, तो चलिए, मैं आपको कुछ data import कर जाएंगेस लिख Soычно, के दिखाएंगे 1sulation . सब्सक्राने मैं रिखाती आप इन फाइल के आप tämä देखेंगे ऍंदर जाकर हमें देक्समें डिखाता हूं जयानीं जहां पर भी आपकी फाइल पड़ी होई है, उस फाइल को यहां पर आप वेपकर आपकर लेंगे यानि किस table का data आप यहाँ पर import करना चाहते हैं first sheet पर आप देखेंगे यह data पड़ा हुआ है second sheet पर आपका यह data पड़ा हुआ है third sheet पर आपके पास यह data पड़ा हुआ है तो मारी जब first sheet का data इसे import करना चाहते हैं तो हम first table को select करेंगे और यहाँ पर हम simply इसे load पर click कर देंगे आप इसे यहाँ पर load भी कर सकते हैं और इसे transform data पर भी click कर सकते हैं तो हम फिलाल इसे load पर click करेंगे load पर जैसे हम click करेंगे आप देखेंगे हमारी वो डेपल यहाँ पर represent हो चुका है आप देखेंगे यही फाइल थी जो हमारी वहाँ पर import हो चुकी है तो चलिए इसके बाद और भी मैं कुछ options के थूँ आपको दिखाता हूँ कि किस तरह किसे आप data को import कर सकते हैं तो चले जाए यह data tab के अंदर और यहाँ पर आपके देखेंगे आपके सामने एक option है from text csv का यानि आप चाहें तो किसी text file को भी इसमें import कर सकते हैं तो यहाँ पर आप click करिए click करने के बाद मालीजे हमारे पास दो file है एक product की और एक मेरे पास new document की file है तो मैं आपर new text document को select करता हूँ simply say import पर click करता हूँ और import पर click करने के बाद आप देखेंगे उसके अंदर जो data है वो यहाँ पर represent आपके सामने हो जाएगा इस data को अगर आप Excel के अंदर import करना चाहते हैं तो यहाँ पर simply आपको load पर click करना होगा load पर जैसे आप click करेंगे वो data automatically next sheet पर automatically represent हो जाएगा तो इस तरीके से आप data को import कर सकते हैं इसके बाद और भी options इसके अंदर है जिसके अंदर आप web के through कोई data import कर सकते हैं यानि कि internet का अगर कोई data है वो भी अगर आप import करना चाहते हैं तो Excel के अंदर यह feature add हो चुका है जिसके अंदर हम इसको import कर सकते हैं तो चलिए मैं आपको यह भी करके दिखा देता हूँ तो इसके लिए हम from web पर जैसी click करेंगे तो हमारे सामने एक URL का option आएगा basic का और advance का advance के अंदर आपको आफिजारी information खुद से type करनी होती है तो हम simply basic use करेंगे basic के अंदर जाने के बाद हम simply यहाँ पर उस URL को paste कर देंगे जो इस URL का data मुझे यहाँ पर import करना है तो simply हम ने माली जे एक site open कर रखें यहाँ पर corona various की तो इसको हम यहाँ पर select करेंगे यहाँ पर इसको copy करेंगे copy करने के बाद यहाँ पर चले जाएंगे यहाँ पर यहाँ पर दिखा देगा कि कौन सर डेटा आपने यहाँ पर import किया है अगर आप table view देखना चाते हैं तो यहाँ पर simply table view पर click करके यहाँ पर जिस भी table को यहाँ पर select करेंगे उस table का पूरा data यहाँ पर आपके सामने represent हो जाएगा तो इस table को अगर आप import करना चाते हैं यहाँ पर तो जिस भी table को आप import करना चाते हैं उसको यहाँ पर select करना होगा और simply आपको load पर click कर देना होगा जैसे आप load पर click करेंगे आपका पूरा का पूरा data यहाँ पर represent हो जाएगा इस data को आप analyze कर सकते हैं अपने हिसाब से इसको manage कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा वो data पूरा का पूरा यहाँ पर import हो चुका है तो इसको आप अपने हिसाब से use कर सकते हैं इस content को आप अपने हिसाब से use कर सकते हैं तो चलिए इसके बाद और भी कौफी सारे options है जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से हम Excel की file को इसमें import कर सकते हैं और connection कर सकते हैं इसका अब आप देखेंगे हमारे सामने एक और option है recent sources का इस source पर जैसे हम click करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर दिखाएगा कि आपने कितनी file को यहाँ पर add किया हुआ है जैसे आप देखेंगे यहाँ पर coronavirus का हमारे पर data import है, example 1 की sheet import है, database की sheet import है, conditional formatting की sheet import है और text की file import यहाँ पर है exiting connection का use, तो इसके लिए मैं freshly एक नई sheet ले लेता हूँ, new sheet लेने के बाद मैं चला जाता हूँ data type के अंदर और यहाँ पर exiting connection पर click करता हूँ, exiting connection पर click करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने एक option हैगा browse for more का, browse for more पर जैसी आप click करेंगे, click करने के बाद इस excel के साथ link करना चाहते हैं, तो simply आपको करना का है, desktop पर select करना है, याई जहाँ पर भी आपकी file है, उसको select कर ले रहा है, बालेज हमने conditional formatting की file को वापस से select किया और यहाँ पर open कर दिया है, open करने के बाद आप देखेंगे, आपके सामने option है sheet 1, sheet 2, याई किस का data आप import करन चाहते हैं, sheet 1 का या sheet 2 का, तो हम sheet 1 को select करके यहाँ पर ok करते हैं, इस format के अंदर आप से पूछा जा रहा है कि आप इस format को किस format में import करना चाहते हैं, जिसमें सबसे पहला option आप देखेंगे table का है, दूसरा pivot report का है, तीसरा pivot chart का है, चौता only create connection का है, तो यहाँ पर हम simply table को use क करेंगे, हम चाहते हैं कि जो भी हमारा data हो, वो table format के अंदर यहाँ पर represent हो, तो हम table को select करके, यहाँ पर ok प्रेस करेंगे, open करते ही आप देखेंगे, हमारा data यहाँ पर easily import हो चुका है, इस तरीके से और भी अगर किसी file को import करना है, तो same as it is, data tab में जा करके, exiting connection में जा करके, browse for more को select करके, यहाँ से अपनी file की location को select कर लिजे, मालीजे desktop पर हमने database के नाम से दूसरी file बनाई हुई है, हमने उसको select किया और यहाँ पर easily इसे import कर दिया, import करने के बाद यहाँ पर आपको simply ok प्रेस करना है, आपको जो भी चाहिए, यानि पाइवर टेबल, पाइवर चार और सबसे बड़ी खास बात इसकी यह है कि आप जिस भी data को आप original file के अंदर changes करेंगे, वो यहाँ पर automatically update होता चला जागा, इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर हम उस original file के अंदर कोई changes करते हैं, तो क्या इस file के ओपर कोई effect पढ़ता है, तो हम इसे minimize कर लेते है इस file के अंदर हम को changes करते हैं, जैसे हम आल लिजे हमने इतने data को select किया और यहाँ से delete कर दिया, delete करने के बाद मैं इस file को यहाँ पर control-s करके save कर दिया, save करने के बाद अगर हम जाते हैं अपनी original file के अंदर, तो यहाँ पर आप देखेंगे वो file अभी तक update नहीं हुई है, तो इसको update करने के लिए आपको करना क्या होगा यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक refresh नाम का option होगा इस refresh वाले option पर आपको click करना होगा और यहाँ पर आपको refresh all पर click करना होगा जैसी आप यहाँ से refresh करेंगे आप देखेंगे आपका data यहाँ पर update हो चुका है यानि जिस data को आपने import किया है, जिस data को आपने correct किया है, वो connection यहाँ पर आपके सामने शुर्प हो जाएगा. इसके बाद आप देखेंगे एक और option आपके सामने represent हो रहा है, properties का, properties के ओपर जैसे आप click करेंगे, मालीज हमने properties पर click किया, यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सामने option है, refresh every 60 minutes, यानी कि जब भी original file के अंदर कोई भी data edit किया जाएगा, तो every 60 minutes में यह by default automatically update हो जाए करेगा, इसको आपको select करके ok press कर देना है, अब आपको कुछ नहीं करना हर 60 minutes पर यह automatically update हो जाए करेगा, यानी बार-बार आपको refresh करने की ज़र्वाद नहीं है, तो दोस्तों यही था हमारा query connection का option और transform data का option यानी short and filter के बारे में, short and filter MS Excel का बहुत ही powerful option है, जिसका use किया जाता है किसी भी data को filter करने के लिए, analyze करने के लिए, जिसमें सबसे पहला option आपको दिखाई देगा, short and filter का, जिसमें lowest to highest and highest to lowest, यानी किसी भी data को आप ascending में convert कर सकते हैं, या तो फिर आप उसे descending में convert कर सकते हैं, तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, filter यहां पर लगाना होगा, filter लगाने के लिए यहां पर आप देखेंगे, एक बटन हमारे सामने नजर आएगा, इस वाले बटन पर जैसी हम click करेंगे, तो click करते ही, यहां पर आपके सामने फिल्टर लग जाएगा, या तो आप इस तर इसको वापस से आप स्मॉलेस्टूल आजस्ट कर सकते हैं तो इस तरीके से आप अपने डेटा को असेंडिंग या डिसेंडिंग में कनवर्ट कर सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने एक ऑप्षन है sort का sort option किसलिए use किया जाता है इसके अंदर बहुत सारी conditions है जिसका use करके आप अपने data को filter कर सकते हैं यहाँ पर आप देखेंगे हमने एक data लिया हुआ है जिसके अंदर हमने कुछ colors का use किया हुआ है तो मैं colors के हिसाब से इसको filter करना चाता हूँ तो उसको किस तरीके से कर सकते हैं इसके लिए पूरे data को एक बार select करना चाते हैं या जिस data पर sorting का use करना चाते हैं उसको आप यहाँ पर select कर सकते हैं तो इसके लिए हम sort option पर जैसे click करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने एक warning आजाएगी इसके नदर दो option आपके सामने represent होगा जिसमें सबसे पहला option आपको दिखाई देगा expand the selection यानि आप अपने selection को expand करना चाते हैं या इतने ही data को आपको filter करना है या और भी data है जिसको आप filter करना चाते हैं तो वह आप filter कर सकते हैं इसके बाद आपके सामने next option है continue with the current selection यानि जो हमने selection किया हुआ है हमें सिर्फ इतना ही filter करना है तो हमने यहाँ पर second option को select किया और यहाँ पर sort पर click करेंगे sort पर जैसे हम click करेंगे आप देखेंगे हमारे सामने एक box open हो जाएगा box के अंदर आप देखेंगे जो हमरा history का tap था वो यहाँ पर show हो जाएगा अब यहाँ पर आप देखेंगे cell color show हो रहा है, value show हो रहा है, font color show हो रहा है, conditional formatting icon show हो रहा है यानि इतने type से आप इसको filter कर सकते हैं तो मैं आपको करके दिखाऊँगा cell color से, cell color को select करने के बाद जो भी data हमने select किया हुआ है उस data में जितने भी color से यहाँ पर होंगे वो सारे color यहाँ पर show हो जाएगे तो इसमें से हम कोई भी color को select कर लेते हैं, जैसे माली जे हमने ले लिया yellow color yellow color को मैं चाहता हूँ यह top पे आ जाए, तो यहाँ पर bottom को अटा करके हमने ले लिया on top और जैसी मैं यहाँ पर okay पर press करूँगा, आप देखेंगे yellow color हमारा top पे represent हो जाएगा सेम इसी तरीके से आप और भी colors को मैं यहाँ पर manage कर सकते हैं, और भी colors को आप यहाँ पर sorting कर सकते हैं मैं एक बार फिर आपको करके दिखाता हूँ, हमें जाना है sort पाले option पर और continue with the current selection को select करते हुए, यहाँ पर sort पर click करना होगा और यहाँ पर आपको अपना color choose कर लेना है, माली जाए यह color हमें bottom पर चाहिए और यहाँ से आपको अपनी condition select करनी है कि sorting आप किसमें करना चाहते हैं और यहाँ से हमने select कर लिया on bottom और जैसी मैं ok press करूँगा, आप देखेंगे यह color हमारा bottom में convert हो गया तो इस तरीके से आप certain filter का use कर सकते हैं, इसके बाद यह जो option आपके सामने नजर आ रहा है, इससे filter को लगाया जाता है या filter को हटाया जाता है इसके बाद आप देखेंगे हमारे सामने एक option है clear का, clear option किसले use किया जाता है, जैसे मालीजे, हमने यहाँ पर कोई भी condition यूज़ की है, जैसे मालीजे हमने ascending और descending का use किया या फिर हमने किसी data को यहाँ से unhide कर दिया, जैसे मालीजे हमने यहाँ से one और two का data select किया और okay कर दिया तो हमारे सामने सिर्फ दो बंदो का ही data represent हो रहा है, जैसे मैं यहाँ पर clear पर click करूँगा, तो हमारा पूरा पूरा filter जो भी condition हमने लगाया थी, वो सारे की सारे यहाँ से clear हो जाएगी, तो इस तरीके से आप clear का use कर सकते हैं, तो इस तरीके से यूज किया जाता है, मैं grade वाले option पर, grade वाले option पर जाने के बाद हमने select all पर से tick हटा दिया, और यहाँ पर हमने a, b को हमने select किया और यहाँ पर press कर दिया, ok, ok, press करने के बाद आप देखेंगा हमारे सामने जो data दिखना चाहिए, वो a और b का दिखना चाहिए, अब मालीजे आपने इसको change कर दिया, को वापस से reapply करना है, तो उसके लिए जैसे आप reapply पर click करेंगे, तो click करते ही, जो भी हमने condition लगाई थी, उसके हिसाब से वापस से filter हो जागा है नहीं, वापस से reply हो जाएगा, तो इस तरीके से आप data को filter कर सकते हैं, इसके बाद आप देखेंगे, आपके सामने एक बहत को यहाँ पर copy करके दो बार paste किया हुगा, माल लिजए आपको एक condition दी जाती है, कि history के marks में से, जिसके भी marks 80 से above हैं, उनका data आपको अलग से copy करके paste करना है, तो अगर आपके पास यह बहुत बड़ा data होगा, तो उसको copy करके paste करने में आपको बहुत जादा परेशानी होग तो इसके लिए हम use करेंगे advanced filter का, जैसे माल लिजए history में से 80 से above जितने भी marks हैं, उनका data अलग से निकाल करके उसको paste करना है, तो उसको किस तरीके से हम filter कर सकते हैं, उसके लिए हम यहाँ पर use करेंगे advanced filter का, तो इसके लिए हम चले जाते हैं history वाले columnar और यहाँ पर condition अप आपने सामने सबसे पहला option है filter the list in place, यानि जो भी हमारा data है वो इस data में से filter होना चाहिए, इसके बाद हम यहाँ पर second वाले option के अंदर, second वाले cell के अंदर हम range लेंगे किसकी इस पूरे data की, यानि जो भी हमने criteria range लिए है, जो भी हमने condition अपनी लगाई है, और उसके बाद copy प्रक्लिक करने के बाद, यहाँ से हम इस data को clear कर लेते हैं, और उसके बाद यहाँ से हम range लेंगे इस पूरे data की, यानि जो भी हमारा data copy होकर यहाँ पर paste होना चाहिए, और उसके बाद जैसे हम यहाँ पर okay प्रफस्ट करेंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर हमारा data copy paste ह तो इस तरीके से आप अपने बड़े data को analyze कर सकते हैं, अपने बड़े data को filter कर सकते हैं, तो दोस्तो यही था filter का option, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like, comment, share ज़रूर कीजेगा, डेटा टूल में सबसे पहरा option आपको दिखाए देगा, टेक्स टू कॉ हमारे पास यहाँ पर कुछ नाम है, नमन कुमार यादव, इसी तरीके से अमन के बाद कॉमा है, उसके बाद स्पेस है, उसके बाद कमल है, फिर से कॉमा है, स्पेस है, दीपक है, फिर से कॉमा है, स्पेस हो अधित्या है, तो इसको हम चाहते क्या हैं कि जैसे नमन कुमार तो यह अलग-अलग cell के अंदर डिवाइड हो जाए इसी तरीके से अमन हमारा अलग cell में आ जाए कमल अलग cell में आ जाए दीपक अलग cell में आ जाए अगर आपके पास कुछ इस तरीके का डेटा है जिसमें आपके जो नावन है वो mix-up लिखे हुए है और उसको आप अलग-अलग cell के अंदर डिवाइड करना चाहते हैं तो text to column की मदद से आप इसे बहुत ही आसानी से कर सकते हैं तो चलिए मैं इसे करके दिखाता हूँ इसके लिए आपको सबसे पहले करना का है इस cell पर click करना है इस cell पर click करने के बाद यहाँ पर text to column पर click करना है text to column पर click करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे fixed width और do limited का एक option आपके सामने नजर आएगा तो इसमें से सबसे पहले हम select करेंगे delimited को delimited को select करने के बाद यहाँ से आप इसे next करेंगे नेक्स करने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने काफी साथे options नजर आ रहे हैं, जिसमें से आप जो भी चीज को remove करना चाहते हैं, उसको यहाँ पर select कर सकते हैं, तो हम यहाँ से others को आटा देते हैं, और space को हम लोग यहाँ से select कर लेते हैं, select करने के बाद आपको यहाँ पर next करना होगा आप देखेंगे आपका जो data है वो कुछ इस तरीके से नज़र आएगा next करेंगे next करने के बाद destination के अंदर आपको क्या करना है उस जगा की range देनी है जहाँ पर आप data को लेना चाहते हैं यहाँ पर हम big column को select कर लेते हैं और यहाँ पर हम simply finish कर देते हैं चैसे हमने finish किया आप देखेंगे हमारा जो data था वो अलग रख cell के अंदर divide हो गया same इसी तरीके से आप अमन, कमल, दीपक और आदेत्या को और इसके कॉमा को किस तरीके से remove कर सकते हैं मैं वो तरीका आपको बताता हूँ, उसके लिए भी आपको simple cell को select करना है text to column पर click करना है, यहाँ से वापस से आना है delimited के अंदर और यहाँ पर next को click करना है next पर आने के बाद आप आप देखेंगे हमें remove क्या करना है, तो space को remove करना है और दूसरा हमें remove करना है comma को तो हम दोनों को select करेंगे, अगर आप comma को यहाँ पर select नहीं करते हैं, तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने comma भी represent होगा यहाँ आपके नाम के साथ comma भी show होगा, तो यहाँ पर आप comma को select करना है, तकि comma आपका ना आए और इसके बाद आपको करना के कहा है? और यहां से नेक्स करेंगे यहां से आपको क्या करना है सिंपल क्लिक करना है जहां से आपको इसको डिवाइड करना है वहां से यहां पर भी क्लिक कर देना है जहां से आप इसे डिवाइड करना चाहते है और सिंपल आपको यहां पर नेक्स करना है को आुट माइ को कर दिया है कि अब ध सकते हैं क्योंiben में स्कूलच का प्रुमूम के करेंगे सपथ के देटा एक पूंपब करेंगे कि डिवाइत नोvidy.nl अन यहां पर कूंसी वेब सैट का लिक भी दिया हूँ है और टैक्से वेब करना है तो इससे करेंगे data को select करेंगे same text to column को select करेंगे और यहाँ से आपको जाना है delimited के अंदर और यहाँ पर करना है simple next next करने के बाद यहाँ पर आपको select करना है others और others में आपको उस symbol type कर देना है जो symbol आप लेना चाहते है space यहाँ पर नहीं है, comma यहाँ पर नहीं है represent हो गया, तो इस तरीके से आप text to column का use कर सकते हैं, इसके बाद आप देखेंगे flash fill का एक option है, जिसका use किस तरीके से किया जाता है तो इसके लिए हम चले जाते है next sheet पर next sheet पर जाने के बाद आप देखेंगे, यहाँ पर हमने इस cell में आपको बताना होगा कि आप इसे किस तरीके से divide करना चाहते हैं, तो आपने यहाँ पर लिख दिया अमन, और इसके बाद यहाँ पर हमने लिख दिया pande, simple करना कहा है, simple first name को select करना है, और यहाँ पर आपको जाना है यहाँ पर represent हो चुका है, तो इस तरीके से आप flash fill का use कर सकते हैं, flash fill से आप अपने surname को और अपने नाम को अलग-अलग column में divide कर सकते हैं, तो यह दोनों ही option बहुत ही काम के options हैं, इसके बाद आद आद देखेंगे, एक option आपके सांदे निजर आएगा remove duplicates का, duplicates का मतलब अगर को इब नाम duplicate यहाँ पर लिखा होगा, तो उसे आपके इस तरीके से remove कर सकते हैं, तो मालीचे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ यादव, और यादव को मैं क्या करना चाहता हूँ, एक यादव मैं delete करना चाहता हूँ, यादव को remove करना चाहता हूँ, duplicate value मैं यहाँ पर नहीं चाहता, तो data को यहाँ पर select करूँगा, और यहाँ पर select करूँगा remove duplicate पर, remove duplicate को select करने के बाद आप देखेंगे, आपके सामने एक option आएगा expand the selection, कि आप अपने selection को expand करना चाहते हैं, और दूसरा column में, यानि last name में, आपका data है, जो duplicate है, तो उसे हम क्या करेंगे, remove करेंगे, और जैसी होके प्रेस करेंगे, आप देखेंगे, एक यादव यहाँ से remove हो चुका है, तो इस तरीके से आप अपने data को remove कर सकते हैं, यानि duplicate data चाहँ भो number हो, चाहँ भो alphabets हो, data validation पर click कर देंगे, यहाँ से हमें select करना है, वोल number, list के बादे में, date time के बादे में मैं पहले बता चुका हूँ, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, तो link के description में आपको वीडियो मिल जाएंगी, वहाँ से आप से देख सकते हैं, यहाँ से हमें करना का है, simple world number को select करना है, और यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सामने बहुत सारी different types की conditions आपके सामने शो होंगी, जैसे between है, not between है, equal, greater than, less than, बहुत सारी conditions है, तो यहाँ पर हम ले लेते हैं not be used, और उसके बाद यहाँ मीचे input message में हम दे देते हैं, only 30 to 100, उसके बाद यहाँ errors के अंदर आप कोई error भी लगा सकते हैं, जैसे stop का, warning का, यहाँ फिर informations का, यहाँ पर हम ले लेते हैं stop, और यहाँ में दे देते हैं stop, और यहाँ पर अगर आप जो भी message लिखना चाहते हैं, यहाँ पर टाइप कर दिया, वह message में शो कराना चाहता हूं कि अगर कोई इसमें information गलत डाले, तो इसको यह message शो हो, इसके बाद हम आपर simple प्रेस करेंगे, okay, okay प्रेस करने के बाद आप आप देखेंगे, यह message हमारा simple इस cell में शो हो रहा है, यानि not be used, यानि इसके अंदर आप 30 value डालेंगे तो accept करेगा, 100 डालेंगे तो accept करेगा, 101 डालता ही आपक गलता है, लिएक हमारा पुरा का पूरा डीटा जो पहले से ही type था रही है तो इस तरीके से आप बता सकते हैं कि यह चाइप करने की कोशिश हो, इसके बाद अगर आपको value टा良 टाइप करने की कोशिश करेंगे तो value इसके नदर टाइप नहीं होगी, तो इसके बाद अगर अगर आप इसे रिमूव करना चाहते हैं, तो यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, तो यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, तो यहाँ से रिमूव करेंगे, तो यहाँ से रिमूव हो जाएगा, अगर आप इसकी पूरी कंडिशन को यहाँ से रिमूव करना चाहते हैं, तो डेटा को प आप type करेंगे वो यहापर acceptable हो जाएगी तो इस तरीके से आप data validation का use कर सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं consolidate की consolidate बहुत ही bathroom function MS Excel का इसका use किस तरीके से किया जाता है यह हमारी बहुत सारे काम को easy कर देता है जैसे कि माल लीजे हम इस तीनों values का plus नरना चाहते हैं EEP loving dari मालिज करना चाहते है यहने बहुत सारी conditions को फिर इसके बाद हम में लेना नहीं चाहते हैं तो इसके लिए happiness का use कर सकते है इसके लिए है इसके लिए आसे तरल पर करना होगा यहां से आपको formula약 करना होगा जिस formula का यूश काना चाहते है तो इसके यह यहां पर reference में इसको select किया और यहांसे add करा दिया इसको भी add करा दिया इसको भी add करा दिया और simple यहांप मड़ेस करेंगे OK प्रस करते ही आप देखेंगे इन सभी का total यहांपर आपके सामने represent हो गया इसी तरीके सा अगर आप इसको multiply करना चाहते हैं तो consolidate पर cake करिए और यहाँ पर आप select कर लिजे product का formula और जैसे आप इसे ok press करेंगे तो आप देखेंगे हमारा जो data था तो यहाँ पर multiply हो करके represent हो गया इसी तरीके से अगर कोई और formula आप यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको formula को change करना होगा जैसे मैं ले लेता हूँ maximum और यहाँ पर जैसी मैं ok press करूँगा तो आप देखेंगे maximum value यहाँ पर represent हो चुकी है दूसरा फाइदा इसका होता है कि जो भी डेटा हमारा show होता है उसका formula यहाँ पर show नहीं होता यानिकी उसका formula यहाँ पर represent नहीं होता वो simple एक value में हमारे सामने represent होती है तो इस तरीके से आप consolidate का use कर सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं या से relationship की relationship का किस तरीके से use किया जाता है तो उसके लिए आपको जाना है relationship वाले टैप पर यहाँ पर हमें पहले से ही कुछ tables बनाई हुई है और इस table को हमें करना का है simple select करके table में convert कर देना है यहाँ पर आपको प्रेस करना होगा अपने keyboard से control प्लस T control T प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको my table has header पर select करना होगा और ok करना होगा तो आपका जो data का वो table में convert हो जाएगा उसी तरीके से दूसरे data को भी आपको select करना है और इसको भी table में convert कर देना है प्रेस कृमर लिचंपको जाने के बाद यहां से आपको select करना होगा, रिलेश्शुषप का सब्सक्न्स नीच करने के बाद यहां पर आपको ङेगा Wipraud इसको select करना के बाद आपको एक छीन का ध्यान रखन नखना है कि दोनों ही table में कोई एक चीज कंधलन होना हय और यहाँ पर आपको select केले तो टीबल है तो लुड़कत हैं अब मैं आपर SELECT करेंगे और उन्म सिलेक्प और कॉलम को सलेक्प करेंगे कॉन सब्सक्ति करणा है तो अपर यहाँ नेम दोस्कोलम चांब बढ़ टाल यहां से पूस्ट करने को सिंपल प्र Bhagण करना है ओखें और यहां पर आप डेखेंगे तेकर दोन ही आफ यह पर साम को हैं apar जाते हैं तो आपास्में मर्च करके इसकी पाइजर बनाने के लिए तो दो टेबल्स को आप merge करके पाइवट टेबल मना सकते हैं और उसके बाद अगर आप चाहें तो result को आप divide कर सकते हैं values के अंदर बेज सकते हैं तो यहाँ पर आप देखें को आपका data पाइवट टेबल में यहाँ पर represent हो जाएगा यानि दो data को आप अपने एक ही टेबल में देख सकते हैं यहीं यूज है हमारे relationship option का तो दोस्तों यह था हमारा data tools का option scenario manager वैसे तो बहुत ही छोटा सा function होता है MS Excel का लेकिन यह बहुत ही बड़े काम करता है basically scenario manager वो company यूज करती है जो product का manufacturing करती है आप यहाँ पर example के तोर पर देखेंगे हमारे पास कुछ items है और उनके price list है और यह जो price list है वो current price list है जो future में कभी भी change हो सकती है या तो इसका amount increase हो सकता है या तो इसका amount decrease हो सकता है तो अब हम लोग अपनी जो total sale का price है या अपने box के ओपर या जो भी हम manufacturing कर रहे हैं उस item की उस item के box के ओपर ऐसा कौन सा rate print करें या तो price बढ़े या गटे इससे हमारे sale price के ओपर कोई भी effect ना पड़े आप देखेंगे जो भी item का price किसी भी item के ओपर अगर कोई price print होता है तो वो कभी घटा बढ़ता नहीं है बेसक उसके raw material का rate यहाँ पर बढ़े हो गटे लेकिन उसका जो actual price होता है वो same price रहता है amount को हम increase or decrease कर सकते हैं अब यहाँ पर बार बार हम अपने sale price को change नहीं कर सकते हैं इस वज़े से हम एक scenario त्यार करेंगे और उस scenario की मदद से हम लोग अपने actual sale price को यहाँ पर define करेंगे कि हमारा sale price क्या होना चाहिए आप देखेंगे हमने सभी raw material को plus किया हुआ है यानि इसके जितने भी amounts है उसको हमने यहाँ पर plus किया हुआ है तो इसका total cost आ रही है हमारी वो 12,500 की आ रही है यानि मार लिजए हम एक CPU manufacture कर रहे है उस manufacturing के अंदर हमारी जो costing आ रही है वो costing अगर हम उसे include करते हैं तो वो 12,500 रुपे की costing आ रही है जिसके ओपर हमने 10% का profit अपना add किया हुआ है 1250 रुपे इसका total amount बन गया वो 13,750 रुपे बन गया अब हम इसे किस rate में sale करें जिससे future में हमें कभी loss नहीं होगा तो ये चीज़ आप किस तरह से कर सकते हैं मैं इसकी complete video आपको बताने वाला हूँ तो बने रही है हमारे साथ अगर आपको हमारे ये video पसंद आए तो चैनल को like कीजेगा subscribe कीजेगा और अपने सभी दोस्तों में share जरूर कीजेगा तो चलिए शुरू करते हैं आपको करना क्या है simple सबसे पहले आपको एक table create कर लेनी है जो भी manufacturing आप कर रहे है जिस भी item की manufacturing कर रहे है उस raw material को यहाँ पर लिख लेना है और उसके prices लिख लेना है इस सभी item को select करना होगा select करने के बाद आपको जाना होगा data type के अंदर और data type के अंदर जाने के बाद यहाँ से आपको जाना होगा what if analysis के अंदर आप यहाँ पर देखेंगे आपके सामने एक option आजाएगा what if analysis आपको यहाँ पर click करना होगा इस पर click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने एक option आजाएगा scenario manager का तो इस वाले option पर आपको click कर देना है scenario manager पर जब आप click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने एक dialogue box open होगा इस तरीके से और इस dialogue box के अंदर आपको select करना है add यानि हम सबसे पहले minimum cost को add करेंगे और उसके बाद maximum cost को add करेंगे और उसके बाद दोनों का comparison करेंगे तो सबसे पहले हम लोग इस add पर click कर लेते हैं click करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने एक dialogue box और open हो जाएगा इस तरीके से तो यहाँ पर आपको क्या करना है आपना scenario का नाम देदेना है जैसे मैं यह सामने sell address और amount यहाँ पर show हो गया अब इसके तरह में करना क्या है मालीजे future में जो अभी हमें item 1250 रुपे का मिल रहा है यह 1250 से घट करके मालीजे 1250 रुपे हो सकता है यानि इतना तो हम अंदाजा लगा ही सकते है कि किस चीज की value कितनी जादा कम हो सकती है किस चीज की value कित सामसे हम यहाँ पर अपने rate को define कर लेंगे तो चलिए इस rate को define कर लेते हैं हम यहाँ पर type कर लेते हैं 1250 की जगा 1200 रुपे और इसके बाद यहाँ पर 3000 की जगा हम दे देते हैं इसको 2800 और इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे 550 रुपीज है तो इसको हम दे देते 500 रु आपके सामने एक add option होगा, इस add वाले option पर आपको click करना है, add पर click करने के बाद आपके सामने फिर से एक dialog box open होगा, और यहाँ पर आप दूसरा नाम लिखेंगे, यानि maximum cost लिखेंगे अपनी, तो यहाँ पर हम लिख देते है maximum price, इसके बाद आपको ok करना होगा, ok करने के आपको करना है, ध्यान रखना है, आपको करना है, ध्यान रखना है, आपको add पर click नहीं करना, अब आपको करना है, ok पर click, जैसे आप ok पर click करेंगे, आपके सामने minimum और maximum जो हमने अभी scenario set किया था, वो यहाँ पर show up हो गया, अब आपको जाना कहा है, अब आपको सीधे चले जाना है, यहाँ पर summary वाले option पर, इस summary पर जैसे आप click करेंगे, तो यहाँ पर ok कर देंगे, और अगर आपको scenario सिर्फ summary चाहिए, तो यहाँ पर हम summary को select करके ok करेंगे, तो फिलाल हमें summary चाहिए, हम summary देखना चाहते है, यहाँ पर हम summary को select करेंगे, और यहाँ पर हम इसे कर देंगे, ok, लेकिन यहाँ पर आपको एक बात का और ध्यान रखना ह होगा जब आप इसे okay करेंगे तो यहाँ पर यह जो एक बार क्लिक कर देते हैं इसने उसका यहाँ पर ले लिया और इसे हम कर देंगे okay करने के बाद आप देखेंगे हमारी सिनेरियो यहाँ पर तयार हो चुकी है मैं इसको थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ आप देखेंगे यहाँ पर हमारी जो current value है वह यहाँ पर आ गई और यहाँ पर जाने के बाद माली जे हमारी जो value थी वह 13,000 रुपे आई है जिसके ओपर हमारा 10% का profit है और इसके बाद इसकी जो total cost बनेगी वो बनेगी हमारी is equal to इन दोनों को हम आपस में into कर देते हैं multiply कर देते हैं तो 13,000 रुपे हमारी total आपकी cost आगई profit की आप आपका जो भी price है यानि 13,000 रुपे को पर हम क्या करेंगे is equal to 13,000 रुपे में हम plus कर देंगे इस profit को तो हमारी जो value आएगी वो 14,300 रुपे यानि 14,300 रुपे हमें आपर rate को print कर सकते हैं तो यही था हमारा scenario manager अब मैं आपको चीज और दिखा देता हूँ यहाँ पर आप देखेंग जब भी हम scenario की summary देखेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने sell के addresses शो हो रहे हैं जो की hashtag में हमारे सामने show हो रहे हैं अब यहाँ पर अगर हमें क्या चाहिए हमें items का name चाहिए मैं चाहता हूँ यहाँ पर जो names है items के वो items के name यहाँ पर show हो जाए तो इसके लिए आपको करना क्या होगा आपको sheet 1 पर जाना होगा और यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा यह जो price list है इन सभी का आपको criteria name change करना होगा यहाँ पर जैसे हमने click किया तो यहाँ पर आप देखेंगे इसका जो cell का address है वो D7 है तो D7 की जगह हम लोग को करना क्या है D7 की जगह हम लोग को रख देता हूँ तो इसके लिए आपको करना क्या है simply इस cell पर click करके रखना है आपको यानी 1200 जिसमें आपका amount है 1250 का इसके हमने click करके रखा है और यहाँ पर हम इसके cell address को नाम देते थे cabinet और फिर प्रेस करना आपको एंटर एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको इसको नाम दे देना है CPU एंटर प्रेस करना है उसके बाद यहाँ पर इसको नाम दे देना है SMPS एंटर प्रेस करना है और इसके बाद यहाँ पर इसको नाम दे देना है motherboard बोड़, और इसके बाद यहां से क्लिक करके नाम दे देंगे हम लोग RAM और यहां पर हम इसका नाम देते है HDD यानि Arctic Strive तो इसके complete होने के बाद अब हम इमें करना क्या है, फिर से हमें scenario तयार करनी होगी तो हम फिर से scenario तयार करके देखते हैं आपको खरना है, simple cell के address को select करके रखना है, data tab के अंदर जाना है data tab के अंदर जाने के बाद आपको वापस से, what if analysis में जाना है यहाँ से आपको scenario manager को फिर से select करना है, और select करने के बाद same उसी तरीके से हम लोग cost इसको add करेंगे, तो यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं, माली जे पहले हमने जो add किया था इसको हम यहाँ से delete कर देते हैं, delete करने करने के बाद फिर से हम एक नई sheet त्यार कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम add करेंगे, add करेंगे, यहाँ पर हमने दे दिया minimum cost क्या होगी इसकी, हमने इसको ok किया, ok करने के बाद यहाँ पर हम दे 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 जैसे minimum cost हमारी क्या थी, आप अपने इसाब से जो भी value type करना है, जैसे मैंने बता है था को आप कर सकते हैं तो मैंने minimum cost दे दिया 1200 rupees और यहाँ पर हमने दे दिया 3800 और यहाँ पर दे दिया 500 यहाँ पर दे दिया 300-000 यहाँ पर दिया आमने 900 और हमने कर दिया इसको add यहाँ पर maximum cost ले लेंगे, enterpress करेंगे enterprise करने की बाद यहांपर maximum cost cetteies जैसे हमने टाइप कर लिया 1300 रुपे और इसकी बाद हम ले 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 यहांपर 3200 रुपे और यहांपर ले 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 हुआ 1500 रुपे जाहाँ आप देखेंगे यहांपर minimum cost और maximum cost दोनों यहांपर शो हो गई अब आपको simply करना है, summary पर click करना है, यहाँ पर आपको total range select करके रखना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर यह range select होनी चाहिए, जब आप summary create करेंगे तो, पर इसके बाद आपको simple okay कर देना है, okay करने के बाद आप देखेंगे, आपकी यहाँ पर current value त्यार हो च और maximum cost यहाँ पर show हो गई, तो इसी को कहा जाता है scenario manager, MS Excel में गोलसिक का जो feature है, वो बहुत ही बैतरीन feature है, जिसका use किया जाता है किसी भी target को complete कर दे के लिए, जैसे example के लिए आप देखेंगे, आपर हमने कुछ data लिया हुआ है, जिसके इंदर हमने कुछ price list को add किया हुआ ह यहाँ पर आप देखेंगे, plastic का जो price है, 1000 है, power का जो price है, वो 500 है, PVC का price हमने mention नहीं किया हुआ है, labor का charges हमने 400 mention किया हुआ है, इन सभी को जब हम total करेंगे, तो यहाँ पर जो हमारा answer आएगा, वो 1900 रुपे का आएगा, इस पर हमने sum का formula यूज किया हुआ है, अब मेरा जो target है, वो target है, 25 रुपे का, यानि मैं चाहता हूँ, यहाँ पर जो total amount आना चाहिए, वो 25 रुपे का जो price होगा, वो क्या होगा, यानि हमें target पता है, कि इस पर क्या answer आना चाहिए, तो PVC pipe का जो price है, वो क्या होना चाहिए, तो इसके लिए हम लोग use करेंगे, गोल सिक का, तो के लिए हमें करना का है, सबसे पहले, total value को select करके रखना है, और इसके बाद हमें जाना है data type के अंदर, data type के अंदर आपको जाना है, what if analysis और यहाँ पर आपको जाना है, goal seek option के ऊपर, goal seek option पर जैसी आप click करेंगे, तो आप देखेंगे, हमारा जो set cell value है, वो यहाँ पर select हो च चाहिए, तो हमने यहाँ पर changing cell ले लिया, PVC pipe का, याँ यहाँ पर जो भी value है, वो input हो जाए, और यहाँ पर हमारा जो data है, वो 25 रुपे शो हो जाना चाहिए, जैसे हमें यहाँ पर ok पर press करेंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर हमारी value 600 add हो चुकी है, और यहाँ पर हमा हमारा minus b हो जाएगा, तो इसके लिए क्या करना है, आपको सेम उसी तरीके से total को select करके रखना है, what if analysis के अंदर जाना है, यहाँ से आपको goal 6 select करना है, total value आपको select करनी है, two value के अंदर हम value अपनी डाल देते हैं, कि हमें कितनी value चाहिए, तो हम देते हैं यहाँ पर 1800, उसके by changing cell हमारा क्या होना चाहिए, माली जी हम plastic में change करना चाहते हैं, plastic को हमने select किया और जैसे में आपर ok press करेंगे, तो यहाँ पर value हमारी decrease हो जाएगी, और हमारा जो answer था, वो यहाँ पर manage हो जाएगा, तो इस तरीके से आप goal 6 option का use कर सकते हैं, इसके बाद का जो हमारा next option है, व data को, और यहाँ पर इस option पर click करके fill series पर click कर देना है, यहाँ पर आपको जो value रखनी हो 10 तक रखनी है, 11.com delete कर देते हैं, इसके बाद आपको इस वाले one को यानि तीसरे वाले one को फिर से select करना है, और यहाँ से आप इसे जितना ले जाना चाहें, उतना ले जा सकते हैं, और उसके बाद यहाँ पर इसको भी fill series कर देना है, यानि जितनी आप table बनाना चाहते हैं, उतना आप इसे drag कर सकते हैं, drag करने के बाद आपको क्या करना है, इस तीसरे वाले one पर click करना है, simply, और is equal to का use करना है, is equal to use करने के बाद आपको पहले वाले one को select करना है, और multiply करना है, दूसरे वाले one से, और इसके बाद press कर देना है, enter, one into one अगर हुआ, तो यहाँ पर जो answer आएगा, one ही आएगा, यानि one into one, one ही होता है, और इसके बाद अब आपको क्या करना है, पूरा का पूरा data इस तरीके से select कर लेना है, उपर के दोनो one को छोड़ कर, अब यह पूरा का को select करेंगे, और यहाँ पर जैसी आप यहाँ पर ok press करेंगे, तो आप देखेंगे, आपकी table यहाँ पर generate हो चुकी है, यानि two one जा two, two two जा four, यह आप जितनी ज़्यादा table बनाना चाहें, उतनी table आप यहाँ पर create कर सकते हैं, तो इस तरीके से आप use कर सकते हैं, data table का, इसक जन्वरी की अगर हम sale देखें, तो जन्वरी की हमारी sale है, फर्वरी की sale है, मार्च की sale है, इस तरीके से हमने sales define की हुई है, यहाँ पर 6 July की जो हमारी sale है, वो नहीं है, उसका data हमारे पास नहीं है, इसी तरीके से आगे का जो data है, वो भी हमारे पास नहीं है, यानि माल इस तरीके से हमारा यह database बना हुआ है, यानि जिस तरीके से हमारे data loss में जा रहा है, या profit में जा रहा है, यह आपको एक graph बना करके दे देगा, जिसमें आपको पता चल जाएगा, कि अगर आपकी value increase होगी, तो कितनी increase हो सकती है, और अगर decrease होगी, यहाँ पर आप देखेंगे, हमारा एक graph बन गया है, जिसकी मतबस से हमें यह पता चल जाएगा, कि हमारा जो data है, वो आगे आने वाला जो future है हमारा, वो सीधे जाएगा, या उपर growth करेगा, और उपर growth करेगा, तो कितना growth कर सकता है, और decrease करेगा, तो कितना ज़्यादा degrees कर सकता है, तो इस तरीके से आप इसकी forecast create कर सकते हैं, forecast sheet create कर सकते हैं, आपको जाना होगा data type के अंदर, और यहाँ पर आप देखेंगे, आपका एक function है outline का, outline के अंदर आपको दिखाए देगा group, ungroup, और subtotal का option, इस option का use कहां होता है, किस तरीके से इसका use किया जाता है, आज हम यह जानने वाले हैं, इसका जो basically use किया जाता है, वो mostly MIS report के अंदर इसका ज़्यादा use किया जाता है, MIS की full form होती है management information system, जब भी हम छोटे से छोटे data को एकठा करते हैं, और एक बड़ा data बनाते हैं, और उस data को अगर हम अपने officers के सामने, या management के सामने represent करते हैं, तो उसको represent करने के लिए, हमें बहुत ही short तरीके से उसको represent करना होता है, ताकि हमारे officers और management उस data को समझ पाए, तो इसका जो काम है, इसका जो use है, वो basically आपके बड़े से बड़े data को, एक short data में convert करके, आपके officers को analyze करने के लिए, तो चलिए एक एक करके हम इन सभी options का use समझते हैं, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए, तो चैनल को like, comment, share जरूर कीजएगा, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, ग्रूप को आप row-wise, column-wise दोनों तरीके से कर सकते हैं, तो फिलाल हम row-wise करके देखते हैं, हमने group को select किया, यानि हमने mouse की group को select कर लिया है, यानि जितना भी mouse का हमारा data था, हमने उसे select कर लिया है, select करने के बदद आपको simply group पर जाकर के click कर देना होगा, click करने के बदद आपके सामने एक option आएगा, row का और column का, आप इसे किस तरीके से group करना चाहते हैं, row-wise या column-wise तो हमने ले लिया row और simply आपको ok पर प्रेस कर देना है, जैसी आप ok प्रेस करेंगे, तो आप देखेंगे, आपके सामने यहाँ पर minus का निशान शो हो जाएगा, इस minus के निशान पर जैसी आप click करेंगे, तो आपका जो data था वो hide हो जाएगा, यानि जितना भी mouse का data था, वो यहाँ पर आपका hide हो जाएगा, आप देखेंगे, हमारा एक data हम से छूट गया था, जो कि हमने अभी इसको add नहीं किया था, तो इसको हम वापस से remove करके दुबारा से add करते हैं, इसके लिए हम यहाँ पर वापस से ungroup पर click करेंगे, जैसी आप ungroup पर click करेंगे, आपका data यहाँ पर row wise unhide हो जाएगा, तो हम पूरे के पूरी data को वापस से select करते हैं, और उसकी बाद वापस से group पर click कर देते हैं, और यहाँ पर ok press कर देते हैं, अब आप देखेंगे, जैसी आप minus पर click करेंगे, आपका data यहाँ पर hide हो जाएगा, और plus पर click करेंगे, तो वापस data यहाँ पर show हो जाएगा, corner में आप देखेंगे, आपके सामने एक और feature है, यहाँ पर hide और show का, जैसे आपर minus पर click करेंगे, तो आप देखेंगे, आपका data है, यहाँ पर hide हो गया है, और अगर आप plus पर click करेंगे, यहाँ पर तो आप देखेंगे, आपका data यहाँ पर show हो जाएगा, तो इस तरीके से भी आप इसे कर सकते हैं, इसके बाद हम और भी data को group या उन group कर सकते हैं, जैसे वाली जैं हमने UPS को select किया, और UPS को select करने के बाद, यहाँ पर आपने group पर select किया, और group को select करके यहाँ पर OK कर दिया, OK करने के बाद आप देखेंगे, हमारा जो data है, वो यहाँ पर यह भी group में convert हो चुका है, इसको भी आप minus कर सकते हैं, और इसको भी minus कर सकते हैं, और show कराने के लिए आप जैसी plus पर click करेंगे, आपका data यहाँ पर show हो जाएगा, तो इस तरीके से आप अपने data को show करा सकते हैं, और hide करा सकते हैं, इसके बाद आपको इसे clear करना है, यानि जो भी आपने group या ungroup किया हुआ है, उसे clear करना चाते हैं, तो पूरी data को आपको select करना होगा, select करने के बाद आपको जाना होगा, outline के उपर, और यहाँ पर आपको clear outline पर click कर देना होगा, जैसे आप clear outline पर click करेंगे, आपका पूरा data यहाँ आपको clear हो जाएगा, जो भी आपने group या ungroup किया होगा, वो सब कुछ clear हो जाएगा, इसके बाद का जो next feature है, वो है subtotal, यह बहुती बहतरीन feature है, एकसल का, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, data को वापस से, पूरा select करना होगा, select करने के बाद यहाँ पर आपको जाना होगा, subtotal पर, subtotal को select करने के बाद, अब यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सामने एक option लिखा हुआ आएगा, at each change in, यानि किस के अंदर आप change करना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर लेंगे items को, कि हम items के अंदर change करना चाहते हैं, और item के अंदर आप कौन सा function use करना चाहते हैं, तो यहाँ पर विलाल हम sum का function use करेंगे, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो भी हमारा data हो, यानि mouse है, तो माइस की जो भी range है हमारी total, उनका grand total आजाए, उसी तरीके से keyboard की जो भी अलग-अलग range है, उन सब भी वो plus करके, यहाँ पर हमारे सामने represent कर दे, तो इसलिए हम यहाँ पर select करेंगे sum को, और यहाँ पर आपको price को select करना होगा, क्योंकि price को हमें यहाँ पर press कराना है, और simply आपको ok press कर देना है, तो आप देखेंगे, आपका mouse का total था, वो यहाँ पर आपके सामने represent हो गया, 150, 130, 165, 180, अगर इन सबको आप total करेंगे, तो 625 यह आपका answer आएगा, इसी तरीके से आप देखेंगे, यहाँ पर आपका सारा data grand total में convert हो चुका है, उसी तरीके से अगर आप नीचे जाते हैं, तो नीचे आप देखेंगे, आपका grand total यहाँ पर आपके सामने represent हो जाएगा, यहाँ जो भी आपने total किया है, इन सबी का grand total आपके सामने यहाँ पर represent हो जाएगा, यहाँ पर आप data को minus करेंगे, तो आपका data यहाँ पर hide हो जाएगा, और इस तरीके से आप अपने data को hide करके, उनका grand total represent करा सकते हैं इस तरीके से आप अपने data में बता सकते हैं कि आपने total purchasing की थी mouse की वो इतने की की थी keyboard की total purchasing आपके इतने की हुई है UPS की total purchasing आपके इतने की हुई है SMPS की total purchasing आपके इतने की हुई है और सबका grand total हम निकाले तो यहाँ पर इस सबका grant total अपके सान्फ में represent हो जाएगा इसके बाद अगर आपका इसे show कराएंगे तो show पर जैसी आप click करेंगे यहाँ पर आपका data वापस से show हो जाएगा और अगर आप hide पर click करेंगे वापस से आपका data here पर hide हो जाएगा तो इस तरीके से आप अपने डेटा को बहुत ही शौट तरीके से रिलाइस कर सकते हैं तो दोस्तो यही था हमारा ग्रूप और अन्ग्रूप का आप्शन अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आयो तो चैनल को लाइक, कमेंट, शेर ज़रूर कीजेगा धन्याँ तमशकार दोस्तों, मैं हूँ विनोद, और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे MS Excel के प्रूफिंग ब्लॉग के बारे में जिसमें सबसे पहला आप्शन आपको दिखाई देगा स्पैलिंग का वैसे तो हम सब जानते हैं कि MS Word के अंदर अगर कोई भी स्पैलिंग मिस्टेक होती है तो red color की underline से वो हमें represent कर देता है कि वहाँ पर स्पैलिंग मिस्टेक है और हम उसे easily find करके उसकी जगा correct word को replace कर सकते हैं लेकिन MS Excel के अंदर ऐसा नहीं है MS Excel के अंदर हमें खुद से data को find करना पड़ता है spelling correction को find करना पड़ता है और उसके बाद उसकी जगा पर जो भी words होते हैं जो correct words होते हैं उसको add करना पड़ता है तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहला option आपको दिखाई देगा spelling का जैसे हम spelling पर click करेंगे सबसे पहले आपको दिखाई देगा ignore once का अब आप देखेंगे यहाँ पर हमने class की spelling mistake की हुई है हमने कुछ spelling इसमें जानबूच कर mistake की है ताकि हम सभी option का use आपको बता सकें अब यहाँ पर आप सबसे पहला option आपको दिखाई देगा ignore once का ignore once तब use किया जाता है जब हम इसे ignore करना चाते है यानि जब हम इसकी spelling को correct नहीं करना चाते है इसको change नहीं करना चाते है उस situation में हम use करेंगे ignore once का इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने एक और option है ignore alls का यानि आपके पास जो भी class की spelling है आप इसको पूरी sheet में यही spelling रखना चाते है इसको change नहीं करना चाते है तब उस situation में आप ignore alls का use करेंगे इसके बाद हम फिलाल इसको change कर लेते हैं यहाँ पर हमने इसकी spelling को correct कर दिया यहाँ पर हमने subject की spelling को भी mistake किया हुआ है हम इसको भी फिलाल change कर देते हैं, change और change all, आप देखेंगे यहाँ पर एक change का option है, और change all का option है, change all का option इसलिए use किया जाता है, कि जैसे माल लीजे हमने subject की spelling अगर कहीं और भी sheet में गलत कर रखी है, तो अगर हम change all पर click करेंगे, जहाँ पर भी इसकी spelling गलत होगी, वहाँ पर यह automatically उसको suggestion words से replace कर देगा, तो हम इसे change all कर देते हैं, change all करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे 6 की spelling भी गलत है, हम इसको भी change कर देते हैं, और अब आप देखेंगे, यहाँ पर हमारी English की spelling गलत है, और यहाँ पर कुछ similar words, यानि कुछ suggestion words हमारे सामने represent कर रहा है, अब इसके बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने एक feature और है, autocorrect का, तो हम इसको भी आपको clear कर देते हैं, autocorrect का जो option है, वो तब use किया जाता है, जब similar words, यानि suggestion words में जो पहला word है, वो हमें हर जगा पर replace करना हो, जैसे माल लीजे, यहाँ पर हमने English की spelling mistake की हुई है, और यहाँ पर suggestion word में English सबसे top number पर यह spelling शो कर रहा है, और अगर हम इसे autocorrect कर देते हैं, तो जितने भी words हमारे first suggestion word के अंदर होंगे, वो उसको automatically correct करके represent क तो हम इसे autocorrect कर सकते हैं, इसे भी autocorrect कर सकते हैं, और इसे भी autocorrect कर सकते हैं, अब आप देखेंगे हमारी सारी spelling यहाँ पर correct हो चुकी है, हमने सारी spelling को यहाँ पर add करा लिया है, तो इसमें से हम कुछ spelling को mistake करते हैं, और फिर से उस option को हम open करते हैं, तो हमने यहाँ यहाँ अब आप देखेंगे, एक option हमारे सामने शो हो रहा है, add to dictionary का, add to dictionary तब use किया जाता है, उस situation में use किया जाता है, जब हम इस spelling को MS Excel की dictionary में add करना चाहते हैं, जब भी हम इसमें add to dictionary का use करेंगे, तो यह जो हमारी spelling है, यह इसमें add हो जाएगी, और next time इसका error यह represent नहीं करेगा, त इसमें आप जिस language के through, इसमें spelling चेक करना चाहें, वो यहाँ पर easily चेक कर सकते हैं, तो यह था हमारा spelling option, अब इसके बाद आप देखेंगे, तैश और option, अब इस option का जो basically use किया जाता है, वो use किया जाता है similar words find करने के लिए, जैसे आप example के लिए यहाँ पर देखेंगे, हमन word चाहिए, यानि यह make word यहाँ पर हमें better नहीं लग रहा है, मैं चाहता हूँ यहाँ पर कोई और word आ जाए, तो इसके लिए हम यहाँ पर right click करेंगे, simple इसको copy करेंगे, copy करने के बाद threshold option पर हम जाकर के इसे simply click करेंगे, click करने के बाद हमें simple यहाँ पर जो भी options हैं इसको clear कर यहाँ पर इसे paste कर देना है, paste करने के बाद जैसे हम यहाँ पर enter paste करेंगे, enter paste करते ही आप देखेंगे, यहाँ पर इससे मिलते जुलते जो भी words हैं यानि इसके similar words जो भी हैं वो यहाँ पर आपके सामने represent हो जाएंगे, यानि कहने का मतलब यह कि जो भी पर्यावाची शब हैं आपके सामने यहाँ पर show हो जाएंगे इसमें से आप इसकी जगा पर जो भी word रखना चाहें वो easily यहाँ पर रख सकते हैं आप यहाँ पर इसकी जगा create भी रख सकते हैं हम इसकी जगा पर यहाँ पर कोई word search कर लेते हैं तो इस तरीके से आप इसके similar words को find कर सकते हो यहाँ इसके परयावाची शब्दों को find कर सकते हो इसके बाद का जो हमारा next option है वो workbook statics का है तो इसके लिए हम sheet 1 पर चले जाते हैं sheet 1 पर जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने कुछ option दिखाई दे रहा है यानि हमने कुछ tables ली हुई हैं इस पर जैसी हम click करेंगे click करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर कुछ option हमारे सामने नजर आ रहे हैं work statics basically क्या काम करता है हमारी sheet पर या हमारे workbook के उपर जितना भी data होता है, जितनी भी table हमने लिए होती है, जितना भी formula हमने लगाया होता है, जितने भी cell के अंदर हमने data type किया होता है, या जितनी भी sheets हमने लिए होती है, उन सभी की information ये represent करता है, जिसमें आप देखेंगे, यहापर सबसे पहले option आपको ending है, वो यहाँ पर है, और यहाँ पर आप देखेंगे, इसका जो cell address है, वो E8 है, तो वही चीज हमें ये represent कर रहा है, इसके बाद आप देखेंगे, यहाँ पर cell with data, यानि कितने cells के अंदर हमारे data है, तो यहाँ पर अगर आप इसको count करते हैं, और यह जो column 1, column 2, column 3 है, इनक वो simple 1 table ली हुई है, इसलिए यहाँ पर table 1 नजर आ रहा है, इसके बाद अगर हम बात करें, फॉर्मला की, तो यहाँ पर हमने formula कितना use किया हुआ है, तो 7 cells के अंदर हमने formula use किया हुआ है, आप इनको अगर count करते हैं, तो यहाँ पर 7 cells के अंदर हमारे पास formula है, यहाँ represent कर देगा, इसके बाद आप नीचे देखेंगे, यहाँ पर एक और option आपके सामने नजर आ रहा है, workbook का, तो यहाँ पर आपके सामने workbook बता रहा है, यानि हमने जो sheets ली हैं, वो total 3 sheets ली हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे, sheet 1, sheet 7th और 6th के नाम से हमने एक sheet ली हुई है, यहाँ पर हमारी total sheets 3, यहाँ पर represent कर रहा है, इसके बाद अगर हम बात करें, sell with data की, अगर इस data को हम count करते हैं, और जो भी हमने इन सभी sheets के अंदर data type किया हुआ है, उसको count करें, तो total 86 words बनते हैं, यानि 86 words हमने यहाँ पर fill up किया हुआ है, table की बात करें, तो पूरे workbook के अ यानि हमने अपनी sheet पर क्या क्या कितना कितना रखा हुआ है, यह सब कुछ यहाँ पर represent करता है, तो दोस्तों यही था हमारा proofing option, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो, तो चैनल को like, comment, share जरूर कीजेगा, धन्यवाद, इसके अंदर आप देखेंगे, यह हमें कुछ errors represent कर रहा है, और कुछ warnings को represent कर रहा है, बेसिकली इसका जो use किया जाता है, वो use होता है, जो इतना भी हमने database तयार किया हुआ है, उसके अंदर जितने भी mismatch होते हैं, या जितने भी errors होते हैं, उन सभी को represent करता है, जैसे आप देखेंगे, सबसे पहला option यहाँ पर आप लग-देखेंगे, Missing Alternative Text, इस पर जैसे हम click करेंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे, शीट 1 पर हमें एक picture represent कर रहा है, जो missing बता रहा है database थे, दूसरा option पर अगर हम click करेंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे, यह हमें colors के बारे में represent कर रहा है, जैसे हम इस पर click करेंगे, और इस cell address पर click करेंगे तो directly हमें इस cell पर ले जाएगा जहांपर colors difference है यानि यह बता रहा है हमें कि हमने यहांपर दो colors का use किया हुआ है जो दोनों colors हमारे अलग-अलग cells के अंदर represent हो रहे हैं इसके बाद अगर हम warning के अंदर जाते हैं और warning के अंदर देखेंगे यहांपर merge cells के बारे में बता रहा है यानि कि हमने इस पूरे database को बनाने के लिए 12 cells को merge किया है यानि 12 बार हमने cells को merge किया इस पर जैसे हम click करेंगे तो उसकी पूरी list हमारे सामने represent हो जाएगी और जिस भी cell address पर हम click करेंगे उस cell address हमें show करेंगा कि हमने कहां कहां पर cells को merge कर रखा है वो सारे merge cells यहां पर represent करेंगा इसके just नीचे अगर हम जाएगे तो यहां पर दिखाएगा हमें default sheet name इसका मतलब यह है कि यहां पर देखेंगे हमने sheet का नाम दिया हुआ है personal monthly budget के नाम से और यहां पर यह जो sheet 1 है वो default है यानि MS Excel by default जो sheet का नाम लेता है यह वो show कर रहा है तो जैसे हम default sheet पर click करेंगे default name के sheet पर click करेंगे और यहां पर हम जैसे sheet 1 पर click करेंगे तो हमें यह represent कर देगा हमारी next sheet पर यानि कि यह हमारी default sheet है और यह हमने खुद से database को create किया हुआ है इसके बाद का जो next option है उसकी अगर हम बात करें तो वो हमारा option है alt text का alt text यूज किया जाता है जैसे माल लीजे हमने sheet 1 पर example के लिए एक image ली हुई है और इस image पर हम जो भी नाम लिखते हैंगे यानि इस option पर जा करके हम पहले इस picture को select करते हैं और activity option पर जा करके हम alt text को select करते हैं और यहाँ पर हम कोई भी comments यानि कोई भी text जो भी word हम इस पर type करेंगे वो word by default इस image के नाम से save हो जाएगा और जब भी हम इसे देखना चाहेंगे तो हम इसे देख सकते हैं तो मैं आपको करके दिखाता हूँ जैसे माल लिजे यहाँ पर मैंने लिख दिया my sweet baby और then इसके बाद मैं इसको यहाँ से cut कर देता हूँ cut करने के बाद जैसे ही मैं activity option पर दुबारा से जाऊँगा और alt text पर click करूँगा जैसे ही इस image को मैं select करूँगा तो मेरा वो text जो मैंने comment type किया था वो comment यहाँ पर show करेगा यानि इस image के बारे में जो भी comment हम यहाँ लिखेंगे वो यहाँ पर permanently save हो जाता है इसके बाद का जो next option आप देखेंगे वो है format as table का यानि जो भी हमने sheet बना रखी है अगर हम इसके format को change करना चाहते हैं तो यहाँ से हम इसे change भी कर सकते हैं तो इसके लिए हमें करना क्या है हमें simply select करना है किसी भी database को और यहाँ पर जाकर के format table को select करना है यहाँ पर आप देखेंगे different types के आपको tables मिलेंगी जैसे माली जा हम इस data को select कर लेते हैं और इस data का table का जो look up है उसे change करना चाहते हैं तो यहाँ देखेंगे आप different types के look ups आपके सामने show हो जाएंगे इसमें से कोई भी look up आप select कर सकते हैं जो भी आपको better लगे इसके बाद का जो next option है वो unmerge cells का है यहाँ पर भी हमने बहुत सारे cells को merge किया हुआ है तो मैं आपको एक दुबारा से cell merge करके और unmerge करके दोनों ही दिखाता हूँ तो sheet 1 पर चला जाता हूँ यहाँ पर मैंने कुछ cells को select किया और home tab से जाकर के यहाँ पर मैंने इसको merge कर दिया Merge and centers पर click करने के बाद हमारे काफी cells merge हो गए है इसको मुझे वापस से unmerge करना है तो यहाँ पर options हाता है unmerge का आप यहाँ पर कर सकते हैं लेकिन यही option आप देखेंगे तो review tab के अंदर यहाँ पर accessibility option में भी दिया हुआ है जैसे आप unmerge cell पर click करेंगे तो यह हमारा data वापस से unmerge हो जाएगा याँ हमने जो भी cells को merge किया था वो वापस से unmerge हो जाएगा इसके बाद का जो next option आप देखेंगे option accessibility का है इस पर जैसे हम click करेंगे तो हमारे सामने कुछ settings उपन हो जाएंगी जिसको आप अपनी requirement के according change कर सकते है इसके बाद का जो next option है उस पर अगर हम click करते हैं यह accessibility helper तो directly यह हमारी web page पर ले जाएगा Microsoft Office के web page पर जिसके बारे वे यहाँ पर और भी information दी हुई है आप यहाँ से उसे read कर सकते है इसके बाद हम बात करें next option की तो next option आप देखेंगे यहाँ पर smart look up का option है smart look up पर जैसे हम click करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने एक dialogue box उपन हो जाएगा यानि एक तरीके से हम कह सकते हैं हमारे पास being browser उपन हो जाएगा और इस पर click करके हम कोई भी searching कर सकते हैं जैसे मालीजे हम search करते हैं India और जैसे हम enterprise करेंगे तो आप देखेंगे इंडिया की जितनी भी information इसके पास होंगी इस browser के उपर वो सारी information यहाँ पर हमारे सामने represent कर देगा इसके अलावा आप यहाँ पर और भी options देख सकते हैं मोर्स में जाएंगे web open कर सकते हैं media open कर सकते हैं help भी ले सकते हैं तो एक तरीके से इसका जो use किया जाता है वो use होता है कि आप बिना browser को open किये यहीं से ही आप किसी data को search कर सकते हैं उसकी information को get कर सकते हैं कोई भी word और उसी word को select करके हमने translate पर click किया translate पर click करने के बाद जिस तरीके से हमारा google translator work करता है सिम उसी तरीके से हमारा ये translator भी काम करता है यहाँ पर आप देखेंगे detective जो language है हमारी वो English है और यहाँ पर जो हमारी change language है यानि जिसमें हम translate करना चाहते हैं यहाँ से आप चाहें तो different types की languages आपको show होंगी जिस language को select करके ok करेंगे यह हमारी भाषा उसी language में convert हो जाएगी यहाँ देखें वो भाषा हमारी change हो चुकी है इस तरीके से आप translate option का भी use कर सकते हैं इसके बाद हम बात करें next option की तो next option है हमारा comments का comments का use किया जाता है आप particular किसी word को select करके उसके उपर comment दे सकते हैं जिस तरह से हमें book read करते हैं और read करते समय हमें कोई word important लगता है तो हम अपने pen से या pencil से उसको mark कर देते हैं same as it is उसी तरीके से यहाँ पर comments के माध्यम से आप इसके बारे में कुछ भी लेख सकते हैं इसके बारे में जो भी आपको comment देना है वो यहाँ पर comments type कर सकते हैं जितने भी word पर आपको comment डालना है उतने भी word पर आप यहाँ पर comments type कर सकते हैं वो comments आप देखेंगे, red color से में आपको represent करेगा, इसके अलावा show comments पर जब आप click करेंगे, तो जितने भी आपके comments होंगे, वो सभी comments आपके show comments पर show हो जाएंगे, और इसे height करेंगे, तो वापस से ये height हो जाएगा, अगर आप previous comment पर जाएंगे, तो माली जाए हमारा ये बला next comment था, इस पर previous पर जैसे हम click करेंगे, तो ये previous comment पर चला जाएगा, और next पर click करेंगे, तो next comment पर represent हो जाएगा, यहाँ से आप show and height comments कर सकते हैं, यहाँ से भी आप show and height comments यूज़ कर सकते हैं, तो दोस्तों ये थे हमारे कुछ options, MS Excel के, अगर आपको वीडियो हमारा पसंद आया हो, तो चैनल को like, comment, share जरूर कीज़ेगा, धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ विनोद, और आज किस वीडियो में हम जानेंगे, MS Excel के review tab में, जो protect option है, इन सभी options के बारे में, सबसे पहला option आप देखेंगे, यहाँ पर हमारे सामने है protect sheet, protect sheet का जो use किया जाता है, वो use होता है किसी भी data को protect करने के लिए, हमने इस option के बारे में, पिछले home tab में भी आपको समझाया हुआ है, अगर आप home tab में जाते हैं, और यहाँ से आपको select करना है format, और यहाँ पर आप देखेंगे protect sheet का एक option है, इस पर जब आप click करेंगे, तो सेम इसी तरह के से आपका option open होगा, और यही same option आप review tab के अंदर, protect sheet पर भी देख सकते हैं, तो इस option पर जैसे हम click करेंगे, हमारे सामने इस तरीके का एक dialogue box खुलता है, जिसमें हमसे कुछ permissions मांगता है, कि हम किस चीज़ को protect करना चाहते हैं, और किस चीज़ को protect नहीं करना चाहते हैं, जैसे माल लीज़े, यहाँ पर हमने एक option लिया, insert column का, अगर हमने इस जिस चीज़ पर check mark कर रखा है, यानि जिस चीज़ पर हमने tick किया हुआ है, उन सभी को in sheet पर allow किया जाएगा, यानि उन सभी options का allow किया जाएगा, कि आप वो work कर सकते हैं, इसके अलावा जो भी options आपके सामने hide हैं, उन सभी में आप कोई भी editing नहीं कर सकते हैं, जैसे मालेजे हमने एक option यूज़ किया यहाँ पर insert column का, insert column का अगर हम option यहाँ पर tick करते हैं, और यहाँ पर कर देते हैं, इसको password डाल कर okay, तो होगा क्या कि हम इस पूरे cell के अंदर, यानि पूरी sheet के अंदर, हम column को insert कर सकते हैं, और किसी चीज़ को हम insert नहीं कर सकते हैं, यानि अगर हम row को insert करने की कोशिश करेंगे, तो वो insert नहीं होगा, मैं इसको practically आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पर हम simply password यूज़ करेंगे, मालेजे हमने password दे दिया, 111 और इसके बाद हमने ok किया, एक बार और re-enter password मांगता है हमसे, तो दुबारा से हमने वही same password डाल दिया, और enter press कर दिया, अब अगर आप इस file के अंदर कोई भी छेड़खानी करने की कोशिश करेंगे, तो यह साफ मना कर देगा, यह मना कर देगा कि आप इसके अंदर कोई editing नहीं कर सकते, लेकिन हमने जिस चीस को allow किया था, वो editing हम कर सकते हैं, जैसे कि हमने allow किया था कि हम column को insert कर सकते हैं, तो यहापर हमने column को select किया, हम tap पर गए, और यहाँ से हम column को insert कर सकते हैं, अब आप देखेंगे cell insert का option है, इस पर हम जैसे click करेंगे, तो हमारा column insert हो गया, इसी तरीके से अगर आप इसमें कोई और editing करने की कोशिश करेंगे, तो यह आपको साफ मना कर देगा, आप इसके अंदर कोई और extra editing नहीं कर सकते हैं, यह था protect option, हम इसे वापस से unprotect करते हैं, अनप्रोटेक करने के लिए आपको जाना होगा वापस से review tab के अंदर, और यहाँ पर unprotect sheet पर click करना होगा, और यहाँ पर जो हमने password दिया था, वही सेम password डाल करके हमें एक बार ok करना होगा, इसके बाद हम इस file के अंदर कोई भी editing extra कर पाएंगे, तो यह था हमारा feature protect sheet का, इसके बाद आप देखेंगे protect workbook, यह जो protect workbook है, यह पूरी की पूरी sheet पर apply हो जाता है, यानि कि जैसे हम यहाँ पर आप देखेंगे, हमने यहाँ पर तीन sheets लिए वही हैं, city level summary का, day wise trends का, mid का, और payout structure का, इसके अलावा अगर हम और कोई sheet यहाँ पर insert करने की कोशिश करेंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे, हमारे सामने plus का निशान है, इस plus का निशान पर जैसे हम click करेंगे, तो हमारे सामने एक नई sheet open हो जाएगी, लेकिन इसके अलावा अगर हम यहाँ पर इस चीज को protect कर देते हैं, हम चाहते हैं कि इसके अलावा कोई और sheet हमारे सामने insert ना हो पाए, और workbook हमारा सिर्फ इतना ही use में आए, तो हम इसको protect कर सकते हैं, जैसे माल लीजे हम पहले sheet को delete कर देते हैं, यहाँ से right क्लिक किया हमने और sheet को delete कर दिया, उसके बाद protect workbook हमने क्लिक किया और यहाँ पर हम password दे देते हैं, जैसे हमने से बही password दे देते हैं, 111, 111, अब हम इस plus के निशान पर जब भी क्लिक करेंगे, तो हमारी कोई भी नई sheet insert नहीं होगी, यह देखे, कोई भी insert sheet नहीं हो रही है, क्योंकि इसने क्या किया, आपके पूरे workbook को एक protect कर दिया, और आप इसमें कोई extra sheet add नहीं कर पाएंगे, यानि आपने एक data बनाया, data बनाने के बाद आप कोई भी extra sheet add करना चाहेंगे, तो आप add नहीं कर पाएंगे, किसले यूज़ किया जाता है, यह option यूज़ किया जाता है, जैसे माली जे आपके पास बहुत सारा database है, और आप चाहते हैं कि आपने इस file को share किया, share करने के बाद आप चाहते हैं, सिर्फ इतने से ही data में change कर पाएं, जिसको भी आपने फाइल को share किया हुआ है, वो परसन सिर्फ इतने ही data में change कर पाएं, इसके लावा और किसी data को ना share पाएं, तो इसके लिए आप simply क्या कर सकते हैं, एक range को allow कर सकते हैं, कि वो परसन सिर्फ इसी data को edit कर पाएंगा, इसके लावा कोई और data अगर edit करने की कोशिश करेगा, तो यह उसे मना कर देगा, तो इसके लिए क्या करना होगा आपको, हमने यहाँ पर range ले लिया, range लेने के बाद जिस भी हमने data को edit के लिए apply करना है, उसको हमें range select कर लेना है, select करने के बाद यहाँ पर allow edit range को select करना है, और यहाँ पर एक option आपको दिखाए देगा new का, new feature पर जैसी आप click करेंगे, click करने के बाद यहाँ पर आपसे title मांग रहा है, कि आप इसके कोई title दे सकते हैं, कि भाई इसको किस लिए edit करना चाह रहे हैं, उसका कोई title दे दीजिए, जैसे हम edities का title दे देते हैं, then इसके बाद आप देखेंगे, range यहाँ पर हमने पहले सही लिए हुई है, जिसके अंदर हम permission देना चाहते हैं, और यहाँ पर आप देखेंगे, range password है, यहाँ जब भी कोई person इसके अंदर कोई editing करेगा, तो उसे एक password देना पड़ेगा, उसके बाद ही वो इसमें edit कर पाएगा, यहाँ हर person इसको edit नहीं कर सकता, जिसे इस password के बारे में पता होगा, सिर्फ वही person इसमें editing कर पाएगा, तो हम यहाँ पर password दे देते हैं, मारे जए triple one password दे दिया हमने, और simply हमने यहाँ पर कर दिया इसे okay, एक बार confirm password देते हैं फिर से, और हमने कर दिया इसको okay, अब यह तो allow हो गया कि भाई, इसमें editing हमारी हो पाएगी, अब पूरी की पूरी sheet को हमें protect करना पड़ेगा, तो आप देखेंगे नीचे protect sheet का एक option है, इस पर हमें click करना होगा, और वही same option हमारे सामने फिर से खुल जाएगा, और यहाँ पर भी हम password डाल करके इसको protect कर देते हैं, लीजे, हमारा पूरा का पूरा data protect हो चुका है, अगर हम इसके अंदर कोई extra editing करने की कोशिश करेंगे, तो देखें, यह साफ मना कर रहा है, इसके अंदर कोई extra editing नहीं हो पाएगी, इसके अलावा अगर आप इसमें कोई extra editing करना चाहते हैं, जहाँ पर हमने allow किया हुआ है, तो वहाँ पर आप अगर edit करने की कोशिश करेंगे, तो सबसे पहले आप से password मागेगा, जो password हमने इसको allow करते समय दिया था, तो हम वापस वही password insert कर लेते हैं, और अब इसके अंदर जो भी मैं editing करना चाहूँगा, वो edit कर सकता हूँ, तो यह option था हमारा allow edit range का, इसको वापस से आपको unprotect करना है, तो यहाँ पर आप देखेंगे, option है unprotect sheet का, इस पर वापस से click करेंगे, और सेम वही password डाल करके enter press करेंगे, तो आपका यह option remove हो जाएगा, यानि आप इसके अंदर editing कर पाएंगे, तो यह तो थे हमारे तीनों option protection के, protect sheet का, protect workbook का, और allow edit range का, अब आप देखेंगे आपके सामने एक option है, unshare workbook का, अब यह unshare workbook अभी hide है, इस option को किस तरीके से unhide किया जाता है, पहले मैं आपको वो समझाता हूँ, और उसके बार, मैं इसके बारे में आपको समझाता हूँ कि यह होता क्या है, basically unshare workbook को hide करने के लिए, हमें share workbook का option, open करना पड़ेगा, तो यह किस तरीके से open किया जाता है, इसके लिए हमें जाना होगा file option पर, और यहाँ पर सबसे नीचे आपको जाना होगा more पर, और यहाँ पर आपको देखेगा option का एक option, इस पर जैसे आप click करेंगे, तो आपके सामने कुछ settings open हो जाएंगी, इन settings के अंदर आपको आना है customize ribbon पर, और customize ribbon पर आने के बाद यहाँ पर आपको select करना है all commands, इसके लिए हमें एक new tab create करना पड़ेगा, तो new tab कैसे create होगा, यहाँ देखे, नीचे एक option है new tab का, इस new tab पर आप click करेंगे, new tab पर click करने के बाद, आप इस वाली फाइल को यहाँ से select करके simply यहाँ पर add करा सकते हैं, जैसे आपने new tab add किया, और आपने option को add करा दिया, तो यहाँ पर देखे, हमारा share workbook का option था, वो यहाँ पर add हो चुका है, इसके अलावा अगर आप चाहें, तो इसके फाइल के name को भी change कर सकते हैं, यहाँ से select करके आप इसे change भी कर सकते हैं, यहाँ पर rename पर जैसे आप click करेंगे, तो यहाँ पर आप tab का कोई भी नाम दे सकते हैं, जैसे हमने दे दिया share workbook, और इसके बाद हमने कर दिया ok, ok करने के बाद यहाँ पर भी आपको ok कर देना है, ok करने के बाद आप देखेंगे, हमारे सामने यहाँ पर एक नया tab open हो गया, share workbook का, और यहाँ पर आप देखेंगे share workbook का एक option हमारे सामने show हो गया, जब तक कि हम इसको apply नहीं करेंगे, तब तक हमारा यह वाला option unhide ही रहेगा, अब basically यह होता क्या है, उसके बारे में हम समझ लेते हैं, share workbook का जो option है, वो basically पहले हमारे जो excel के old versions थे, उनमें यह option फ्रेंट पर ही दिया रहता था, जिसमें हमें सिर्फ टेक करके allow करना होता था, और अब यह option इन्होंने बहुत ही अंदर दे दिया है, हमें इसे पहले activate करना पड़ता है, उसके बाद हम इसको use कर सकते हैं, basically share workbook जो option है, उसका use किया जाता है, यहाँ पर आप देखेंगे, हमने images के माध्यम समझाने की आपको कोशिश की है, जैसे माल लीजे हमारे systems land के अंदर connected होते हैं, लैन के बारे में आप जानते ही होंगे, local area network, अगर हमारे बहुत सारे systems है company के अंदर, वो सभी system एक दूसरे से connect है, local area network के माध्यम से, तो उन सभी की lands के अंदर, अगर हमें कोई एक data share करना है, जैसे माल लीजे हमने एक folder बनाया, और उस folder के अंदर हमने अपनी files डाल दी, यानि Excel की यही file हमने माल लीजे डाल दी, और इस file के अंदर उसमें कई सारे users उसको use करना चाते हैं, यानि एक ही file को अगर बहुत सारे persons यूज करना चाते हैं, यूज करते हैं, तो इसके लिए हमें फाइल शेयर करनी पड़ती है, तो यहां से Excel से अप डिरेक्ली उस file को share कर पाएंगे, और share करने के बाद आप बहुत सारे users मिल करके उसको use कर पाएंगे, और उसमें editing कर पाएंगे, तो यह चीज आप कैसे कर पाएंगे, इसको मैं आपको समझाता हूँ, तो यहां से आपको जाना होगा share workbook वाले option पर, और यहां पर आपको जाना होगा share workbook पर click करना होगा, और यहां पर आप देखेंगे, आपके सामने एक option आजाएगा, इस पर आपको simply tick करना है, और tick करने के बाद simply यहां पर okay कर देना है, जैसी आप इसे okay करेंगे, तो यहां पर आप देखेंगे, इस action will now save the workbook, do you want to continue, यानि सबसे पहले हमें फाइल को save करना पड़ेगा, उसके बाद हम इसे continue कर पाएंगे, तो हमने इसको okay किया, और यहां पर हमने इसको share कर दिया, अब यहां पर आप देखेंगे, आपके सामने एक notification आगई, कि आप इसे turn off करना चाहते हैं, यानि आपने जो भी data share किया हुआ है, जो भी फाइल आपने share किया है, क्या उसे turn off करना चाहते हैं, तो हमने फिलाल इसको कर दिया not now, not now करने के बाद हम वापस से आ जाते हैं, अपने review tab के अंदर, और review tab के अंदर जाने के बाद आप देखेंगे, हमारा जो unshare workbook था, वो यहाँ पर show हो गया, यानि unshare workbook का जो option है, वो use किया जाता है, जो हमने data को share किया हुआ है, उसको stop करने के लिए, इस पर simply आपको click करना है, हमने जो भी data share किया था, वो यहाँ से stop हो जाएगा, तो यह था हमारा unshare workbook का option, इसके बाद अब देखेंगे, यहाँ पर हमारे सामने एक और option है, height ink का, अब यह height ink कैसे use किया जाता है, इसको मैं आपको clear कर देता हूँ, तो इसके लिए भी हमें क्या करना पड़ेगा, एक setting करनी पड़ेगी, यानि अपनी इस file के अंदर, हमें एक नया option एड करना पड़ेगा, सेम उसी तरीके से, लेकिन थोड़ा सा change है, मैं आपको करके दिखाता हूँ, इसके लिए हम चले जाते हैं, अपनी पुरानी वाली sheet पर, और इस sheet पर आने के बाद, हम चले जाते हैं, वापस से file वाली option पर, फाइल option पर जाने के बाद, सेम उसी जगा पर हम जाते हैं, more पर और यहाँ पर हमने ले लिया option, option लेने के बाद, हमने यहाँ से select किया, अपना customize ribbon, customize ribbon select करने के बाद, आप देखेंगे, हमें यहाँ पर कोई भी extra data को add नहीं करना, यहाँ पर आप देखेंगे, draw का एक option दिखाई देगा आपको, इस draw वाले option को आपको select करना होगा, और select करने के बाद, simple आपको okay करने नहीं, जैसे आप draw वाले option को select करके, okay प्रेस करेंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने, draw का जो option है, वो तीसरे number आपको show कर जाएगा, और इसमें बहुत सारे sketches, और बहुत सारे आपको pens मिलेंगे, इनका आप use कर सकते हैं, किसी data को highlight करने के लिए, जैसे हमने yellow वाला option select किया, और यहाँ से हम इसको use कर पाएंगे, यहाँ से कोई भी color आप pick कर लिजे, और pick करने के बाद आप किसी data को highlight करके represent कर सकते हैं, या फिर कोई और color आप use कर सकते हैं, यहाँ पर click करिए और यहाँ से कोई दूसरा color select कर लिजे, और दूसरा color select करने के बाद, यहां से भी आप किसी data को इस तरीके से highlight करके represent कर सकते हैं अब इसके बाद जो हमने हमारा जो next option था यहां पर जाते हैं वापस से review tab के अंदर और यहां पर आपको दिखाई देगा height ink का height ink का use किया जाता है जैसे हमने जो भी extra colors का use किया हुआ है इसको height करने के लिए जैसे हम hiding पर click करेंगे जो भी हमने extra coloring अपनी sheet के अंदर की हुई होती है वो सभी यहां से हट जाती है इसके बाद वापस से आप इसको unhide करना चाहते हैं तो वापस से click करिए और अगर आपने बहुत सारी sheets पर यानी sheet 1 पर sheet 2 पर भी आपने इसको use किया हुआ है तो उसको भी आप remove कर सकते हैं तो फिलाल हम दूसरी sheet पर जाते हैं और यहां पर भी हम उस inka use कर लेते हैं यहां से हमने कोई भी color pick किया कोई भी color pick करने के बाद हम इसको use कर लेते हैं यहां पर भी यह देखिए हमने आपको दिखाता हूं एक एक करके एक sheet पर और गए हम लोग और इस sheet पर जाने के बाद भी हमने अपने data का use कर लिया यानि कोई भी coloring का हमने यूज कर लिया किसी भ जो भी sheets पर आपका data यहां पर height हो जाएगा, यानि आपका जो भी highlight option था वो यहां से height हो जाएगा, इसके बाद वापस से इस पर click करेंगे तो वापस से वो show हो जाएगा, इसके बाद option है delete all ink on sheet, यानि जैसे इस वाले option पर आप click करेंगे, तो जो भी हमने यहां पर use किया इंक का वो यहां से remove हो गया, second sheet पर जाकर अगर हम चेक करेंगे तो यहां पर वो remove नहीं हुआ है, क्योंकि हमने सिर्फ और सिर्फ जो हमारे सामने represent हो रही थी sheet, उसी का हमने यहां से delete किया है, अगर आप इस option का use करते है, delete all ink in workbook, यानि पूरी workbook के अंदर, जहां जहां पर और हमने ink का use किया हुआ है, वो delete हो जाए, तो जैसे आप इस option पर click करेंगे, आप जाके check करिए, हर एक sheet से, यानि जो ink था वो remove हो चुका है, तो इस तरीके से आप height ink का भी use कर सकते हैं, तो दोस्तो यह थे हमारे protect options, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो चैन option आपको दिखाई देगा normal का, जो normal option है, इसका use किया जाता है, जो भी हम यहाँ पर work कर रहे हैं, वो basically normal page है, आपके सामने जो layout दिखाई देता है, वो एक normal page होता है, और इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर page break की, तो page break जो view होता है, वो basically कुछ इस तरीके का होता है, ज यानि कि आप देखेंगे जितने data पर हमने काम कर रखा है, सिर्फ उत्रा ही data यहाँ पर highlight है, बाकि जितने भी database था, यानि जितना भी paste था, वो यहाँ से hide हो चुका है, इसके बाद अगर आप इसे expand करना चाहते हैं, तो यहाँ से आप इसे expand भी कर सकते हैं, इस तरीके से, और यहाँ से अगर आप चाहें तो pages को adjust भी कर सकते हैं, left to right, right to left आप adjust कर सकते हैं, यहाँ से up and down भी चाहें तो इसको adjust कर सकते हैं, तो अपने हिसाब से आप page के margin को भी set कर सकते हैं, page break की मदद से, जितने भी pages आपको दिखाए देंगे, यहाँ पर देखे, page number 30, उपर अग adjust करने के लिए हम page break option का use करते हैं, इसके बाद अगर हम बात करें page layout views की, तो जैसे हम page layout view पर click करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे, इसके ओपर header दिखाई देगा, और bottom में अगर हम चेक करेंगे, तो bottom में footer दिखाई देगा, और जैसे हम header या footer के किसी भी option पर click करते हैं तो आप देखेंगे, यहाँ पर एक header and footer के नाम से एक function खुलेगा, जिसके अंदर बहुत सारे option आपको नज़र आएंगे, इसमें सबसे पहला option आपको दिखाई देगा, header का, header के ओपर आप क्या लगाना चाते हैं, page number one of question mark लगाना चाते हैं, file का name देना चाते हैं, या फि देदिया file का नाम, जैसे हम page का नाम देते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे, इस पर click करने के बाद, हर एक page पर आपको यह नाम दिखाई देगा, यह देखें, हर एक page पर यह file का नाम आपको नज़र आएगा, इसी तरीके से, footer पर अगर आप चाहें, तो footer पे भी इन दोनों options का आप use कर सकते हैं, इसको अगर आपको हटाना है, तो वहाँ पर click करना होगा, अपने keyboard से press करना होगा backspace, और एक बार press करना होगा enter, या किसी और cell पर आपको click करना होगा, वो यहाँ से remove हो जाएगा, इसी तरीके से header को अगर हटाना है, तो header को भी select करके आपक space दबाना होगा, और किसी और cell पर आपको click कर देना है, यहाँ से वो जो हमने header लगाया था, वो यहाँ से remove हो जाएगा, इसके बाद का जो next option है, वो अगर हम चेक करेंगे, तो यहाँ पर देखें लिखा हुआ है page number, अगर आप यहाँ पर आप देखेंगे, तीन column हमें मिलत किया है, और यहाँ पर हमने use किया page number, page number को जैसे हमने select किया, और किसी और box पर हमने click किया, तो आप देखेंगे page number 1 यहाँ पर आगया, और page number 30 यहाँ पर आगया, यानि जितने भी pages होंगे, सब के ऊपर automatically page number set हो जाएगे, और इसके बाद अगर आप इसको हटाना है, तो simple व पर होंगे, यानि हमारे पास अब 116 pages हैं, तो जितने भी pages यहाँ पर होंगे, header पर वो number शोओगा, देखे, 116 यहाँ पर भी show हो हो रहा है, और 116 यहाँ पर भी show हो रहा है, तो जितने भी pages हमारे सामने represent होंगे, सभी pages पर 116 नजर आएगा, तो इस तरीके से आप इसेävार् cell पर click करना है वो यहां से remove जाएगा इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर current date अगर आप दिखाना चाहते हैं header के ओपर की current date दिखानी है कि यह file हमारी कब बनाई गई थी कब generate होई थी तो जैसे आप current date पर click करेंगे और किसी other cell पर click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर इसकी current date represent हो जाएगे इसके बाद अगर आप current date के अलावा current time represent करना चाहते हैं तो दूसरे box में हम current time को भी click कर लेते हैं और जैसे हम next cell पर click करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे इसका current time भी आपके सामने represent हो जाएगा इसके अलावा अगर आप file path या नि file का location देना चाहते हैं तो first header को select करके हमने file location को select किया और किसी और cell पर click कर दिया आप देखेंगे यहाँ पर file की location भी represent हो गई है और यह जो file की location, date और time है यह हर एक page पर आपको नज़र आएगा तो इस तरीके से आप इसे use कर सकते हैं हटारी के लिए मैंने आपको बताया है simple backspace दबाना है आपको उस header पर जा करके यह अपने आप यहाँ से remove हो जाएगा इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर है sheet name याँ शीट का जो भी नाम है यहाँ देखें MID करके यहाँ पर sheet का नाम है MID wise target May 22 तो यहाँ पर click करके जैसे हम इसको click करेंगे और बाहर click करेंगे तो यहाँ देखें वही file का नाम यहाँ पर show हो जाएगा इस तरीके से आप इसको use कर सकते हैं इसके अलावा मैं आपको दिखाऊ हूँ यहाँ पर एक option है pictures का pictures पर जैसी आप click करेंगे तो हमारे Sonic Dalio box open होगा यहाँ से हम कोई भी image search कर सकते हैं directly Bing browser से तो Bing browser पर जैसी हम click करेंगे हमारे पास different types के आपको images दिखाई दे जाएंगे इन images पर जैसी आप click करेंगे यहाँ से कोई भी image आप use कर सकते हैं जैसे हम ने पहला वाला image ले लिया और इसके बार जैसी इसे insert करेंगे तो आप देखेंगे जितने भी हमारे pages होंगे हम जो किसी भी cell पर click करेंगे तो जितने भी pages होंगे हमारे उन सभी pages के ऊपर यह हमारा जो image था वो represent हो जाएगा इस तरीके से यह देखें सभी pages पर यह data हमारा represent हो जाएगा इस तरीके से आप चाहें तो इसे watermark की तरीके से भी use कर सकते हैं और इसके बाद इस header को select करके या किसी next header को select करके हम जाते हैं यहाँ पर header फोटर वाले option पर और यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक picture format का option इस पर जैसे हम click करेंगे तो इसका size देखे बिल्कुल छोटा हो गया इसके अलावा इस पर हम click करेंगे तो और भी बहुत सारे options हैं जैसे यहाँ पर next पर click करेंगे तो left से या right से आप इसको कितना set करना चाहते हैं अच्ज़ करना चाहते हैं margin के according वो आप यहाँ पर set कर सकते हैं all text में जाए तो इसके उपर alternative text भी लिख सकते हैं आप इसके बारे में और आप यहां से अगर इसे gray scale करना चाहें तो जैसे pictures में जाएंगे और automatic को select करके जैसे हम यहाँ पर gray scale या black and white यूज़ करेंगे और यहाँ पर कर देंगे इसे ok तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारी जो image है वो black and white convert हो जाएगी यह नहीं black and white हो जाएगी आप इसे as a watermark की तरीके से use कर पाएंगे इसके अलावा इसका size वापस से आपको reset करना है तो वापस से आपको उसी header को select करना है header and footer को select करना है और यहाँ पर format picture को select करना है pictures पर आना है और यहाँ पर आपको कर देना है reset reset करके जैसे आप इसे ok करेंगे तो यह वापस से reset हो जाएगा जो भी हमने colors वगरा छेड़ा था वो वापस से adjust हो जाएगा और size वापस से set करना है तो वापस से इसी option पर जा करके यहाँ आप हमने size दे दिया for team और वापस से ok किया यह देखे वापस से अपने size में adjust हो गया तो इस तरीके से आप इन सभी options का use कर पाएंगे इसके बाद हम बात करेंगे आपर navigation के अंतर देखे लिखा हुआ है go to photo अगर आपको header से directly photo पर जा रहा है तो जैसे आप click करेंगे go to photo तो यह photo पर अपने आप जम कर जाएगा अगर आप click करेंगे go to header तो यह directly आपको header पर ले जाएगा इसके बाद आप देखेंगे difference first page यानि इस पर जैसे हम click करेंगे पहले हम इसको picture को यहाँ से remove कर लेते हैं यहाँ पर आपको दिखाई देगा difference first page इस पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ का जो first page होगा उसके ओपर यहाँ लिखा आ जाएगा first page header यानि यह आपको represent करेगा कि यह document का सबसे पहला page है इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर old and even pages को देखना चाहते हैं तो इस पर जैसे आप click करेंगे तो यह बताएगा आपको यह odd page है odd page मतलब यह one, three, five, seven odd number और even number की अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखें यह वाला जो page है हमारा वो even number page है तो यह odd और even number को represent करता है तो इसमें से कोई भी option आप यहाँ पर use कर सकते हैं इसके अलाव अगर आप use करना चाहें align margin तो यहाँ पर click करके आप align भी use कर सकते हैं पर आप देखेंगे जो भी हमारा header है उसको जैसी हम align करेंगे तो यह हमारा right की तरफ हलका सा खिसक जाएगा इस तरह के साब इसे align कर सकते हैं और इसी तरह के से आप scale का भी use कर सकते हैं तो यह सारे options हमारे जो भी थे वो page layout की option थे हमायारा जो page है वो basically एक page की तरीके से work करेगा यांनी basically ms excel में हम जो work करते हैं वो sheet पर काम करते हैं तो sheet प Commissioner करतेगा वे एक page में convert कर देगा इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे एक option आपके सामने custom views का custom views का मतलब होता है मालीजे हमने किसी data को select किया select करने के बाद custom views पर गए और इसको हमने add करा दिया इसे कोई भी नाम दे देते हैं like हमने दे दिया a और इसे हमने save कर दिया अब हम किसी और location पर पहुँच जाते हैं और उस location से आप मुझे उस वाली location पर जाना है जहांपर हमने इस data को save किया था तो simply आपको करना का है custom view पर जाना है जो हमने location save किये थी वो नाम यहाँ पर select करना है और simple करना है आपको show जैसी आप show कराएंगे यह आपको automatically उस location पर ले जाएगा जहांपर हमने इसको save किया था तो यानि कि आप यहाँ पर कोई data कोई particular area save करके रख सकते हैं और directly उस location पर जाने के लिए आप custom views का use कर पाएंगे इसके अलाब आपको दिखाई देगा ruler तो ruler basically कैसे use किया जाता है ruler अभी आप देखेंगे hide है तो ruler को use करने के लिए हमें यहाँ पर use करना होगा वापस से एक बार page layout page layout को use करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने scales नजरा रहा है इस scales को आटाने के लिए हम ruler का use करते हैं जैसे हम ruler पे खेंंगे तो scale हमारा यहाँ से remove हो जाएगा तो इस तरीके से हम ruler को use कर पाएंगे हम वापस से normal page पे जाते हैं इसके बाद आद देखेंगे formula बार जैसे हम click करेंगे तो हमारा formula?.裁 के यहाँ से remove हो जाएगा इसके अलावा अगर आप headings को हटाना चाहते हैं तो headings को यहां से अटा सकते हैं आप देखेंगे जो हमारे cells के address होते हैं वो ही हमारी headings होती हैं आप देखेंगे यहाँ पर ABCD और 1234 नजर आ रहा है यह हमारी headings है इसको हटाना है तो यहाँ पर आप simply click करके इसको हटा सकते हैं इसके बाद अगर आप zoom करना चाहें तो zoom पर click करके से जितना percent zoom करना चाहें उतने percent यहाँ पर select कर लीजे और simply ok प्रेस कीजे उतना percent यहाँ पर यह zoom हो जाएगा 100% करेंगे तो 100% के according यह adjust हो जाएगा और zoom to selection का मतलब होता है जैसे माल लीजे हमने यहाँ पर click किया और मुझे यही area zoom करना है तो जैसे ही मैं zoom to selection पर click करूँगा सीधे वही area हमारा यहाँ पर देखे zoom हो जाएगा तो इस तरीके से आप इन सभी तीनों options का use कर पाएगे तो दोस्तों अगर आपको हमेरे वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like, comment, share जरूर कीजेगा धन्यवाद नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे view tap के windows option के बारे में windows के अंदर आप देखेंगे बहुत सारे options हैं इन सभी options का हम एक एक करके use समझेंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं new window की आप देखेंगे हमारे सामने एक window open है और इसकी मैं duplicate window अगर open करना चाहता हूँ यानि मैं इसी का just एक duplicate window पर काम करना चाहता हूँ तो मैं new window पर जैसे click करूँगा आप देखेंगे उसी की duplicate window हमारे सामने open हो जाएगी इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने arrange का एक option है इस arrange वाले option पर जैसी मैं click करूँगा तो यहाँ पर हमारे सामने कुछ options यहाँ पर represent हो जाएगे अब इसमें आप देखेंगे सबसे पहला option है tiles का है, horizontal का है, vertical का है, cascade का है तो इसमें से हम जो भी option select करेंगे जैसे माले जे हम इसको tiles में adjust करना चाहते हैं इसको select करके जैसे हम ok press करेंगे तो आप देखेंगे हमारी जो window है half-half part में divide हो करके represent हो गई है यानि कि आप इसके उपर भी काम कर सकते हैं और इसके उपर भी काम कर सकते हैं अब इन में से जो भी आपकी original window होगी आप उस window पर अगर काम करेंगे तो duplicate window में वो automatically आपकी change हो जाएगी तो जैसे देखेंगे कि हम लोग हमारे पास जो original window है और duplicate window है दोनों में पहचान क्या है तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ यहाँ पर आप देखेंगे हमारा जो फाइल का नाम है वो रिष्टे अच्छे फाइल 1 है और यहाँ पर आप देखेंगे रिष्टे अच्छे फाइल 2 तो यहाँ पर हमारा जो रिष्टे अच्छे फाइल 1 है यह हमारी original file है इस original file के अंदर हम जो भी changes करेंगे वो changes यहाँ पर automatically हो जाएगी तो हम करके दिखाते हैं आपको जैसे यहाँ पर 40% है तो यहाँ पर हमने 0.30% लिया और enter pass किया तो आप देखेंगे यहाँ पर 0.30% हमने change किया इस sheet मर भी 0.30% by default automatically change हो गया याँ आप एक sheet की duplicate काफी सारी windows ले सकते हैं और original window पर जो भी काम करेंगे वो by default automatically duplicates windows पर वो work अपने आप हो जाएगा तो इस तरीके से आप एक साथ काफी सारी work sheet पर work कर सकते हैं इसके बाद अगर हम बात करें next option की तो next option है हमारा freeze pane freeze pane basically use किया जाता है हमारा किसी data को freeze करने के लिए जैसे मालीचे हम यहाँ पर जाते हैं और हमने फिलाल अभी cursor को यहाँ पर move करती है याँ यहाँ पर हमने रख लिया cursor को और यहाँ से मैं चाता हूँ data को freeze करना तो यहाँ पर मैं जैसी click करके first option use करूँगा freeze pane का इस पर जैसी मैंने click किया तो आप देखें के हमारा डेटा यहाँ से freeze हो गया अब मैं यहाँ से scroll down करके इस data को यहाँ पर analyze कर सकता हूँ इसको use कर सकता हूँ और यहां पर जो हमारा data है वो यहाँ पर fix हो गया है इस तरीके से मैं इसको use कर सकता हूँ यानि आप अपने data को अगर आपके पास बहुत बड़ा data है तो उसको freeze करके इस तरीके से उसको scroll down करके data को adjust कर सकते हैं इसके बाद अगर आपको freeze को हटाना है तो यहाँ पर simple click करके unfreeze pane पर click करेंगे तो आपका data जो भी होगा वो unfreeze हो जाएगा इसके बाद मैं आपको ले चलता हूँ दूसरी sheet पर और उसके अंदर मैं आपको दिखाता हूँ कि आप किस तरीके से row freeze का और column freeze का use कर सकते हैं तो हम लोग चले जाते हैं वापस से दूसरी sheet के ऊपर यहाँ पर देखेंगे हमने एक sheet बना रखी है salary sheet के नाम से इस salary sheet के अंदर हम क्या करेंगे row को freeze करेंगे और columns को freeze करके दिखाएंगे तो फिलाल हम row को select करते हैं यहाँ पर और row को select करने के बाद हम view में वापस से जाते हैं और यहाँ पर हम use करते हैं freeze to row freeze कर दिया हमने row को अब यहाँ पर आप देखेंगे जो भी work करेंगे हमारा जो row होगा वो freeze हो गया यानि वो fix हो गया है इसके माद आप कोई भी data यहाँ पर type करिए row अपनी जगा से move नहीं होगा यह बिल्कुल fix हो जाएगा आप यहाँ पर कितना भी बड़ा data हो उसको analyze कर सकते हैं उसको use कर सकते हैं सेम इसी तरीके से इसको unfreeze करने के लिए आपको इस पर click करना है और यहाँ पर unfreeze row पर जैसे आप click करेंगे वापस से unfreeze हो जाएगा इसी तरीके से अगर आप चाहें तो column को भी freeze कर सकते हैं यहाँ पर column को select करिए column को select करने के बाद यहाँ से column को freeze कर दीजिए column को freeze करने के बाद आप यहां से कोई भी data type करेंगे यहां से scroll करेंगे तो यह देखिए हमारा data insert होता चला जा रहा है बट यहाँ पर जो हमारा column है वो move नहीं हो रहा है तो इस तरीके सा आप इसको भी unfreeze कर सकते हैं unfreeze pane पे click करेंगे वापस यह unfreeze हो जाएगा इसी तरीके सा अगर आप चाहें तो यहाँ पर window को split कर सकते हैं यानि इसी window को two parts में divide कर सकते हैं हम इस पर split window पे click करेंगे यहाँ पर आप इसको move कर सकते हैं जहाँ पर भी आपको इसको move करना है फिलाल अभी हमने जो भी split किया है इसको हम हटा लेते हैं हटाने के बाद मैं इस sheet को चाता हूँ यह sheet हमारी hide हो जाए तो hide पर जैसे हम click करेंगे तो हमारी जो sheet थी वो hide हो चुकी है उसको unhide करने के लिए यहाँ पर एक option देखेंगे इस पर जैसे हम click करेंगे तो हम किस file को side by side करना चाते हैं तो हमने sheet 1 ले लिया यानि रिष्टे अच्छे file 1 ले लिया और salary sheet को हम दोनों को side by side देखना चाते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे एक data हमारा यहाँ पर आगया और एक data हमारा यहाँ पर आगया यहां से और दूसरे data को यहां से scroll करके देख सकते हैं तो इस तरीके से आप इसका use कर सकते हैं इसको आपको scrolling को on रखना है तो on रखने के बाद यह दोनों scrolling जो होगी वो दोनों scrolling एक साथ move करेंगी इसके बाद अगर आपने इसका किसी का size चोटा या बड़ा कर दिया sheet का तो जैसी आप reset पर वापस से click करेंगे ये वापस से अपने size में adjust हो जाती है इसके बाद आप देखेंगे switching windows का option है यहाँ पर आपके सामने तीनों files दिखा रहा है जो भी file पर आप काम करना चाहते हैं उस file को जैसी आप click करेंगे वो file आपके सामने यहाँ पर represent हो जाएगी जैसे माली जी हमने इसको minimize कर दिया और यहाँ पर हमने रिष्टे अच्छे file 1 को select किया तो वापस से वो file हमारे सामने represent हो जाएगी तो इस तरीके से मैंने आपको windows के सभी features के बारे में एके करके समझाया अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like, comment, share जरूर कीजेगा धन्यवाद नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे view tap के macros option के बारे में आप देखेंगे हमारे पास जो micro option है, इसके अंदर तीन options है, सबसे पहला है view macro और दूसरा है record macro और तीसरा है relative reference अब हम बात करते हैं सबसे पहले record macro की micro function का जो basically use होता है, बहुत ही magical use होता है जैसे माल लीजे हमने यहाँ पर sheet लीवी है, यहाँ पर हमने कुछ data लिया हुआ है और same as it is data हमने sheet 1 पर भी यहाँ पर लिया हुआ है अब इन दोनों sheet में से किसी एक sheet को हम modify करेंगे और उसको record करेंगे यानि basically micro क्या काम करता है, आपके हर एक work को record करता है, चाहे बोल्ड करें, italic करें, underline करें आपको cell insert करें, merge करें, कुछ भी कोई भी anything आप excel में कोई भी work करते हैं तो आपके उस work को record कर लेता है और same record को आपको किसी another place पर अगर paste करना होता है, तो आपको वो एक बार में ही option देता है, तो उसको paste करने का तो जैसे मैं आपको practically इसको करके दिखाता हूँ, जैसे मालीचे मैंने एक sheet यहाँ पर ली हुई है, same as it is sheet मैंने sheet 2 पर ली हुई है तो sheet 1 पर जाने के बाद, मैं सबसे पहले क्या करूँगा, micro को start करूँगा, यानि कि उसे enable करूँगा macro को slack करके, यहाँ पर option है record macro, इसको मैं slack करूँगा, इसको slack करने के बाद, यहाँ पर आप micro का कोई भी नाम दे सकते हैं, जैसे मैंने दे दिया, यहाँ पर formatting formatting नाम देने के बाद, आप इसकी कोई shortcut की भी बना सकते हैं, जैसे मा लिजए हम इसकी shortcut की बना लेते हैं, control, shift और q, अपने keyboard से shift q दबा दीजे, इस shortcut की अपने आप create हो जाएगी, आपको ध्यान रखना है, आपको वो shortcut की बनानी है, जो की MS Excel में use ना होती हो, यानि जैसे control C क आप नहीं बना सकते है, control V की नहीं बना सकते है, control C copy की होती है, control V paste की होती है, तो यानि आपको वो shortcut की use करनी है, जो MS Excel में use ना होती हो, थोड़ी सी different type की shortcut की आपको use करनी है, ठीक है, इसके मद आप देखेंगे, यहाँ पर आपके सामने तीन options है, क्या आप इसे personal micro workbook में का काम करना चाते है, या फिर कोई एक नई workbook पे काम करना चाते है, या इसी के ओपर macro का use करना चाते है, तो हम simply यहाँ पर use करेंगे this workbook, और इसके बाद आप description में कुछ भी type कर सकते है, description का मतलब आप बता सकते हैं कि इसके अंदर आपने क्या क्या चीजे यूज की है, इस recording क करूँगा, underline करूँगा, color करूँगा, etc. आप जो भी इसमें use करना चाहें, वो सारी की सारी चीजे यूज कर सकते हैं, और उसके बाद यहाँ पर simply आपको यहाँ पर ok प्रेस कर देना है, जैसी आप यहाँ पर ok प्रेस करेंगे, आपकी recording यहाँ पर start हो जाएगी, यानि अ MS Excel में आप इस workbook पे जो भी work करेंगे, वो totally आपका record होगा, जैसे मालीजे, हम सबसे पहले इस cell को select करते हैं, और यहाँ पर home tab में जाकर के इसको merge and center use कर लेते हैं, तो हमारा cell merge हो गया, यह भी हमारा record में आ चुका है, यानि यह क्या कर रहा है हमारे हर step को record कर रहा है, अब इसके बाद हम इसको थोड़ा सा bold कर लेते हैं, और इसके बाद इसके अंदर कोई color fill कर लेते हैं, इसके background वे, इसके बाद हम monthly earning को select करते हैं, इसको भी हम merge and center use करते हैं, और इसका color हम red कर लेते हैं, इसके बाद हम यहाँ पर slaps को select करते हैं, इसको हम थोड़ा सा bold कर लेते है बोल्ड करने के बाद हम बाकी के options को select करते हैं यहाँ पर आप देखिए हमारा जो data है वो थोड़ा सा दबा हुआ है तो इसको हम double click करते हैं यह automatic cell adjust हो जाएगा और पूरे के पूरे data को एक सा slack करके हम इसे border में बंद कर देते हैं इसके लावा और भी आपको जो भी editing करनी है आप editing कर सकते हैं जैसे माली जे मुझे इन values को select करके मैंने इसके इंदर कोई color fill कर दिया इस तरीके से आप colors fill करके highlight कर सकते हैं यानि आपको जो भी changes करनी है जो भी करना है आप इसके अंदर कर सकते हैं तरीके सारे work आपके क्या करेगा records करेगा तो हमने इस तरीके से formatting कर ली है अब आप देखेंगे दूसरा जो हमारा data है वो simple data है इसमें कोई भी formatting नहीं है तो हम क्या करेंगे अब इसको select करेंगे select करने के बाद हम इसके micro को जो भी हमने recording start की है इसको stop कर देंगे तो उसके लिए हम जाएंगे view tab के ऊपर macro में जाएंगे और यहां से कर देंगे इसको stop stop करने के बाद आपको जाना है sheet number 2 पे जहां पर हमने यह data लिया हुआ है same as it is उसी type का अब इस data पे आपको जितने भी formattings हमने यहां पर use की है वो सारी की सारी formattings हमें इस मर्च चाहिए तो अब हमने जो bold किया italic किया, align किया, cell merge किया यह सारी की सारी चीज़े की है वो सारी चीज़े एक बार में मैं चाता हूँ यहां पर वो apply हो जाए तो उसके लिए जो हमने shortcut की बनाई थी हम उसका भी use कर सकते है डेटा को select करके आप यहाँ पर control, shift, q अपने keyboard से दबाईए जो कि हमने इसकी shortcut की बनाई थी आप देखेंगे, shape 2 के उपर भी हमारा same as it is data अपलाई हो चुका है यानि की sheet 1 पर भी हमारा same as it is ऐसा ही data है जो भी formatting हमने की थी और sheet 2 पर भी हमारा same as it is यह data है, तो यह है magical feature macros का, इसके अलावा view tab में जाकर के आप चाहेंगे तो यहाँ पर बहुत सारी recording कर सकते हैं, यहाँ पर आप first option पर click करेंगे तो आपको दिखाई देगा आपने जो भी macros की recording की होगी, जितनी भी recording की होगी वो सारी यहाँ पर आपके सामने represent हो जाएगी इसके लावा अगर आप यहाँ पर run का use करेंगे तो formatting में, यानि कि आप वहाँ से जो हमने shortcut की use की थी control shift Q, वहाँ से भी use कर सकते हैं और यहाँ से आप चाहें तो run करके भी इसको use कर सकते हैं, तो इस तरीके से झाल